सब्सक्राइब चीज़े समझना मुश्किल हो जाता है, even Companies Act में भी कही जगे आता है, Void रहेगा, या जो से Richie वाला केस पढ़ेंगे, तो वहां पर भी Void Agreement रहेगा, यह सब चीज़ें पता होने हैं, चीज़े पहले Void Agreement, Void Contract यह सब पहले पढ़ लेंगे, एक चैप्टर, बाकी फिर Contract एक स्किप करेंगे, डिरेक्ली Companies Act पे जाएंगे, फिर Reverse Order में उसके बाद Sale of Goods Act, Partnership ऐसा करके अपन कवर करेंगे, ठीक है, तो आगे बढ़ते हैं, इसमें Marks का Distribution दिया हुआ है, वैसे Marks का Distribution एकदम ऐसा नहीं होता है, जैसा इन लोग बताते हैं, Change होते रहता है, आपके Notes में नहीं एक है, ठीक है, कोई बात नहीं, यहाँ देख लो, तो Marks का Distribution ऐसा है कि सबसे ज़्यादा आपको जो Marks रहेंगे, वो ऐसे Contract Act ही रहेंगे, क्योंकि Major portion उसी पर डिपेंड करता है, लेकिन वो बहुत ज़्यादा भी है, अगर आप देखोगे तो आपको बहुत सारा पढ़के फिर इतने Marks मिलते हैं, जैसमें 25 to 35% यहाँ पर हुआ है, तो 25%, अब यह भी इतना वेक बनाया है, इनोने 25 से 35% बोला है, तो इतना वेक इनोने 10% गाप है, तो हो सकता है कभी 30% आए, कभी 35 है, बढ़ कभी ऐसा भी देखने को मिला, इसमें जादा भी आ जाता है, 40% भी weightage कभी कभी इस पे आ जाता है, फिर उसके बाद, बड़ यहां भी कभी-कभी देखने को मिला है कि हमको जादा इवन 35-40% पाटनेशिप से देखने को मिलते हैं क्वेश्चन्स लिमिटेड लाइबलेटी पाटनेशिप से एक क्वेश्चन आता है सिर्फ जिसको हम ऑप्शन में छोड़ सकते हैं ऐसा वाला वो भी मैं यह नहीं बोला छोड़ दे न वट फिर भी जितना इंपोर्टेंट हैं सिर्फ उतने पड़ेंगे अपन इसमें कुछ एमिमिन्पेंट्स ने हैं बहुत सारे अमेंडमेंट एक दूम बीसिक है जैसे ट्रिबिनल वगरे का निर्मान करने के कुछ पॉइंट्स बताए गए तो वो सब छोटी मुटी चीज़े हैं बट जो इंपोर्टेंट अमेंडमेंट सर्फ उतना में आपको बताऊंगा जो आ सकते हैं वाकि अमेंडमेंट्स तो पूरा एक्ट में हुआ है और उतनेशारी चीज़े आपके काम की नहीं रहेगी एक्जाम में नहीं जाएगा और उसके बाद Companies Act, तो Companies Act में हम जो major 10 sections हैं इस साल आपको course में उतने ही हम देखेंगे, बाकि पूरा Companies Act आपको थोड़ा थोड़ा करके तीन stages में बताया जाता है जैसा कि आपको पता है, तो यहाँ पर भी रहेगा intern में और final में, और फिर new course आने के बाद थोड़े ब नोटिफिकेशन तो आ चुका है, पता होगा आपको, अभी दो दिन पहली आया, new course 2024 से apply होना चालू हो जाएगा, तो भी देखेंगे अपन कैसा क्या होता है, बट अभी टाइम है, अभी foundation पर अपन फोकस करते हैं, फिर दीरे seminars, webinars के तो आपको पूरी जानकारी मिलेगी कि क्या रहने वाला है, ठीक है, और कुछ अच्छी बातें भी होगी आपके लिए, courses में, जो जैसे उसके गारण, चलो, so contract act में सबसे पहले आपको कुछ basic चीज़ें बता दू, contract act में शुरू करने के पहले आपने पढ़े होंगे कि law का मकसद क्या होता है, तो इसका मकसद होत certain होना चीए, definite होना चीए, इसे law बनाए गए हैं, कोई भी चीज गलत नहीं होना चीए, किसी के साथ social injustice, insecurity इस प्रकार की चीज़ें नहीं होना चीए, mercantile law यहने वो वाला branch of law था, जो की business से deal करता है, यहां पे भी sources of law of contract में आपको पता है, एक तो Indian contract act है, सबसे पहली चीज तो judicial decisions है, जो आपको पढ़ना पड़ता है, एंड कुछ customs और usages of trade भी होते हैं, जो आपको पढ़ना पड़ता है, जो आपको देखने को मिलेंगे, जब भी हम law of contract पढ़ते हैं, तो इसमें फिर contract क्या है, यहां से आपके exam के हिसाब से points चालू होते हैं, तो contract में दो elements होते है जैसा कि आपको पता है, contract में एक रहेगा agreement और एक रहेगा legal obligations, आपको बनाने की ज़र्वत नहीं है, यहां पर फिर contract कब बनेगा, तो जब दोनों चीज़े मिलेगी तब contract का निर्मान होता है, तो agreement बहुत प्रकार के ओर सकते हैं, जैसे कि social agreement, domestic agreement या legal agreement, सिर्फ legal agreement ही contract में convert हो रहे तो contract नहीं बनता, यह आपको पता है, वैसे legal obligations भी बहुत प्रकार के होते हैं, जैसे traffic नियमों का पालन करना, यह भी legal obligation है, tort के तरह कुछ obligations आते हैं, उसी प्रकार से कुछ agreement के द्वारा उत्पनना होते हैं, सिर्फ वही वाले contracts में हम परते हैं, जो agreement के द्वारा उत्प रहे हैं, यह दूसरे एंगल से देखें, तो उन agreements की बात करता है, जो legal obligations create कर रहे हैं, ठीक है, तो यह आपको पता है, basic कुछ चीजें जो agreement है, contract है, legal obligation है, तो यह आपको पता होना चाहिए कि contract क्या है, agreement क्या है, legal obligation क्या है, यह एक पहला पार्ट जिस पर आपको question आता है, यह दिया हुआ है, कि हर contract एक agreement जरूर रहेगा, बट हर agreement contract रहे, यह जरूरी नहीं, यह भी आपको पता है, जैसे हमने एक example भी देखा था कि हर cockroach कीड़ा होगा, लेकिन हर कीड़ा cockroach हो, यह जरूरी नहीं, तो वो जिंगूर हो सकता है, और कोई कीड़ा भी हो सकता है, तो यह मुझसे नहीं पढ़े, बट फिर भी कही ना कहीं तो पढ़े हैं, साम मान के चलेंगे, ठीक है, तो जिन्होंने भली हाँ नहीं पढ़ा, बट कही ना कहीं आपने इतना तो पढ़ा ही होगा, कि हाँ बेसिक चीज़ें, contract में क्या होती है, law में क्या होता है, तो हम यह मान के चलेंगे, चलो, तो दो प्रकार के एग्रिमेंट्स होते हैं, लीगल एग्रिमेंट्ट और सोशल एग्रिमेंट्, हम सिर्फ लीगल एग्रिमेंट्स को contract act में पढ़ते हैं, बाकी भी legal obligation create हो रहे हैं, तो उनको पूरा तो करना पढ़ता है, बट वो contract act में cover नहीं होता, फिर वही चीज़ बताईए, legal obligation बहुत सारे sources से आ सकते हैं, like tort say, judicial decisions, trust, decree, agreements, contract act में सिर्फ वो आते हैं, जिसमें agreement होता है, agreement के द्वारा जो उत्पन्न होते हैं, जैसे कि अगर हम बात करें, traffic नियमों का ठालन करना तो उसमें कोई agreement नहीं है, ऐसा नहीं है कि आपने agreement किया, कि अपड़ता है, यह contract नहीं है, हाँ यह भी एक valid legal obligation ज़रूर है, बट यह contract में नहीं cover होंगे, जिन लोग online कर रहे हैं, अगर कोई दिक्कत रहे हैं, तो आप पूछ सकते हैं, वहाँ पर चैट में भी आ रही है, पूरी link वगड़े है, तो आप अगर चाहें तो वहाँ चैट if they are made by the free consent of the parties, competent to contract for a lawful consideration with a lawful object and are not hereby expressly declared to be void, जिसमें से एक एक चीज़ को आप तोड़ते हैं, agreements यह ने offer and acceptance होना चाहिए, जिसमें दोनों चीज़ है, जैसे agreement है, तो agreement में दो चीज़ आती है, इसमें एक offer आएगा, प्लस एक acceptance आएगा, तब जाके agreement बनता है हम बोलते हैं, अगर offer है बट accept नहीं किया, तो agreement बनता ही नहीं, agree करने का मतलब ही है कि हाँ बोलना, तो अगर उसने हाँ बोला है, तब ही जाके agreement होगा, जैसे आपने किसी को पुछे, क्या तुम मेरे साथ coffee पीने चलोगी, उसने बोली हाँ, तो agree हुआ है कि आप coffee पीने जाने वाले हो, अ से A ने B को पुछा, क्या तुम मेरी car खरीद होगे एक लाख रुपे में, और B ने बोला हाँ, तो यहाँ पे हम बोलेंगे कि दो promises create होगे हैं, एक promise है car देने का, दूसरा promise है पैसे देने का, तो यह every promise and set of promises forming consideration for each other, तो पहले यह थोड़ा difficult लगा होगा, आपको बहुत आसान लगता होगा, क्योंकि अब इसमें आपको consideration क्या है, यह सब चीज़ें भी पता है, ठीक है, फिर intention to create legal relations, यह एक important point है इस chapter में, इस chapter में question जो आते हैं, यह वाले point पर जादा देखने को मिलेंगे आपको, जिसमें Balfour versus Balfour का एक case था जिसको आपको ध्यान रखना है, और यह code भी करना है आपको, उसके पूरे facts नहीं बताना पड़ता, सिर्फ नाम बताना पड़ेगा, अगर आपको इस particular point पर question आता है, social या domestic obligation पर तो आपको उसका नाम बताना पड़ेगा, जिसमें आपको पता है कि Mr. और Mrs. Balfour होते हैं, यह दोनों रहते हैं Ceylon में, so Mr. Balfour है, Mrs. B Land में, यहाँ पर जाके अंटी जी बिमार गिर जाती है, अंकल जी वापस आ जाते हैं, यह बोलके कि मैं तुमको खर्चा पानी दूँगा, और जो भी दवादारू का पैसा लगता है, वो मैं पे करूँगा, लेकिन आने के बाद वो भूल जाते हैं कि उनकी कोई wife है, और there is no intention to create legal obligation, legal obligation create करने का हमारा aim ही नहीं था, और इसलिए यह contract में cover नहीं होता है, यह domestic agreement है, जैसे पिता जी आपको बोलते हैं, बेटा CA foundation पास हो जा, मैं तरको iPhone 14 खरीद के दूँगा, तो यहाँ intention is not to create any legal obligation, तो यह domestic या social agreements में cover होते हैं, तो यह important point है, जिस पे आपको question आता है chapter number 1 में, बाकि free consent आगे पढ़ेंगे, इसको skip करते हैं, फिर parties legally capable of contracting होना चाहिए, यह भी आगे पढ़ेंगे, इसको भी skip करते हैं, object should be legal and not opposed to public policy, chapter number 6 में देखेंगे, agreement में consideration होना चाहिए, third chapter में देखेंगे, agreement must not be expressly declared to be void, again chapter number 6 में देखेंगे, कुछ-कुछ agreement expressly void declared की हैं, जै gambling, wagering, यह सब चीज़ें, फिर agreements के term certain होना चाहिए, certain means पका होना चाहिए, अगर आप कोई चीज़ बता रहे हैं, तो clear होना चाहिए, आपको क्या चीज़ खरीदना है, जैसा आप गए तेल लेने, तो आपने बताया कि मुझे तेल बेज दो, लेकिन कौन सा तेल बताया नही तो it is uncertain, यह भी समझेंगे हम, वैसे agreement should be capable of being performed, इसमें आपने चान तारे तोड़ने का वादा किये थे, अपनी friend को बोलते हैं, मैं तुमारे लिए चान तारे तोड़के लाऊंगा, so यह valid नहीं है, क्योंकि यह possible ही नहीं है, perform ही नहीं किया जा सकता, और agreement writing में या registered होने की व आइटिंग के साथ साथ registration की भी requirement पूरी करना पड़ता है, फिर contract बनता कैसे है, तो simple है, एक offer आएगा, एक वेक्ति offer देगा, जिसको हम offerer बोलते हैं, यह promiser बोलते हैं, दूसरा वेक्ति उसको accept करेगा, फिर agreement आएगा, और अगर बाकी की हर एक essential element जो अभी उपर हमने देख यह अगर उसमें मौजूद होते हैं, तो हम मान लेते हैं कि यह contract बन चुका है, अब contracts, यह किस-किस प्रकार के बते हैं, यह पढ़ना है हमको, बाकी उपर की जो भी points है, इन पर आपको question नहीं आएंगे, एक्जाम में, जाधा से यह वाले point पर आ सकता है, intention to create legal relation, और यह वा गलग type of contract जो है, इनको हम देखते हैं, so contract को हम divide कर सकते हैं, अलग-अलग basis पे, जैसे पहला on the basis of enforceability हम उसको divide करते हैं as valid contract, valid contract means है कैसा contract जिसमें हर एक essential element मौजूद है, उसको हम बोलते हैं valid contract, जिसमें capacity of parties भी है, free consent भी है, सब चीज़ें, consideration है, offer acceptance है, वो valid contract है, फिर देखेंगे, void agreement, voidable contract और void contract, इनको समझना हमको बहुत जरूर है, at this stage, वैसे तो आपको पता होंगे यह चीज़े, अगर नहीं भी पता है तो यहां समझेंगे, और इसके बाद ही फिर हम बाकी का कानून समझ सकते हैं, so even अगर आप seal of goods एक होगे, तो यह words देखने को मिलेंगे, तो इसलिए पहले हम इनको समझते है, तो valid contract तो एकदम simple है, जिसमें हर एक essential element of a valid contract की मौझूद होता है, इसको हम मोल सकते है, an agreement which is enforceable by law, enforceable by law का मतलब है, जिसको आप court जाके पूरा करवा सकते हैं, अगर आगे वाला मना कर दे तो भी इसको अभिकार होता है कि आप court जाके इसको पूरा करवा सकते हैं, फिर वाइड एग्रिमेंट, वाइड एग्रिमेंट ये नहीं कि ऐसा agreement which is not enforceable by law, ये agreement तो बन गया, लेकिन इसमें कोई legal obligation कभी उत्पन नहीं होते, इसको आप पूरा नहीं करवा सकते court जाके, अगर आगे वाली पार्टी मना कर दे, तो भी आप उसके उपर कोई legal action नहीं ले सकते, उसको हम बोलते हैं, वाइड एग्रिमेंट, तो ये कभी contract बनते ही नहीं, तो agreements not enforceable by law, इसलिए इसको हम एक नाम और देते हैं, वाइड एब इनीश्यो, वाइड एब इनीश्यो का मतलब है, ये श जो आपने वादा किये तो चांद तारे तोड़ के लाने का, और आपकी friend ने आपको 10,000 रुपे दे दी, किये लो, 10,000 रुपे रखो, जाओ चांद तारे तोड़ के लाओ, तो यहाँ पे वो 10,000 रुपे आपको वापस करने की आवशक्ता नहीं होगी, ये पैसे आपके हो गए, ठीक है, तो यहाँ पे restitution of benefit नहीं होता, क्योंकि कानून जो बेवकूफी करता है, या जो illegal काम करता है, उन लोगों की मदद नहीं करता, आपने मेरी सुपारी दे दिये कि शर्मा जी यहाँ से निकलेंगे इनको खतम कर देना, और आगे वाले को 10,000 रुपे पे कर दि या दूसरे एंगल से बोलो तो which is voidable adoption of one of the parties, जैसे कि मैं हूँ और मैं क्लास में पढ़ा रहा था, और एक भाई आता है, और ये भाई आके मुझसे जबरलस्ती एक contract करता है, बंदूक लेका है, उसने बंदूक लोड किया, मेरे यहाँ पे लगाया, और बुला कि शर्मा ज यहाँ पे करता है, और यह property अपने नाम करवा के चला जाता है, इसको हम एक नाम देते है, Quortion, Quortion हो गया है, तो यहाँ पे मैं इस contract को cancel कर सकता हूँ, इसको हम बोलते है, voidable contract, अगर मैं चाहूं तो cancel करूँ ना चाहूं तो चलने दू, अगर मैं cancel नहीं करूँगा, तो तो यहां पर एक बार अगर थर्ड पार्टी के अधिकार आ चुके हैं तो मैं अब कॉंट्रे को कैंसल नहीं कर सकूंगा हां मैं इससे डैमेज़ जरूर ले सकता हूं क्यूंकि इसने मेरे साथ गलत किया है तो मैं नुक्सान की भरपाई जरूर करवा सकता हूं बट मैं कॉंट्रेक्ट अब कैंसल नहीं कर पाऊंगा कॉंट्रेक्ट कैंसल करना है तो मुझे कोर्ट जाना पड़ेगा विदिन रीजनेबल टाइम एंड बिफोर दे राइट्स ओफ थर्ड पार्टी इंटर्वीन तो अब मैं कैंसल नहीं कर सकता क्यूंकि अब इसका नुक इंपॉर्टेंट चीज होती है ही शूद अट इंगुड फेट का मतलब है इसको नौट बिफेट की यहां पर मार्पीट करके डराधमका तरके गुड्स लेके आये थे अगर उसको पता है तो अगर उसको नहीं पता है तो थर्ड पार्टी बिकम्स दी ओनर अब दी प्रॉ होता है फिर वाइड कॉंट्रेक्ट हां और यहां पर रस्टीडिशन अब बेनिफिट्स होते हैं रस्टीडिशन मेंस अगर मैं कैंसल करूंगा तो मुझे जो पैसा मिला है वो पैसा भी मुझे वापस करना पड़ेगा और वोइड कॉंट्रेक्ट यह आटमेटिक कopparn Up ये बाइड हो जाता है वाइड बात होती है अगर हमको पता है कि यह पहले इसमें रस्टिडिशन नहीं होता बैट अगर डिस्कवर्ट भी वॉइड है बाद में हमको पता लगा है कि यह तो वॉइड था तो ऐसी केसिस में रस्टिडिशन होता है तो रस्टिडिशन में जिसको जो चीज मिली थी वह वापस करेगा जैसे मैं आपको एक डॉग बेच अब वो उसकी डेथ हो चुकी है और अपन यहां एग्रिमेंट करी रहे हम 10 बजे एग्रिमेंट करने बैठें 11 बजे उठें तब जाके पता लगा 2.5 बजे लासा की डेथ हो चुकी है अब यह वाइड एग्रिमेंट है क्योंकि जो चीज अस्तित्वा में नहीं है वो वाइड यहां अगर आपने मुझे कुछ पैसा पे कर दिया होंगे तो आईगुन रिटर्न इट ठीक है बट अगर यही इवेंट बाद में होता है लासा की डेथ होड़ी है लेकिन कॉंट्रेक्ट बन गया था 11 बजे कॉंट्रेक्ट बना मैं घर जाता हूं और घर से वाप इंपॉसिबिलिटी, इलिगलिटी वो वाइड हो गया जैसे मैंने आपको लिकर के पार्टी देनी का वादा किया था तो मैंने और दे दिया था यहां पे कॉंट्रेक्ट बन चुका है बट जब वो परफॉर्म करना था जब मुझे लिकर के कैंस मिलने वाले थे उस बीच यहां इलिगल हो गया, इसके उपर बैन लगा दिया, सरकार ने बुला कोई भी लिकर ट्रेडिंग नहीं कर सकता, तो जैसे इलिगल बूल दिया तो यहां पे इट बिकम्स वाइड, यहां पे भी रेस्टिडिशन और बेरिफिटर्स अलाउट, तो अगर मैंने कोई पैसा दे चुका हूँ एडवांस में, तो वो मुझे वापस मिल जाएगा, ठीक है, तो यह है वाइड कॉंट्रेक्ट, यहां रेस्टिडिशन होता है, फिर इलिगल कॉंट्रेक्ट, अनेफोसिबल कॉंट्रेक्ट टेक और पॉइंट है, यहां पर यह इंपोर्टेंट है, कोई काम का नहीं है, एक्जाम पॉइंट ऑफ यू से, अनेफोसिबल कॉंट्रेक्ट मींस है, कैसा कॉंट्रेक्ट, विच है सम् टेक्निकल डिफेक्ट, अगर आप उसका डिफेक्ट रिमूव कर देंगे, तो इक बिकम्स एनफोसिएबल, फिर इलिगल और अनलाफुल, य इसका अबजेक्ट या कंसिड्रेशन, अपोस्ट टू पॉब्लीक पॉलिसी है, फॉर्बिटन बैलो है, फॉर्बिटन बैलो है, यहने सीधा-सीधा मना कर दिया है, जैसे कि रॉबरी वगरे टाइप की चीज़ हो गई, किसी ने चोरी करके ले गया है, यह सब चीज़े, इल्लीगल स्मगलिंग हो गई, स्मगलिंग के एग्रिमेंट्स इसमें कवर हो जाएंगे, ड्रक्स खरीद रहा है, यह सब डिरेक्ली फॉर्बिटन बैलो है, वहीं यह ऐसा है, जो कि अगर पर्मिट किया जाए, तो इट वो डिफीट दी प्रोविजन सब एनी लो, यह जार रोपे भी देता हूँ, आप केस वापस ले लो, तो यह इसमें कवर हो जाएगा, क्योंकि यह इस नेचर का है, कि अगर यह अलाव किया जाए, तो यह सीधा-सीधा फॉर्बिटन नहीं है, बट अगर यह अलाव कर दिया जाए, तो इट वो डिफीट दी प्रोविजन भी पहुचाता है, जिसमें आपको चुप-चुप के मुवी कहे के एक्जामपल दिया था मैंने, कि अगर इन्होंने पैसा वापस नहीं किया, तो यह हमारे पास बीना पैसे के गुलामी करेंगे, इनको कोई तनखा नहीं मिलेगी और यह हमारे यह साल बर के लिए नौकर क प्रिक्स में, फिर जितने इल्लीगल एग्रेवेंट्स होते हैं, वो सब वाइड रहेंगे, और हर वाइड एग्रेमेंट इल्लीगल रहेंगे यह ज़रूरी नहीं, जैसे कि चान्द तरहे तोड़ने का बांदा करना यह वाइड है बट यह उलीगल नहीं है, वैसे ही हर इ यह वाइड है बट यह illegal नहीं है ठीक है फिर इससे फरक पड़ता है इनके cool lateral transaction पर अगर आपका main agreement illegal है A ने B से कोई ऐसा contract किया जो illegal ने चरप है मानलो smuggling का contract किया या drugs वगर खरीदने का contract किया अब A के पास पैसे नहीं थे तो वो आता है C के पास और इससे loan लेके जाता है और C को inform किया गया है कि यह क्यों पैसा लेके जा रहा है तो उसने बताया मैंने drugs खरीदा था उसके लिए मुझे पैसे चाहिए फिर भी यह loan देता है तो यहाँ पर यह वाला agreement भी illegal and void मान लिया ज जाते हैं लेकिन अगर मीन एग्रिमेंट इलिगल नहीं होता ऐसे केसे में अगर यह पैसा देने के लिए C से उधारी लेका आता है तो यह वाला agreement पूरी तरह से वालेड होगा यह illegal नहीं माना जाता तो co-lateral agreements are perfectly valid इनके सब void agreements so co-lateral to illegal agreement is also illegal जबकि co-lateral to void agreement is not illegal it is perfectly valid तो यह पूरी तरह से valid contract होगा ठीक है तो यह सब डाइग्राम्स आपके पास बने होंगे अगर आपने इतना डीप में नहीं पढ़ा है तो बाकिया यूट्यूब टो मेरे इसके पूरी वीडियो आपको पता ही ह सब्सक्राइब देख सकते हैं पूरे वह 24 वीडियो है 24 या 25 वीडियो है तो उसमें एक गंट में पूरा यह कवर हो जाता है ठीक है तो आप उसमें भी देख सकते हैं उसमें आपको पूरी चीज़े देखने को मिलेगी चालो एक हालो हालो हाँ तुए से हाँ सो कुछ प्रॉब्लम के चलते वो आनलाइन लाइव नहीं आया था सो ठीक है योटीब पे लाइव अभी कंटीनल चालू है और जो थोड़ा पीछे रह गया है उसका आपको वीडियो अपलोड कर दूँगा मैं बाकी अभी पूरा लाइव चालू है ठीक है तो यह हो गया illegal और unlawful agreements के बारे में जिसका mean agreement तो ठीक है अगर mean agreement illegal है तो उससे फरक पड़ता है इवन collateral पे तो collateral transactions are also illegal and hence void जबकि अगर mean agreement सर्फ void है but not illegal तो उसका collateral perfectly valid होता है फिर express or implied contract यह एकदम simple है express contract का मतलब है जो words में है फिर ये return भी हो सकते है या oral भी हो सकते है oral भी express रहता है और return भी रहा तो express ही कहलाता है implied means जो लिखेत रूप में नहीं है कुछ बोला नहीं कुछ लिखा नहीं फिर भी यहां contract बन गया हम मान लेते हैं तो नहीं लिखेत रूप में नहीं कुछ बोला गया है फिर भी contract बन गया यह भी दो प्रकार के होते है implied by law और implied by conduct implied by law को नाम देते हैं quasi contract और implied by conduct को tacit contract यह दोनों ही implied है लेकिन अगर कानून में कहीं लिखा है तो वो quasi contract कहलाता है जिसके उपर अपन और deep में चर्चा करेंगे और कुछ लिखा नहीं है बट फिर भी वो contract है तो वो tacit में cover होगा फिर executed and executory executed means जो already perform हो चुके हैं उनको हम बोलते हैं executed contract और executory means जो perform होने बाकी हैं यह दो प्रकार के again हो सकते हैं जिसको एक पार्टी ने perform कर दिया और दूसरी पार्टी के तरफ से perform होना बचा है और बाइलेटरल मिल्स जिसको both the parties are yet to perform जो यह पूरी तरह से executory contract है जिनको दोनों पार्टी अभी तक perform करने के लिए बची है ठीक है तो यह पहला chapter हो जाता है पहले chapter का revision तो जिन लोगों का miss हुआ है due to technical issues तो उनको वीडियो मिल जाएगा वैसे तो बाकी अब हम directly जाएगे company lock your company lock your उपर चर्चा करेंगे मैं आपको बिना notes के बता देता हूँ वैसे तो आपके पास notes है बट मैं बिना notes के आपको आपको पूरे sections बता दूँगा तो short notes भी आप रेफर कर सकते हैं mean book है वो भी आप रेफर कर सकते हैं so company को में आपको सबसे पहले तो पहला जो पी जो उसमें reasons बताए हुए है जो mean book अगर देखोगे तो तो आपको short notes में वो reasons होगर नहीं दिखेंगे आपको directly जो concept है महाँ से चालो होगा company की definitions है so company को define किया गया है as company, company means a company जो की incorporate की गई है incorporated under this act और under previous company law any previous company law so कोई भी पुराने company law में अगर registered है जैसे 1956 का act है या उसके पहले का कोई कानून है उसमें अगर आपकी company registered है तो वो company है so company registration के बाद ही बनती है ये चीज़ हमको समझ में आती है ये definitions है बाकी और कुछ भी नहीं समझता उसमें सिर्फ इतना बुला है company means a company so company ये एन एक company है लेकिन जो registered है under this act और under any previous company law that means जो companies act में registered नहीं है technically speaking वो हमारे लिए company नहीं होती जैसे कि SBI ये bank करके registered है तो SBI का खुद का act उसमें registered है वैसे ही और बाकी जो banks होते है वो banking regulations act में registered होते है तो वो हमारे लिए company नहीं होती वैसे insurance companies हमारे लिए company नहीं होती लेकिन फिर भी इनको ये act लगता है तो ये act किस-किस को लगता है तो सबसे पहले तो companies incorporated under this act ये companies incorporated under previous company law उनको लगता है दूसरा ये banking companies insurance companies electricity companies companies under special act इन सबको लगता है बट इनको ये अलग से क्यों बता है अलग से इसलिए बता है क्योंकि ये companies act में registered नहीं है ये सब अपने अपने कानून में registered होती है जैसे कि banking regulation act में registered होते है insurance company insurance act में electricity company electricity act 2002 में और special act वाली company special act में like LIC हो गया RBI हो गया ये सब अपने अपने act में registered है SEBI हो गया ये सब का act है ये सब को भी companies act apply होगा लेकिन नहीं होगा if it is inconsistent with their special act तो उनका अगर special कानून कुछ विपरीद बोल रहा है तो फिर अपना act उनको अपलाए नहीं होता तो जब तक दोनों साथ साथ अपलाए हो सकते हैं companies act भी लगा सकते हो और उनका act भी लगा सकते हो for example insurance company के आप कुछ कानून पढ़ रहे हो तो आपको companies act लगेगा क्या है तो answer is yes अगर insurance act कुछ opposite बोल रहा है या उनका IRDA act कुछ opposite बोल रहा है तो फिर companies act नहीं लगेगा क्योंकि उनके लिए insurance act ये special कानून है तो insurance act इनके लिए superior रहेगा तो जो special है उसकी बाद हमको सुनना पड़ता है तो आपको ये example के साथ बताया था मैंने कि आपका एक general friend है वो बोलता है चल भाई movie देखने चलते है और एक special friend है आपकी वो बोलती है चलो अपन कहीं pizza अगर खाने चलते हैं अगर आप दोनों की बात सुन सकते हो तो दोनों की बात सुनो आप movie भी देख लो पिजा भी खालो दोनों हो सकता है तो करो लेकिन अगर नहीं चो सकता एक ही time पर दोनों चीज़ है तो ऐसे case में आप किस कि सुनोगे तो जो special होता है तो जनरल को हम भूल जाते हैं तो ये companies act इनके लिए general act हो गया तो general act को आप भूल जाओगे फिर आप सिर special मानोगे तो जब तक साथ साथ चल सकते हैं तो साथ साथ चलेंगे बट अगर कहीं पे दोनों साथ में नहीं अप्लाए हो सकते हैं एक अप्लाए करो तो दूसरा डिफीट हो जाएगा तो फिर आप companies act अप्लाए नहीं करोगे ऐसी companies के लिए special type of companies के लिए यह दिया हुए आपको first page में main book के इनको भी apply होता है इसके अलावा अगर government चाहे तो और कोई भी body corporate को यह apply कर सकती है तो यह पहली चीज़ है दूसरी चीज़ अब company यहने है क्या तो company के features पर कई बार question आते हैं तो company इसमें बनाने वाले लोग होते हैं खूब सारे कितने सारे खूब सारे तो खूब सारे लोग है लाखो कड़ोडो भी हो सकते हैं हो सकते हैं तो करोडो लोग हो सकते हैं जैसे reliance industries limited है लाखो करोडो share holders है उनके इन लोगों ने पैसा लगाया और पैसा लगा के एक company का निर्मान कर दिया तो इन लोग पैसा लगाते हैं बदले में मिलता है इनको share और incorporation के बाद ही बनती है एक company company जैसे ही बन जाती है तो यह separate legal entity बन जाती है separate legal entity का मतलब है वो एक अलग व्यक्ति विशेश बन चुकी है उसके अलग पहचान बन जाती है अगर वो चाड़े तो खुद के नाम से contract कर सकती है तो वो अपने हिसाब से सब कार्य करेगी जैसे एक natural person कर सकता है बट क्यूंकि वो naturally bond नहीं हुई है इसलिए हम इसको एक नाम देते है आर्टिफिशल पर्सन तो यह भी पर्सन जरूर है व्यक्ति विशेश जरूर है बट इसको हम आर्टिफिशल पर्सन बोलते है क्योंकि यह natural birth से पैदा नहीं होती फिर separate legal entity तो बन जाती है बट क्योंकि यह आर्टिफिशल पर्सन है तो इसको चलाने के लिए लोगों की अवचकता होती है तो लोग अपॉइंट किये जाते हैं बाइदर शेर ओल्डर्स इनको हम बोलते हैं शेर ओल्डर्स या मेंबर्स आप दी कंपनी इन लोग उनर्स अफ दे शेर कैपिटल है इन लोग उनर्स है इन लोगों ने पैसा लगाया है एंड इसके में होता है तो there is a separation of ownership and management फिर यह separate legal entity तो है लेकिन इसको एक और खास बात मिलती है साथ-साथ में इसको मिलता है perpetual succession perpetual succession का मतलब है यह अमर हो जाती है that means यह किसी के आने जाने जीने मरने से इसको फरक नहीं पड़ता समझो अधर यह तचक गया तो कोई दिकत नहीं इसके shares चले जाएंगे दूसरे वेक्ति के नाम से उसको हम बोलते है transmission अगर यह वेक्ति चाहता है कि मैं अपने shares बेज़ दू तो यह अपने shares बेज़ सकता है दूसरे वेक्ति को जिसको हम बोलते है transfer अगर directors की भी death हो गए तो कोई दिकत नहीं दूसरे directors को appoint किया जाता है सभी लोगों की death हो गई सब directors और सब members की तो भी कोई फरक नहीं पड़ता company चलते रहती है तो यह एक important point है जिसके उपर आपको question आता है perpetual succession दूसरा important point है separate legal entity जिस पर आपको question आता है फिर artificial person है और इसलिए person है व्यक्ति है तो यह खुद के नाम से contract कर सकती है तो can hold assets and incur liabilities assets liabilities खुद के नाम से यह hold कर सकती है अब यह जो इसकी assets है यह assets सिर्फ इनके ही होते हैं यह asset members के shareholders के directors के नहीं होते company के separate assets होते हैं इसमें भी आपने एक macoda versus northern assurance company का case देखा था जिसमें एक M होता है उसने company की कुछ timber होती है उसको अपने नाम से insure कराया होता है तो court में बुला कि insurance valid नहीं है क्योंकि जो property तुमारी है नहीं you don't have any insurable interest then you cannot take the insurance for that particular goods तो यह इसपे case दिया था बाकि separate legal entity भी है इसपे भी हम चर्चा करते हैं फिर इसको अगर चाहिए तो यह common seal रख सकती है यह optional है अगर उनको लगता है तो रखें नहीं तो नहीं भी रख सकते हैं ऐसे case में table F of the articles जो होता है वो बताता है कैसे क्या authorization दिया जाएगा जनरली दो directors के थ्रू किया जाता है फिर अगर कोई जगडा होगा तो it can sue and be sued तो यह case file कर सकती है और इस पर case file किया जा सकता है इस पर question कौन-कौन से point पर आता है पहला point है perpetual succession दूसरा है separate legal entity इस पर भी question आता है एक और चीज होती है limited liability so in liability maximum limit हो जाती है up to the unpaid amount of share capital जितना इन लोगों ने share capital खरीदा है उतने तक ही liability रहती है जैसे मैं कोई company में समझो 10 share खरेद रहा हूं 100 रूपे के तो मेरी maximum liability हो जाएगी 1000 रूपे इस में से already मैंने 10 share पे 60 रूपे पी कर चुका हूं तो मेरी maximum liability बची रहेगी जो unpaid amount है unpaid amount मेरा 10 share पे समझो 40 रूपे बचा हुआ है तो 400 रूपे की maximum liability बची रहेगी so total maximum liability मेरी रहेगी जितने मैंने share रखा हूं उतनी बट उसमें से कुछ pay up कर चुका हूं तो फिर इसके बाद बची liability रहेगी only for unpaid amount अब separate legal entity पे कुछ cases हैं आपको एक है Lee versus Lee air farming company का जिसमें आपको पता है कि एक Mr. Lee होते हैं यह एक farming activity करते हैं और क्योंकि इनके पास labor बहुत कम होते हैं गिंती के कुछ 8-10 लोगी होते हैं तो इसलिए इनको कुछ machines की ज़रत होती है तो यह खरीद के लाते हैं एक plane खरीद के ला लिए और यह plane खुद चलाते हैं क्योंकि यह खुद qualified pilot होते हैं धिरे-धिरे इनका business बढ़ने लगता है तो यह एक company बनाते हैं Lee Air Farming Limited और यह Lee Air Farming Limited नाम से पूरी business को transfer कर देते हैं articles of association नाम का एक document होता है उसके तहत यह खुद को appoint कर लेते हैं as director and chief pilot तो यह दो चीज़ पोस्ट के लिए appointment कर वा लेते हैं इसके बाद company जाके एक insurance company के पास insurance निकाल लेती है for all the employees कि अगर कोई भी employee की death होती है in the course of the business काम करते हुए तो फिर insurance company compensation pay करेगी तो सभी employees में cover हो जाते हैं अब एक दिन यह प्लीन चलाती हुए इनकी खुद की date हो जाती है इसके बाद फिर इनकी wife जाती है company के पास बोलती है पैसे दे दो क्योंकि मेरे husband जो है यह employee थे company के और इसका जो भी compensation है वो आपको देना पड़ेगा company जाती insurance company के पास और बोलती है पैसा पे कर दो insurance company resist करती है claim यह बोलके कि Lee and Lee Air Farming Limited are one in the same person और क्योंकि वो तो खुद owner है वो खुद master है तो he cannot be servant तो यह employee नहीं हो सकता इसे लिए insurance company reject कर देती है जबकि बाद में जब case पूरा decide होता है तो court बोलता है कि नहीं Lee is a separate person and Lee Air Farming is a separate person and there was a valid contract of service between Lee and Lee Air Farming Limited तो यह employee है और employee actually company है and not Mr. Lee तो Mr. Lee is a separate person तो वही separate legal entity वाले concept पर यह particular case है ठीक है तो यह case है इसके अलावा एक और बहुत ही important case है Solomon वर्सस सॉलमन का जिसमें आपको पता है कि एक Aaron Solomon नाम का एक व्यक्ति होता है जो की जूते की दुकान चलाता है Shoe Shop यह जूते बनाता है और जूते बनाते बनाते वो एक company का निर्मान कर लेता है उसको लगता है अपना business बहुत अच्छा चल रहा है तो वो business को transfer कर देता है और खुद पूरे shares ले लेता है एक share उसकी wife को दे देता है चार लड़के होते हैं उसके उनको एक-एक share देता है और एक लड़की होती है उसको एक share देता है सबको एक-एक share उसने hand over कर दिया और shares के अलावा वो debentures भी hold करता है इसके बाद company वैसी बिजनस चालूग रखती है जैसे कि पहले चलता था इसके कुछ creditors होते हैं जिनसे उधारी पे माल लेके आते हैं इन लोग creditors है unsecured होते हैं इनसे उधारी पे goods लेके आए और बदले में पैसा पे करना पड़ता है पैसा इनके पास बचता नहीं है और due to general trade depression general trade depression के कारण ये company डूप जाती है अब company डूप गई तो इन रोग आ जाते हैं मूँ उटा के बूलते हैं कि हमको हमारा पैसा पहले पे कर दो आपे भी कोर्ट ने बुला कि नहीं ये जो debentures हैं इसके लिए एक secured creditor है and being a separate person ये वेक्ती creditor भी हो सकता है company का और क्यूंकि ये secured creditors होते हैं और ये unsecured know मिलना चाहिए Solomon को उसको पहले उसकी debentures का पैसा वापस मिले फिर बचा हुआ पैसा इनको वापस मिलेगा Solomon separate person and Solomon and company is a separate person और being a separate person आप Solomon को जिम्मेदार नहीं ठेरा सकते for the payment to the unsecured creditors तो ये चीज़ बताई गई थी इसी concept को हम एक नाम और देते हैं जो separate legal entity concept है इसको हम एक नाम और देते हैं इसको हम बोलते हैं corporate will concept corporate will means एक fictional will मानी जाती है जो लोग company का निर्मान कर रहे हैं company को चला रहे हैं वो अलग है और एक company जो एक fictional will मानी जाती है अलग है अगर कोई व्यक्ति third person contract करता है company के साथ तो company is itself liable for the act but not the shareholders or directors इन लोग liable नहीं होते हैं this is the general rule बट कभी कभी ऐसे cases में corporate will lift की जाती है जब हम कुछ गलत काम करना चाते हैं company का निर्मान करके और खुद बचना चाते हैं तो ऐसे case में corporate will lift करने का concept है corporate will Solomon के case में lift नहीं की गई क्योंकि यहां कोई fraud का aim नहीं था general trade depression के कारण बाजार में मंदी आने के कारण company डूबी थी तो उसमें इसकी कोई गलती नहीं थी और इसलिए यहां पर corporate will lift नहीं की गई थी यह तब lift की जाती है जो fraud बगरे के nature की चीज़ें की जारी है कुछ mismanagement किया जा रहा है जानबुच की company बनाई जा रही है ताकि हम कुछ गलत काम कर सके तो इसलिए फिर corporate will को lift करने का एक प्रावधान है जिसमें फिर हम we lift करेंगे और जो लोग उसके पीछे एक्चुली जिम्मेदार है उनको हम liable ठहराते हैं अब यहां तक कोई भी doubt है तो पूछ लोग फिर हम थोड़ा और आगे बढ़ते हैं doubts पूछते जाए करो डरा मत करो कुछ लोग डरते हैं बहुत कापते भी है कुछ लोग मैं सा आ रहा था तो डर रहे थे कुछ लोग बहुत डरते हैं ठीक है तो यह पूरा cover हो गया है इसमें company का meaning characteristics limited liability incorporated यहने registered होना चीए separate legal entity separation of ownership management common seal perpetual succession separate entity cans you can be sued and shares are transferable ठीक है company is not the property of shareholder company अलग है और shareholder अलग है company क्योंकि अलग व्यक्ती है इसलिए वो किसी की ownership नहीं होती उसकी ठीक है तो यह सब चीज़ें आपको पता है फिर यह किस-किस को apply होता है तो हर company को registered under this act or under previous company law फिर banking insurance electricity company if it is not inconsistent with the special act and यह किसको apply नहीं होता तो यह ध्यान रखने के यह से ज़रुवरत नहीं है statutory corporation trust cooperative societies यह सब चीज़ों को apply नहीं होता फिर body corporate क्या है तो body corporate is a wider word body corporate का मतलब होता है जो separate legal entity है जिसका perpetual succession है और common seal है उसको body corporate बोलते हैं तो जैसे कि bank है यह body corporate है वो भी separate person है तो simply अब बोलो तो हर artificial person body corporate होता है जैसे foreign company है हमारे लिए company नहीं है बट यह body corporate ज़रूर है क्योंकि वो भी separate entity है LLP is also body corporate क्योंकि वो भी अलग व्यक्ति विशेश बन जाती है भले ही वो company नहीं है बट वो body corporate है तो body corporate वे तीन main features होते है separate entity common seal and perpetual succession जिसमें से seal is optional हम यह भी बोल सकते हैं हर company body corporate होती है बट हर body corporate company रहे यह जरूरी नहीं तो lifting of corporate wheel का concept हम पढ़ते हैं यहां तक कोई doubt होगा तो पूछ लो नहीं तो lifting of corporate wheel में जाते हैं कि ज्यादा speed होगी तो बता देना कि नहीं और तेज और तेज चलना है अच्छो ठीक है चलो यह cases important है सब हाँ मेरे थां तो है ठीक है so lifting of corporate wheel में चार cases पांच cases in fact हमको देखना है so जिसमें से यह वाला case आपको institute रोगरे के module में नहीं होगा पर बाकी के चार case आपको है ठीक है तो पांचवा case जो है यह सिर्फ अपने book में आपको देखने को मिलेगा हाँ एक case और है यहां नहीं लिखा हूँ मैंने वो एक agent वाला जो case था greatest transport corporation वाला वो यहां नहीं लिखा हूँ वो कोई काम का नहीं है वो पूछा नहीं जाएगा बट फिर भी एक agent वाला है तो वो एक छटवा case एक और है वो इंस्ट्रीट ने लिए याद है एक company होती है जिसको prohibit किया जाता है कि तुम ट्रांस्पोर्ट का license नहीं ले सकते है तो वो एक subsidiary बनाती है to act as agent और फिर subsidiary के नाम से license apply करती है तो court ने बुला कि ये भी allowed नहीं है ठीक है चलो so important cases है पहला वाला सर्द इंशामानिक जी पेतीत वाला या मिनाक्षी मिल्स CIT versus मिनाक्षी मिल्स इसमें Mr. D होते है ये चार private companies form करते है A, B, C, D और खुद की जो properties है, investments होगा है ये transfer कर देते है इन companies को फिर इनकी जो income में कम हो जाती है क्यों क्योंकि जो income इनके नाम से आना चाहिए था अब वो income, interest होगा है ये सब आ रहा है in the name of company कल चलकर जब इनका income tax officer देखता है कि इनको तो taxes बहुत कम आया है तो वो पुड़ा calculation करता है देखता है तो पता लगता है कि इन्होंने सब investment transfer कर दिये companies को और companies से जो भी income आ रही है वो वापस लिया as pretended loan तो actually loan है नहीं बट वो ऐसा दर्शार है कि loan लिया है जो उन्होंने कभी रीपे भी नहीं किया तो कोल्ट ने बुला कि यहां पर यह चारों companies की separate entity को हम इसको separate entity नहीं मानेंगे इनकी corporate wheel को lift करेंगे so corporate wheel lift करना means disregarding the separate legal entity तो हम disregard करेंगे इनको अलग नहीं मानेंगे इनकी जितनी income है सब जोड़ी जाएगी सर दिन्शा मानिक जी पितीत के नाम से और फिर इनको total जो income है उसके उपर tax देना पड़ेगा तो यह पहला case है जो बहुत important है जिस पे कई बार questions आपको देखने को मिलत हैं दूसरा case है Jones versus Lipman का एक वेक्ति होता है जो कि दूसरे वेक्ति के साथ एक contract करता है मकान बेचने का बाद में उसका मन बदल जाता है तो एक company का निर्मान करता है और यह मकान transfer कर देता है company के नाम से बाद में फिर यह मना कर देता है कि मैं यह बेची नहीं सकता क्योंकि ज जब यह inquiry करता है तो पता लगता है कि यह company और यह एक ही वेक्ति है इस वेक्ति नहीं company का निर्मान किया है और यह मकान transfer किया है तो court में जाता है और court specific performance का order देता है दोनों को बुला जाता है कि specifically तुमको यह contract perform करना ही पड़ेगा यह दूसरा case है जब हम contractually illegal obligation को avoid करने के लि तीसरा case है continental tyre and rubber company जिसमें एक daimler company होती है और continental tyre and rubber company होती है याद होगा आपको company बनती है इंग्लैंड में दोनों company इंग्लैंड में बनती है मानलो ए company और बी company दोनों England में बनती है ए कंपनी regularly goods लेके आती है और इसका payment करती है regularly हर बार ऐसा होता है credit में goods आते है कुछ टापन कर देते हैं भी कमपनी जो होती है यह रजिस्टर होती है इंग्लैंड में वेट इसके जो मेजरिटी ओफ दे डिर्रीक्टर्स होते हैं यह जर्मनी के होते हैं जब इंग्लैंड और जरमनी का यूध्ध चालू हो गया था व्ल्ड वार वॉर्ट 1 के तर्ट तब यह एक पैक वाले दुश्मन कांट्री के है तो हम इस कंट्री को भी एने भी मान सकते हैं 12ijkımız को सेपरेट न माना जाती है जैसे अगर एपल इंडिया प्राइवेट लिमिटेड है भले उसको बनाया है एपल इंकॉर्परेशन ने लेकिन वो भारत में बनी है तो भारतिय कंपनी है वो फॉरेंड कंपनी नहीं है ठीक है तो यह है एक दूसरा केस ये वाला डेमलर कंपनी वाला और तीसरा चोथा केस इनफेक्ट जिसमें हम कोई वेलफियर ओब्लिगेशन फॉलो ना करना पड़े इसलिए कंपनी बनाते हैं ये भी पता होगा आपको जिसमें हमने एक कंपनी का लिर्मान किया पहले ए लिमिटेड थी ए लिमिटेड ने बैलेंशीट में कुछ इन्वेस्मेंट करके रके थे इन्वेस्मेंट इन शेयर्स ऑफ बी लिमिटेड और इसके कारण इनका जो पी एंडल अकाउंट है इसमें यहां से डिविडेंड इनकम आती थी डिविडेंड के कारण प्रॉफिट जो था ये बढ़ता था प्रॉफिट जादा था तो इसलिए इनको इसके उपर फिर बोनस देना पड़ता था और बोनस लिंग्ड विक प्रॉफिट होता है अगर प्रॉफिट जादा है तो बोनस भी जादा होगा इसलिए ए लिमिटेड एक सबसेडरी बनाती है सी लिमिटेड और सी लिमिटेड बनाकि उसको ये पूरे के पूरे इन्वेस्मेंट्स ट रांसपर कर देती हैं इन्वेस्मेंट रांसपर हो गया डिवेडेंट इधर गया प्रफित कम ओगया बोनस कम हो गया जब इंप्र इसने देखा कि बोनस ब्योंड कम आया है तो वो पूरा चेक करते हैं पता लगता है कि ये नहीं है आपने हर साल इसको हमेशा include किया है तो इस साल भी आपको इंक्लूड करना पड़ेगा क्योंकि यहां पर एक ही इनका question आने का chances नहीं है, तो new horizons versus union of India, इस पर question आने के chance नहीं है, ठीक है, फिर kinds of companies, companies कैसे-कैसे बन सकती है, तो section 3 of the companies act बोलता है, कि companies बन सकती है, या तो public company, या तो private company, या तो OPC, अगेन ये जितने भी companies हैं, ये public, private OPC, ये limited by shares हो सकती है, guarantee हो सकती है, and unlimited हो सकती है, again guarantee और unlimited में, they, me, or me, not have share capital, So, इसमें तीन प्रकार निकल के आते हैं, पहला private company, जिसमें कम से कम दो लोगों की अवशकता होने चाहिए, दूसरी public company, जिसमें minimum 7 लोग चाहिए, और OPC में minimum और maximum अकेला वेक्ती ही चाहिए, फिर ये limited by shares, limited by guarantee and unlimited हो सकती है, Limited by guarantee ये not for profit purposes के लिए generally बनाई जाती है, not for profit जिसमें हमको aim profit कमाना नहीं है, हमारा aim है, कुछ अच्छा काम करना, जैसे donations आएंगे, उससे हम कुछ आगे काम करना चाहते हैं, तो वो सब चीजों के लिए हम guarantee company बना सकते हैं, अगर हमको initial funds की requirement है, साथ साथ में, तो हम लोग इस पिछले बार question आया था, limited by shares और limited by guarantee को differentiate करो, इस पर पिछले exam में question आ चुका है, फिर associate company बहुत काम की नहीं है, exam के हिसाब से associate company means एक ऐसी company होती है, जो कि subsidiary तो नहीं है, बट जिसको significantly influence किया जा सकता है, significant influence का मतलब होता है, control of 20% or more, 20% include होता है, 20% or more of the total voting power, और in the business decisions, तो या तो management को control करके आप company control कर सकते हो, या फिर share holding को control करके, so company को control करना है तो दोई चीजे है, क्योंकि उसको बनाने वाले लोग है, या तो इनको control कर लो shares को, या फिर company को चलाने वाले जो लोग है, board of directors, इनको control कर लो, अगर आप इनको 50% से जादा control कर लेते हैं, तो ये subsidiary कहलाती है, अगर आप इनको 20% या उससे जादा control करते हैं, but less than 50% तो ये associate कहलाती है, ठीक है, so 50% से जादा है, तो holding subsidiary में जाता है, उसको all deep में समझेंगे, क्योंकि उस पर बहुत questions आते हैं, associate company पर नहीं आती है, क्योंकि holding subsidiary के पूछे जाते हैं, फिर एक section 3A है, section 3A बोलता है, कि अगर हमारे minimum number of members कम हो चुके है, statutory minimum से भी, जैसे हमको minimum 7 लोगों की ज़रत थी, बट 2 लोगों की death हो गई, और हम सर्फ 5 members बचे हैं, इसके बाद अब सिफ 5 members बचे हुए हैं, तो हमने क्या करना चाहिए, 6 मेने के अंदर फिर से 2 लोगों को जोड लेना चा है, section 3A, effect of reduction of minimum number of members below, जो भी statutory minimum बताया था हो से कम, 2 और 7, as the case में भी, 2 इन के सो private company, and 7 इन के सो public company, ठीक है, और वही वेकती लाइबल होंगे, personally, जिन लोग को पता था, so, those who were cognizant of the fact, जिन को पता था, who were aware of the fact कि इन लोग कम लोगों के साथ बिसनस कर रहे हैं, फिर limited by guarantee अभी आखरी में इन लोग wind up करते वक्त guarantee देते हैं, जैसे कि हमने एक company मना है, जिसमें limited by guarantee है, तो जब तो company चल रहे ही, तब तक कोई दिक्कत नहीं, लेकिन जब wind up होगी, तो तीनो जन जितने भी members होंगे, वो बोलेंगे, कि हम इतना रूपया लेके आएंगे, तो ये guarantee amount बोला जाता है, तो guarantee का मतलब है कि आखरी में जब company बंद होगी, तब वो इतना पैसा contribute करेंगे, सिर्फ winding up के time पर ये contribute करने को जिम्मेदार होते हैं, limited by shares जो मैंने बताया था, कि अगर मैं 1000 रुपे के, या 100 रुपे के 10 share hold कर रहा हूं, तो मैं total liability 1000 की बेयर करूंगा, अगर मैंने इसमें already 60 रुपे कर चुका हो, तो फिर 40 की liability बची हुई है, तो वही है, foreign company, important है, exam में पूछ सकते है, foreign company means एक ऐसी company which is incorporated outside India, ध्यान रखने वाली बात है, अगर भारत में incorporate हुई है, तो foreign company नहीं है, बले foreign की कि किसी ने बनाया है, बट भारत में incorporated है, तो वो भारतिय कंपनी ह है, जो कि भारत में बनी है, Apple Incorporation, Apple India Private Limited, अब वो इंडिया में बनी है, तो ये एक Indian company, वो foreign company नहीं है, ठीक है, तो foreign company क्या रहेगी, तो ऐसी company जो भारत के बाहर बनी है, जैसे Apple Incorporation, but which has a place of business in India, जो भारत में काम कर रही है, फिर वो place of business या तो खुद से हो, या तो किसी agent के हो, physically हो, या फिर in electronic mode हो, electronic mode बहुत ही जादा है, deep में वैसे बताया हुआ है, कि electronic mode में क्या क्या आएगा, तो वो सब चीज आ सकती है, जहां तक आप सोच सकते हो, even आप अगर loan मगरे ले रहे हो, securities मगरे issue कर रहे हो, तो वो भी इसमें cover हो जाता है, even अगर सिफ data sharing हो रहा है, वो भी electronic mode का business कहलाता है, so बहुत सारी चीजें cover होती है, जो भी चीज आप सोच सकतो, लगबग सब चीज उसमें cover कर लिया इन्होंने, फिर government company, government company वो होती है, जिसका minimum 51% of the paid up share capital is held by either central government और by state government और by both, तो अगर central government या state government अगर 51% का, या उससे जादा का share holding hold कर रही है किसी company मे तो ये company, government company है, and इसकी कोई अगर subsidiary company है, तो ये भी government company कहलाईए, ठीक है, फिर निधी company, निधी company मेंस है कैसी company, जो बचत गट से आप compare करो उसको, बचत गट मेंस जिसमें हमारा object है, cultivating the habit of thrift, cost cutting and saving among the members, सब लोग मिलते हैं, एक particular तारिक में पैसा जमा करते हैं, और फिर य रिखती को दिया जाएगा, तो उसका mean aim कोई business करना नहीं है, उसका mean aim है कि saving होना चाहिए, cost cutting होना चाहिए, और इन लोग पैसा लेते हैं, deposits लेते हैं, and even उधारी देते हैं सिर्फ members को, members only, for their mutual benefit, or it complies with such rules as prescribed by central government, so ये कहलाती है, निधी company, unlimited कोई काम की नहीं है, skip कर सकते हैं, dormant company पे भी अभी chance कम है, question आने के, वैसे dormant company एक ऐसी company होती है, जो की बनाई गई है, registered की गई है, properly under this act, but for a future project, या तो आगे के project के लिए, or to hold any intellectual property or asset, so कोई asset या intellectual property को hold करने के लिए बनाई गई है, and does not have any significant accounting transaction, so उसका कोई significant accounting transaction नहीं होना चाहिए, that means कोई भी उसके business transaction नहीं हो significant यहने, वो चार चीज़ छोड़के सब significant है, like आपको कोई statutory requirement पूरी करना है, उसके लिए आपको कोई office maintain करना है, books maintain करना है, shares issue करना है, कोई legal obligation पूरा करना है, तो यह सब चीज़ें इसमें कबर नहीं होता है, अलावा अगर कुछ भी है, तो significant accounting transaction है, तो यह significant नहीं है, so इतन पहली चीज़ें allowed रहेगी, तो such company, तो पहली चीज़ें जो registered है under this act, तो form the registered है under this act, and जिसको future project के लिए या to hold any asset or intellectual property के लिए बनाया गया है, and does not have any significant accounting transaction such company, या फिर एक inactive company में apply to the registrar, यह apply कर सकते हैं, register के पास for the status of a dormant company, ठीक है, तो automatically dormant नहीं होता है, इनको dormant का दर्ज़ें लेना पड़ता है, private company एक बहुत ही important definition, exam में पूछी जाएगी आपको, ध्यान रखना है, पूछी जाएगी means बहुत chances है, so, और आएगी, इस पर आने के chances हैं, बहुत ही जादा, तो ध्यान रखना, so, हाँ नहीं आएगी तो मत पड़ो, आपको अगर शक है तो मत पड़ो, वसे ऐसा होता है, मैं वन डेरी विजन में बोलता हूँ, यह आएगा और वो आता है, so, आपको पता होगा शायद, तो यह famous है मेरे वन डेरी विजन के बारे में, क्योंकि, मैंने नहीं बताया बच्चे बोलते हैं, मैं नहीं बताता, तो मैं जो बोलूँगा यह आएगा, तो आता ही चाह, तो यह आप पूरानी किसी भी बच्चों से पूछ लो, बताएंगे, कि हाँ, सर ने बोले हैं, तो देखके ही जाना, so, यह ध्यान रखना, प्राइवेट कंपनी यह आपको पूछने के बहुत चांस है, so, case study बना के पूछेंगे इस बर, यह भी चांस है, यह पूछ सकते हैं, so, chances है, case study बना के इसको पूछा जाएगा, ठीक है, so, प्राइवेट कंपनी, जिसका सबसे पहले पेड़ प्रेटल एज में भी प्रेस्क्राइब, प्राइवेट कंपनी means a company which has a paid-up share capital as may be prescribed, अभी तक कुछ प्रेस्क्राइब नहीं किया है, उसमें कल च लिखी औरने चीज़े, तीन चीज़े, पहले चीज़, restricts the right to transfer it shares, अभी आप अपने words में लिख सकते हो, restrict the right of transfer to share, कुछ भी लिखो, लेकिन वो restrict the right of transfer to share, लेकिन वो रिस्क्राइब रिस्क्राइब रहेगा, वो prohibit नहीं कर सकते है, रिस्क्राइब का मतलब restrict, वो कर सकते हो लेकिन subjective fulfillment of certain conditions, जैसे कि capsule learning private limited है, मैं share older हूँ, मैं ऐसे किसी को भी नहीं बेच सकता आपने share, so मैं बेच जरूर सकता हूँ, तो ऐसा नहीं है कि prohibited है, तो transferability is allowed but restricted, so मैं यह कर सकता हूँ, बट मैं जब भी यह बेचना चाहूँगा, तो मुझे कुछ particular conditions ध्यान रखना जैसे कि existing members को बेचो, उनके family members, relatives को बेचो, इसके बाहर नहीं बेच सकते, तो ऐसी conditions लगाई जा सकती है, दूसरी चीज है, accepting case of OPC, limits the number of members up to 200, तो maximum number of members 200 लोग जा सकते हैं, 200 से ज़्यादा नहीं, 200 लोगों को count करते बगता, आप किनको count नहीं करते हैं, so past and present employees are not counted, so जो employees है, वो members भी है, उनको हमने SOPS दिये हैं, employee stock options, जैसे हमने private limited हैं हमारी company में, समझो 200 member हो गए, इसके बाद हमने सुनील भीया को बिलाए, संजब भीया को बिलाए, आकाश भीया को बिलाए, उनको बोले कि ये आप लोगों को भी हम shares दे रहे हैं, इनको shares दे दिये, तो भी ये no count नहीं किये जाएंगे, क्यूंकि वो लोग employee है, तो ऐस employee हमाई सथ जुड़ेते हैं, हमने उनको, क्यूंकि उनको भी shares का benefit मिलना चाहिए, profitability में हिस्सा मिलना चाहिए, तो हमने उनको इसलिए shareholder बना दिया, तो यहाँ पे वो लोग लेकिन 200 लोगों में count नहीं किये जाएंग ठीक है, तो past and present employees are not counted, and joint holders से उनको one count करेंगे, single member, for the purpose of this subsection, this clause, so सिर्फ यहाँ के लिए, तो joint holders को एक count करेंगे, जैसे मैं और मेरी वाइप मिलते अगर 10 shareholder कर रहे है, तो हम लोग 2 shareholder नहीं है, हम लोग एक ही shareholder माने जाएंगे, for the purpose of 200 members, ठीक है, and which prohibits invitation to public to subscribe to any of its securities, जिस में कोई भी securities लेना allowed नहीं होता है, public से आप पैसा नहीं ले सकते, public को securities नहीं issue कर सकते, कोई भी securities, वो फिर shares हो, debentures हो, कुछ भी हो, तो आप भी नहीं कर सकते, तो securities word use किया है, so कुछ words ध्यान रखने आ लें, कुछ already bold में और capital में दिये हुए है, so उतने आपको ध्यान रखना ह ये भी ध्यान रखना है, इनको count नहीं करना, joint holder को one count करना, अपने शब्दों में आप लिख सकते हैं, ये नहीं लिखोगे तो चलेगा, ये सिर्फ example दिया है, ठीक है, फिर public company क्या है, public company is a company which is not a private company and which has a minimum paid of share capital as may be prescribed, at present ये minimum capital की कोई requirement ही नहीं और वो private company नहीं है, एक और pointers में section 2 clause 71 में एक provision add किया हुआ है, जो बोलता है कि a subsidiary of a public company will be deemed as public company even though it is private through its articles, जैसे कि हमारी caps learning private limited है, ये एक private company है, लेकिन इसको अगर समझो Tata Consultancy Services Limited ने acquire कर लिया, इसके 60% shares hold कर लिया, that means ये holding subsidiary relation में cover हो गए, जैसे ये subsidiary बनेगी, तो भले ये private है articles के द्वारा, but it will be deemed as public, इसको हम public मान लेते हैं, so ये एक चीज़ ध्यान रखने वाली है, ठीक है, तो इसको public मान लेंगे, फिर minimum number of members कितने रखते हैं, तो ये section 2 नहीं बताता है, 268 या 271 नहीं बताता, ये section 3 में लिखा है, kinds of company में, section 3 बताता है, private company में minimum 2 लोग लखते हैं, maximum की limit यहां दिये, 200, यहां पर कोई limit नहीं है, इसलिए maximum कितने भी लोग यहां पर हो सकते हैं, ठीक है, and यहां पर public को prohibition नहीं होता, public यहां पर securities खरीद बेच सकती है, साथे साथ, free transferability of shares होता है, so ऐसा है, simple, फिर small company, small company की limit बदल चुकी है, so ध्यान रखने हैं आपको, इस बार आने के chances बढ़ जाते हैं, again, क्योंकि limit बदल चुकी है, so small company जिसका paid up share capital, 50 लाक, और as may be prescribed, which can be up to 10 करोड, which will not exit above 10 करोड, अब limit कौन सी है, तो आपको लिखते वाग जब definition लिखोगे ना, तो पूरा लिखना चाहिए, private, small company means a company other than a public company, और जिसका paid up share capital, up to 50 लाक्स है, और as may be prescribed, which will not be more than 10 करोड, फिर इसके बार आपको rules में लिखना पड़ेगा, अलग से prescribed अंदर rules 4 करोड, 4 करोड की limit बताई गए, paid up share capital की limit है 4 करोड, and turnover as per profit and loss account for the immediately preceding financial year does not exceed, यहाँ पे भी 40 करोड हो गया है, आपके book में 2 करोड और 20 करोड लिखा रहा होगा, so, यह change हो गया है 4 करोड और 40 करोड हो गया है, ठीक है, so, 2 करोड, up to 100 करोड प्रिस्क्राइब कर सकते हैं, at present prescribed क्या किया है, तो 40 करोड, तो आपको ध्यान रखना है, आपके लिए limit है, यह 2, तो 4 करोड और 40 करोड, यह 2 limit आपको ध्यान रखना है, नई limit है, so, यह आपके book में अलग होगी, फिर जिन्होंने बाद में classes किये उनको मैंने बता दिया था पढ़ाते पढ़ाती बट जिनकी पहले classes हो चुकी होगी उन लोगों के लिए फिर ये नया रहेगा तो ध्यान रखना यह amendments है आपको amendment sheet जो दिये उसमें एक ही amendment है पुरे company law में और वो यह वाला है तो amendment sheet में आप द यह amended है आपके पास new notes होंगे तो properly amended होगा और पुराने होंगे तो यह amended करना होगा ठीक है तो इसको चार करोड और चारीस करोड कर लेना फिर क्या-क्या small company नहीं हो सकती तो public company नहीं हो सकती क्योंकि definition ही शुरू से बोलती है कि small company means a company other than a public company that means it will be always a private company then special act में बनी company नहीं हो सक और holding subsidiary relation में आने वाली company नहीं हो सकती तो यह कभी small नहीं रहेगी कितना भी कम capital हो कितना भी कम turnover हो बट वो small में cover नहीं होगी holding subsidiary एक और important definition जिस पर question आएगा आ सकता है so holding and subsidy जैसा कि आपको पताया मैंने एक company को control करने के लिए दो चीज़ें required होती दोनों में से एक either आप total voting power control कर लो या फिर आप उसके board of directors को control कर लो तो अगर A limited है A limited अगर B limited को control कर सकती है either by controlling 50% से जादा more than 50% of total voting power या फिर control कर सकती है by more than 50% of board of directors याने उनका appointment या remove कर सकती है तो हम मान लेंगे कि A limited ये holding company है और B limited ये subsidiary company है फिर ऐसे ही अगर B limited C limited को control कर रही है तो C limited will again become the subsidiary company of B and A की भी बन जाएगी दोनों की वो subsidiary बन जाएगी क्योंकि subsidiary में even chain holdings cover होती है भले A limited directly एक भी share hold ना करे तो भी वो holding company बन जाएगा of C limited so ये chain holdings में cover होती है यहाँ पर यह limit दो limit तक ही चलेगी दो layer तक ही चलेगी third layer नहीं चलेगी है हाँ लेकिन अगर कोई layer अगर wholly owned subsidiary की है A B C है और D है लेकिन यहाँ पर समझो 100% subsidiary है यहाँ 70% यहाँ 60% और यह 100% तो it is not counted as layer तो यहाँ पर यह दो layer है that means यहाँ पर B C और D तीनों ही subsidiary बन जाएगे ठीक है बाकि अगर यह 100% नहीं है तो दो layer के आगे नहीं जा सकते है ठीक है तो यह एक point है दूसरा point direct control नहीं है तो भी चलता है और अगर मिलके भी control है तो भी चलेगा A है A B को control करती है 70% और A C को control करती है 30% B C को control करती है 30% तो C will become subsidiary of A but not of B B की नहीं है क्योंकि B तो सिर्फ 30% control कर रहा है तो हमको यह देखना है क्या A B को control कर सकता है तो yes अगर B को control कर सकता है तो B के साथ मिलके C को control कर सकता है ठीक है तो इस पे भी example से आद होंगे आपको मैंने बताया था आपको कि आपको इसको movie ले जाना है लेकिन यह आपकी पूरा नहीं सुनती तो आप अपना 30% जोर यहां से लगाओ और उसकी friend है जो आपका सुनती है तो friend को बोलो और वो friend के थुरू आप और जोर लगा के इसको movie लेके जा सकते हो ठीक है तो इसा लिखना मत यह सिर्फ example है फिर कभी ऐसा भी हो सकता है कि A limited है A, B को control कर रही और C को और B और C मिलके D को control कर रही है तो यहाँ पर समझो 70% है यहाँ 60% है यहाँ पर समझो 25% है यहाँ पर समझो 40% है तो यहाँ पर भी D limited will be a subsidiary company of A but not of B and C तो ध्यान रखना यह वाला example तो बाकी भी आ सकते हैं यह भी आ सकता है कुछ भी आ सकता है मैं ऐसा नहीं बता रहा है यहीं चाहिए आ सकता है मेरे को नहीं पता रहता है यह हम लोग नहीं बनाते हैं papers तो कोई भी आ सकते हैं नहीं भी आ सकते हैं ठीक है तो यह total voting power यह वर्ट धान रखना total share capital मत लिखना voting power वर्ट पे marks रहेंगे ठीक है फिर as a trusty hold कर रहे हैं तो वो cover नहीं होते यह भी पता है आपको तो अगर हम खुद के नाम से hold कर रहे हैं तो चलेगा जैसे समझों मैं हूँ मेरे पास खूब सारे shares हैं TCS के 70% shares हैं खूब अमीर आदमियों है दुनिया का सबसे अमीर आदमियों और मैं यह shares transfer कर देता हूँ A limited को और इसको बोलता हूँ कि यह मेरे बीवी बच्चों के फायदे के लिए यूज होना चाहिए that means A limited hold तो कर रहा है बट सिर्फ as a trustee तो यह वाले share holding को हम count नहीं करेंगे for the purpose of holding subsidiary relation तो यहाँ पर A limited will not become the holding company of TCS वाली वो 70% hold कर रही बट वो मेरे लिए hold कर रही है तो यह वाली share holding count नहीं की जाती है तो जो shares held in fiduciary capacity होते है वो count नहीं किये जाते है ठीक है वैसे money lending business में जो as a security hold कर रही है यह भी trust करके hold करते हैं वो भी count नहीं किये जाते है simple है फिर OPC कोई काम का नहीं इस बार question आने के chance कम है बट आ सकते हैं लेकिन कभी आते हैं ऐसा नहीं है आ भी सकते हैं important है तो बट ठीक है आ सकता है पढ़के जाना छोड़के मत जाना हाँ क्या होगा हाँ क्यों गलत था क्या गलत नहीं था शायद tricky था गलत नहीं था question मेरे को भी ध्यान नहीं कुछ तो भी आया था ऐसा एक पिछले exam में question आया था और उसमें कुछ तो भी tricky नहीं थी तो उसमें शायद marks मिले थे सबको grace दे दिया था pocket के mark मिल गए थे तो कभी ऐसा आये थोड़ा अलग लगे गलत आया है लगे तो भी solve कर देना तो solve गलत करो लेकिन वो attempt करने के mark से जिनने attempt किये उनको ही marks मिलेंगे जिननोंने नहीं किये उनको नहीं मिलेंगे तो grace marks attempt करने वालों को मिलते हैं हमने छोड़ी दिया तो थोड़ी marks मिलेंगे फिर ठीक है तो attempt करना चीए ऐसे questions अट रगा था क्या हाँ वो कुछ तो भी आया था नहीं पिछले बार भी कुछ आया था OPC पे वो भी tricky था तो OPC पे आते हैं question बट इस बार chance कम है शायद देखते हैं आ सकते लेकिन फ़र देखेंगे तो देखो OPC क्या होता है OPC में एक अकेला विक्ती member होता है एक अकेला विक्ती nominee होता है यह दोनों का ही nominee और member का natural person होना Indian citizen होना major होना और resident होना यह अनिवारी है अब resident और otherwise करके amendment हो है recently वहाँ पर वर्ड यूज किया उन्होंने resident और otherwise बाटी otherwise के उपर कुछ भी इन्होंने डिफाइन नहीं किया है कि otherwise में क्या कबर होगा यह कुछ नहीं बोला है और resident को define किया है इन्होंने resident में जो 120 दिन present है in the preceding financial year है थ्यान रहो 120 डेज हो चुका है यह पहले 180 डेज हुआ करता था 182 डेज हुआ करता था अब 120 डेज हो चुका है ठीक है तो 120 डेज जो किछले साल मवजूद था भारत में वह resident है ठीक है तो 1 20 days हो चुका है यहां पहले 182 होआ करता था तो ये एक अमेंडमेंट है आपके लिए पुराना है वैसे पिछले के पिछले एक्जाम गई एक साला हो चुका है उस अमेंडमेंड दो बेट फिर भी आपको ये अभी बताया गया है तो अभी आ सकता है चांस का में पेपर बनाता है तीन सेट में पेपर बनते हैं उन में से एक सेट आता है और दो सेट नहीं आते हैं इंडिया वाले नहीं को भी नहीं पता है क्सम पता है कि कौन सेट इस बार आएगा और वो कोड में जो नंबर आता है वो नंबर के साफ से निकाला जाता है सो ऐसा नहीं रहता है कि सब कोड़ पता रहेगा तो तीन कोड़ लिख रहेंगे आप पेपर देखना उसमें ऐसा लिखा रहेगा कुछ बी ओ, क्यू अगरे ऐसे कुछ तो भी कोड़ होंगे वो लॉटरे सिस्टम एक कोड़ निकलेगा वो कोड़ वाला फिर पेपर बाटा जाएगा इसके अलाव बाकी दो पेपर को चैंसल कर देंगे, हटा देंगे उसको, तीन सेट बनते हैं, तो एक क्वेश्चन पेपर उसमें से आता है, तो तीनों में से कौन सा हैगा, मुझे नहीं पता, यहनु किसी को भी नहीं पता, थो नहीं पता होता हो, वो एकडम तुरन खुल क्छाइब एक खुझ तो अपना डॉअच से ब्रांच यह वहां आते ते वहां चेटा है और लेकर वह पिर लेके जाते हैं अपने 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 सेंटर में और दो सियर रहते हैं साथ में उसमें क्मेशल कोड़े हैं तो इसलिए मिर को पता ऐसा होता है तो वैसा करते हैं उसके बाद फिर वो पेपर वहां जाके फिर बाटे जाते हैं तो तब तक पता नहीं रहता कौन सा वाला कोड खोलना है कोड चुछ फिर वालों रहेगा तो वहां से आता है तो जाए पर यहां पर बताते हैं और पोरे पीपर क्लेक्ट होते हैं पूरा सबते हैं टुरंत उसको कुरियर करते हैं उसके बाद सी वहां से जाता है तब तक क्रिजा नहीं हो सकती कुछ नहीं हो सकता वेपर में बहुत ही सीक्रेश्य मेंटेंड होती है तो सी एग्जाम से अपांगी नहीं नहीं दो सिय रहते हैं लेकिन जब भी एक्जाम होती है नो वाद दो सिय रहेंगे यह कम से कम पूरे प्रिमाइस में है ठीक है चलो सो ओपीसी में यह पॉइंट आपके लिए नया है बाकी तो सिंपल है और एक वेक्टी को एक ही ओपीसी बनाना अलाउट होता है एक वेक्ट है तो ऐसे के इसमें he will have to take the corrective action within 180 days 180 दिन के अंदर उसको एक जगे का membership छोड़ना पड़ेगा जैसे आपको एक्जामपल भी दिया हो मैंने इसके ओपर एक्स प्राइवेट लिमिटेड है OPC और Y प्राइवेट लिमिटेड है OPC इसमें member है X इसमें Y इसमें nominee है Y इसमें X अब समझो Y की death हो गई तो X यहां भी member बन जाएगा और यहां भी member है तो दो जगे member है तो he will have to decide within 180 days वो कौनसे वाली company में member बने रहना चाहता है दूसरी company को wind up कर दे बेज दे तो वो कुछ भी कर सकता है बट एक ही जगे उसको रहना पड़ेगा और यह 180 days को उसके पास time होता है ठीक है क्या प्राइवेट ही रहती है OPC हमेशा प्राइवेट कमपनी ही रहती है ठीक है तो वो कभी public नहीं रहेगी OPC is a type of private company नहीं तो दो नहीं आए ना एक की death हो गई तो दूसरा आया तो दो थोड़ी रह गया एक ही member रह गया फिर वो बेज देगा ना बेज दिया इने खुद हड़ गया दूसरे को दे दिया तो दो member थोड़ी रह गया अच्छा convert कर सकते क्या ऐसा पूछ रहा आप हाँ वो कर सकत आपको convert करना है तो conversion किया जा सकता है वो अगले साल आपको पढ़ना है so intermediate में आपको conversion of company है तो उसमें आपको section number 14 और 18 दो section apply होते हैं तो देखेंगे इस साल आपको 10 तक ही है 10A तक है ठीक है चलो तो यह nominee का point बता दिया हमने nominee से consent लेना पड़ता है उसकी consent file करना पड़ता है फिर अगर वो चाहे तो withdraw कर सकता है consent अगर nominee change करना है तो हम change कर सकते हैं member nominee को change कर सकता है nominee खुड change हो सकता है फिर MOE का alteration नहीं माना जाएगा nominee को बदला है तो तो यह देखेते हैं फिर यह आपके काम का नहीं है cash flow statement वाला इंटर में काम आएगा आपको section 8 company non banking financial investment activity नहीं कर सकत है not for profit काम नहीं कर सकती है ठीक है बाकी PFI PFI means अब यह याद रखने वाली definition है LIC, UTI, IDFC या फिर companies notified under 1956 act, institute notified and institute notified under this act in consultation with RBI, तो RBI के साथ consult करके जो notify किया है फिर formation of company यह देख लेते हैं, formation of company इसमें total इसमें total four stages होती है, पहली stage होती है, stage one promotion, थोड़ा speed up करेंगे promotion में एक वेक्ती होता है, promoter इसको define किया है, important definition है याद रखना है, promoter means a person named as such in the prospectors और identified in the annual returns referred under session 92, और a person who controls the affairs of the company, affairs means, वो नहीं जो आप सोच रहा है, affairs means कारोबार so affairs of the company, whether directly or indirectly, whether as shareholder director or otherwise, कैसे भी, और a person on whose advice, directions और instructions, board of directors are accustomed to act, board of directors जिसके बोलने पे काम करते हैं, वो वेक्ती promoter है, promoter सबसे पहले लोगों को इखटा करेगा, जिनको हम एक नाम देते हैं subscribers, तो यह लोग YouTube subscribe करेंगे नहीं, वो वाले नहीं, यह लोग subscribers हैं, to the, यह मोई यह, एन यह वो यह, सो promoter यह काम करता है, लोगों को लेके आना, feasibility देखना, साथ ही साथ, name of company वो decide करता है name of company कैसा नहीं होना चाहिए, name should not be identical with, और closely assembling to any existing company, किसी government से connection वगरे नहीं बताना चाहिए, फिर undesirable नहीं होना चाहिए, offensive नहीं होना चाहिए यह सब चीज़ें बताई गई है, ठीक है, तो यह सब चीज़ें आपको जो बताई है, यह इसमें नहीं देखेगी book में, बट मैंने आपको पढ़ाते वाक्त यह चीज़ें बताया हूँ, क्योंकि यह institute नहीं लिखके दिया, इसलिए module में नहीं थी तो मैंने भी include नहीं किय बट पढ़ाते वाक्त बताया है, क्योंकि यह आता है section number 4 में, और section 4 is in your course, ठीक है, फिर नाम यह अगर उसने decide कर लिया है, तो उसको क्या करना है, तो promoter will make an application, application करेगा हूँ, spice plus part A, इसमें ROC के पास application करेगा, for reservation of name, नाम reserve कर दिया जाएगा, for a period of 20 days, 20 दिन के लिए, ठीक है, फिर अगर 20 दिन में हमको time कम लग रहा है, तो हम फिर से उसको extend करवा सकते हैं, 1000 रुपे की fees extra पे करके 20-20 दिन करके 2 बार extend हो सकता है, जो total 60 दिन करा सकते हैं, इसके बाद अगर नाम reserve हो गया है, तो इसको सब चीज सही लगती है, तो यह second stage पे जाता है, यह पहली stage में एक और चीज करते हैं, यह मो यह और यह और यह को बनाते हैं, second stage में इन लोग filing करते हैं, filing of documents, यहां से stage 2 चालू होती है, stage 2 is incorporation stage, incorporation stage में filing of documents and information होता है, section 7 apply होता है, section 7 बताता है कौन कौन से documents और information फाइल करना पड़ता है आपको, इसका form है spice plus part B, again RBC के पास file करना है, reservation के बाद 20 दिन के अंदर, क्या क्या फाइल करते बाद, MOA, इस पर question आ सकता है, chance का में बटा सकता है, ध्यान रखना, section 7 में कौन कौन से documents और information फाइल करना पड़ता है, at the time of incorporation, इस पर question आ सकता है, so MOA, AOA, Dually signed by the subscribers, and witness, फिर, इसके बाद, declaration लगता है, declaration by the first directors of the company, and जो भी professional engaged है, तो ये professional plus first directors ये देते हैं, इन लोग बताते हैं कि all the requirements have been complied with, with, पूरे requirements पूरे कर लिए, with respect to registration, incorporation, कुछ भी घडबर नहीं हुए, ये चीज़ बताते हैं, दूसरा एक और declaration लगता है, declaration by the first directors and subscribers, कि इन लोग पिछले 5 साल में guilty नहीं पाए गए हैं, पिछले 5 साल में guilty नहीं पाए गए हैं, जो भी information document दिये हैं, ये correct है, true and correct to the best of their knowledge and belief, तो ये चीज़ बताना पड़ता है, चौथा document है, address for correspondence, address for communication, registered office के address की आवशक्ता नहीं होती, आप communication address दे दो, that will be sufficient, फिर personal details of subscribers, personal details of first directors, इनके जो pen card, आधार card, ये सब चीज़े एकदम basic documents ये लगते हैं, फिर interest and consent of directors, जो लोग directors बनने को तयार है, उनसे interest और consent ये लिखा के लिया जाता है, अगर उनका कोई interest है, कोई दूसरे organizations में तो वो बताते हैं, और उनसे consent ली जाती है, कि वो director बनने को तयार है, आपने ये सब फाइल कर दिया, तो आपका काम complete हो गया, इसके बाद फिर ROC ये सब चेक करेगा, सब चीज़ सही लगती है, तो वो issue कर देगा, एक certificate of incorporation, इसमें ROC की sign रहेगी, इसमें एक date mentioned रहेगी, इसमें एक sin number mentioned रहेगा, साथी साथ आजकल pen number वगरे BC में लिखा होता है, फिर ये जिस दिन बन गया date, इस दिन से company separate legal entity बन गई है, इसको perpetual succession वगरे प्राप्त हो चुका है, ये सब document के दूखे हम लोग online copy file करते हैं, तो इसकी physical copy maintain करना है, at registered office, जब तक के company है, तब तक के आपको ये copies maintain करके रखना है, आप इसको destroy नहीं करोगे, फिर certificate issue होने के बाद से, जैसे कि separate entity बन चुकी है, इसके बाद से वो पूरा वैसे ही काम कर सकती है, जैसा एक normal व्यक्ति कर सकता है, और section 9 अपला होता है, section 9 बोलता है, इस दिन से इसको separate entity बनती है, perpetual succession मिलता है, खुद की properties hold कर सकते हैं, तो effects of incorporation section 9 बताता है, कि वो separate व्यक्ति बन जाएगी, अगर कुछ गलत जानका ही देखें, हुमने company का निर्मान किया है, तो तीन section लगते है, 75, 7, 6, 7, 7, 75 उस पर लगता है, जिसने जूढ बो उस व्यक्ति के उपर, वो व्यक्ति liable होगा under section 447, 447 एक fraud का general section है, 76 लगता है, हर व्यक्ति पे, जो जो व्यक्ति ने ये declaration फाइल किया था, ये वाला declaration, that means इसमें CA भी फस सकता है और first directors भी, ये सब liable हो जाएंगे, 447 में, section 76 लगता है, जब company बन गई है, incorporate हो चुकी है, ये incorporate होई या नहीं होई, दोनों case में लगता है, और 77 लगता है, company पे क्या action होगी, जो ये उस व्यक्ति पे, ये बाकी लोगों पे, और ये company पे, ठीक है, company पे, आप या तो company का नाम strike of कर सकते हैं, ये कौन करेगा, ट्रिबिनल, ट्रिबिनल में, strike of the name of the company, ट्रिबिनल उसमें unlimited liability कर सकती है, उसके management से related order पास कर सकती है, including changes in MOE, AOE, ये सब भी बता सकती है, फिर wind up कर सकती है, winding up, and other orders, जो भी उसको सही लगते हैं, but before passing any these orders, ये पिछले exam में मेरे खहल से इंटर में आया था है, कि अगर गलत information देके, अगर आप company का निर्मान करते हैं, तो company पे क्या-क्या action हो सकती है, तो intermediate में पिछले बार आया, वैसे C category question है, आने के chance ना के बराबर होते हैं, बट पूछा गया है पिछले बार, ठीक है, फ तुमारे ओर पर ये action न ली जाए, ये, और दूसरा, जो transactions already enter हो चुके है, वो transactions को ध्यान में रखना है, creditors का loss नहीं होना चाहिए, कल चल कर हम wind up कर देंगे, लेकिन जिसने contract कर लिया था, उसका loss हो गया तो, इसी दे वो चीज़ भी ध्यान में रखना है, ये चीज प्रोव तो ये सब दिया है, procedure वगर है, नाम कैसा नहीं होना चीए, वो सब दिया है, फिर procedure for availability, आप electronically, spice plus part A में ये फाइल करो, MOA पढ़ेंगे अभी, फिर incorporation कैसे होता है, तो part B में section 7 के हिसाब से ये documents आपको फाइल करना है, ये फाइल करने के बाद, आपको certificate of incorporation और sin number मिलेगा, फिर ये सब आपको खुद के register office में maintain करना है, क्योंकि आपने physical copies file नहीं की थी, सिर्फ online file किया है, और बाकी penalty है, penalty 447 की है, ठीक है, फिर इसके बाद raising of capital stage ये हर company में नहीं होती है, ये सिर्फ public company में होती है, private company जो होती है, private company डिरेक्ली ये काम कर सकती है, काम चालू कर सकती है but public company ये raising of capital stage होती है, वो भी पूरा करेगी हुआ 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 इसके बारे में आपको सवाल पुछने के चांस नहीं है, क्योंकि ये आपको intermediate level पर दिखेगा, prospectus क्या होता है, capital कैसे raise होता है, तो ये सब अगले साल आपको inter में देखने को मिलेगा. और commencement of business stage ये important हो जाएगी आपके लिए, section number 10A, section 10A बताता है, कि आप business commence नहीं कर सकते, जैसे आपका company incorporate होई, इसके बाद दू चीज़े करना है आपको, company के incorporate होने के बाद 180 days के अंदर, आपको एक declaration फाइल करना पड़ता है, ये director फाइल करेगा, जिसमें वो बताएगा, कि जिन लोगों ने भी जो भी subscribers थे, इन्होंने पैसा pay कर चुका है, paid for the shares to be taken, पैसा दे चुके हैं, and साथ में अगर कोई license लेने की जरूरत थी, तो वो license हमने ले लिया है, जैसे कोई-कोई company असी होती, जिनको license required होता है, वो अगर broking का काम कर रहे हैं, तो सभी से license लगेगा, अग अगर drugs बना रहे है, drugs means दवाईया, तो उनको pharmaceutical का license लगता है, pharmacy का, तो वो सब अगर जरूरत है, तो वो लेके उसको भी file करना पड़ता है, साथी साथ इसमे CACS या CW verify करता है, sign करेगा, और दूसरी चीज, ये एक चीज हो गई, दूसरी चीज है, incorporation के बाद, 30 दिन के ये दू चीज आपको करना है, ये दू चीज करने के बाद ही, आप business comments कर सकते हैं, and borrowings ले सकते हैं, ये होने के पहले आप borrowing ले ही नहीं सकते हैं, aim ये है कि पहले आप खुद का पैसा लगाओ, उसके बाद फिर आप दूसरों से पैसा ले सकते हो, और काम चालू कर सकते हो, ये दो चीज़े हैं, ये दिहान रखना है, 180 दिन के अंदर आपको ये फाइल करना है, डिकलेरेशन, जिसमें subscribers ने पैसा दे चुका है, ये डिरेक्टर फाइल करता है, प्लस CACS, CW in practice ये इसको verify करता है, साथ में registered office का verification आपको फाइल करना है, प्रमोटर कौन है बता दिया जिसको prospectus ये annual returns में लिखा है, या जो control कर रहा है, कमपनी के affairs को, या फिर जिसके advice, directions, instructions पे board, accustomed to act है, लेकिन अगर वो सिर्फ professional capacity में advice देता है, तो फिर वो प्रमोटर नहीं कहलाता है, ठीक है, ये fraudulent registration का section 7, 7 है, ट्रिबिनल क्या क्या action ले सकता है, तो इनके उपर तो 447 है, और ट्रिबिनल एक्शन ले सकता है, कमपनी के उपर, removal of name from the registers, strike of, alteration of MOA, AOA, including management, unlimited liability, wind-up, और एक और है, other such orders as tribunal में deemed fit, ठीक है, और ये होने के पहले एक opportunity of being hurt देना चाहिए, and considered transactions entered, बट जो अभी पूरे होने के ह ये हो गया, section 8, company that अपना हो जाएगा, बस थोड़ी दिर में, complete, company that में major time लगता है, इसलिए मेरा mean name था, ये पहले कर लेते हैं, और इसमें marks जादा आते हैं, कम पढ़के जादा marks मिल जाते हैं, तो अच्छी बात है, तो अपनने ऐसी चीदों को पहले खतम करना चाहिए, जिसमें कम पढ़के आपको जादा marks score करने की opportunity है, so हमने अभी तक section 1 देख लिया, ये मैं एक बार बता देता हूँ, आपको क्या-क्या देख चुके हैं हमने, section number 1 देख चुके हमने, जिसमें वह applicability होगर है, किस-किस को लगता आई है, so companies under this act, insurance company, banking companies, ये है, section 2 definitions हैं, जो किवेट, OPC बगर हैं, ये सब देखा हमने, section number 4 अभी बचा है, section number 5 बचा है, ये देखेंगे अभी, section number 6 बचा है, section 7 अभी जो देखें हमने, incorporation of company, section 7 है, section number 8 में हम देखेंगे, incorporation of not-for-profit company, not-for-profit means, जो आप charity के लिए बना रहे हैं, वह वाली companies, section 9 ये effect of incorporation है, ये 7 के साथ म section 10 पढ़ेंगे अभी, section 10A देख चुके हैं हमने, 10A बताता है, commencement of business, आपने ये देख लिए, ये देख लिए, ये हो गया, 7 हो गया, 9 हो गया, 10A हो गया, ठीक है, बाकी 4 जो है, 4, 5 ये अभी देख लेते हैं, और 6, ये तीनों साथ में हो जाएंगे, और 8 और 10, बस दो बच साथ में doctrines, बस खतम, चलो थोड़ा speed और बढ़ाते हैं, और बढ़ाएं, अच्छा, फिर लेकिन effectiveness कम नहीं होना चीह, ये ध्यान रखना पड़ेगा, चलो ठीक है, so आपको पता है, जो लोग company बनाते हैं, इनको हम subscribers बोलते हैं, subscribers क्या गरते हैं, तो जब company का निर्मान होता है, तो दो document बनाते हैं, एक को हम प्यार से बोलते हैं, यह मोई है, यह मोई में क्या क्या लिखा होता है, name, object, पहले RO रहता है, RO, object, RO means, जिससे पानी साफ होता है, नहीं वो नहीं, फिर object, फिर liability, capital, plus subscription clause, तो ऐसे 6 clauses total होते हैं, इसका मीन नहीं होता है, होता है, यह main document of the company है, यह objects होता है, इसको speed up कर रहा हूँ, क्योंकि इस पर question नहीं आएगा, आपको question आएगे doctrine पर, so doctrine पर आएगे, section 4 और 5 पर नहीं आते, यह section 4 है, section 4 बताता है, यह main document of the company होता है, फिर यह document का use क्या है, तो it is useful for outsiders, ताकि उन लोग इससे object जानके पता कर सके हैं कि company क्या काम कर सकती, क्या नहीं कर सकती, and it is again useful for the investors, जो invest करना चाते है, उनके भी काम का होता है, फिर इसके format है table A, B, C, D, E, कोई काम के नहीं, याद रखने की ज़रत नहीं है, यह return होना चाहिए, in fact printed होना चाहिए, divided into paragraphs होना चाहिए, consecutively numbered होना चाहिए, and signed by the subscribers होना चाहि में, तो वो कारिय नहीं किया जा सकता, इसको हम बोलते है, ultra wires, ultra wires का मतलब है, यह beyond the powers है, और अगर beyond the powers है, तो it is void ab initio, इससे ना company bind हो सकती है, ना ही third party bind होती है, इसको हम समझेंगे, और साथी साथ एक और doctrine apply होती है, constructive notice, constructive notice का मतलब है, एक implied जानकारी होगी, कि जो भी वेक्त उसको पता है कि company क्या कर सकती है और क्या नहीं कर सकती, यह मान लिया जाता है, that means he has read the yamoye and yoye, यह दोनों उसने पढ़ा है, इस हम मान लेते हैं, ठीक है, so यह constructive notice की doctrine इसको deep में देखेंगे, so यह हो गया yoye, बाकी और deep में नहीं जाते है, बाकी पता है आपको name रहता है, आरो अगरे यह सब रहता है, ठीक है, यह यह, यह यह क्या लिखा रहता है, तो इसमें लिखा होता है, यह section 5 है, इसमें लिखा होता है, rules and regulations for internal management of the company, internal management के rules लिखे होता है, that means MOE में लिखा रहेगा company क्या कर सकती, क्या नहीं कर सकती, और AOE बताएगा हो कैसे कर सकते हैं, हम ब एमोरेडनम क्या बताता है, यह powers of company बताता है, company क्या कर सकती, क्या नहीं, वैसे AOE यह powers of officers of company बताता है, that means directors क्या कर सकती, क्या नहीं कर सकते, for example MOE में लिखा है कि company एक particular property खरीच सकती है, लेकिन यह property कैसे खरीच सकते हैं, क्या share owners को बुलाना पड़ेगा, या डेरेक्टर्स सकते हैं, Board of Directors खरीद सकते हैं, या फिर क्या एक ही सिर्फ MD Managing Director Sign करके खरीद सकता है, तो यह सब चीजे लिखे होगी Articles में, that means क्या कर सकते हैं, यह लिखा रहता है MOE में, और वो कैसे कर सकते हैं, Shareholders के थू कर सकते हैं, कि Board of Directors के तू, उसमें भी इनके अलग-अलग Resolution होते हैं, Ordinary Resolution यहने, 50% से ज़्यादा लोग हां बोल रहे हैं, Special Resolution यहने, 75% से ज़्यादा लोग हां होना चाहिए, 75% से ज़्यादा लोग हां होना चाहिए, 75% से ज़्यादा है, तू Special Resolution है, यह सब चीज़ें लिखी रहेगी in the Articles, आर्टिकल्स को हम एक नाम और देते हैं, इसको हम बाई-लॉज बुलते हैं, बाई-लॉज बुलते हैं, जो Rules and Regulations होते हैं, उनको हम बाई-लॉज बुलते हैं, ठीक हैं, तो यह हैं, अब इसके उपर की जो डॉक्ट्रीन से इन पे हम चर्चा करते हैं, जिसमें सबसे पहली और important doctrine है, doctrine of अल्ट्रा वायर्स, अल्ट्रा वायर्स का मतलब है, beyond the powers, beyond the powers मींस, कोई भी काम जो object के beyond है, इसको हम void ab initio बोलेंगे, that means इसमें third party भी claim नहीं कर सकती हैं और company भी claim नहीं कर सकती हैं, साथ ही साथ, यहां पर केस हुआ था वो देख लेते हैं, एक व्यक्ति होता है, क्या नाम होता है इसका, रिचे, और एक company होती है, ashbury, ashbury railway, iron and carriage company, यह रहती है, यह contract करती है कि हम तुमको loan देंगे, और रिचे इस contract के basis पे एक tender fill करता है, रिचे को क्योंकि गरीब आद में होता है, उसको Belgium में railway line बनाना होता है, तो इसलिए पहले से वो पूछ लेता है, company को तुम loan दोगे क्या, वो बोलते हैं, बूस का yamoye भी पड़ता है, यamoye में लिखा होता है कि company ये एक तो railway wagon में बना सकती है, दूसरा object में लिखा होता है to actors, mechanical engineers and general contractors, अब रिचे देखता है general contractor word है, ये loan देना general contract है, इसमें आ गया, फिर भी उसको लगता है कुछ गढ़बर ना हो, इसलिए वो इनके shareholders को बुला के, उनसे ratify करवा लेते हैं, इनसे special resolution pass करके, approval कर लेते हैं कि loan देने की contract को हम valid मानते हैं, इसके बाद रिचे को जब tender alert हो जाता है, रिचे जाता है loan लेने, तो फिर ये company मना कर देती हैं, बोलते हैं हम loan नहीं देंगे, क्योंकि ये ultra wires है, रिचे ने बोला ultra wires कैसे हैं, यहां तो लिखा है general contractor, फिर दूसरी चीज, ये approval भी मिल चुका है, तो ये ultra wires नहीं है, वो valid है, ऐसा बोलना था, लेकिन जब court में केस गया, court ने बोला कि नहीं ये ultra wires है, general contractor word क्योंकि mechanical engineering के साथ जुड़ा है, तो इसको हम इतना wide meaning नहीं देंगे कि कोई भी general contract कर सकते हैं, उसका meaning हम simply mechanical engineering से related देखेंगे, that means mechanical engineering से related general contracts वो लो कर सकते हैं, उसके beyond कोई contract नहीं कर सकते हैं, ये एक rule होता है, rule of adjusted generous, तो आप अगले साल interview rate में पढ़ो गई हैं, तो जो word, जो special word के साथ अगर general word आ रहा है, तो general word का meaning उसके पहले वाले words से निकालते हैं, so mechanical engineering से related general contracts हम देखते हैं, साथे साथ special resolution पास किया था, लेकिन court नहीं बुला कि एक act which is ultra-wires, कि never be made intra-wires, ये valid नहीं हो सकता है, वाइड ही रहेगा, तो ये चीज़ बताई गई थी, so तीसरी एक और चीज़ है, यहाँ पर doctrine of constructive notice भी लगता है, doctrine of constructive notice क्या बोलता है, constructive means implied, notice येने जानकरी, येने हम मान लेते हैं, Richie ने MOA पढ़ा, अगर नहीं भी पढ़ा होगा, तो भी मान लेंगे पढ़ा, और सिर्फ पढ़ा ही नहीं, he has understood them, in their true perspective, उसने सही तरह से समझा भी, वो कल्चल कर अगर बुलेगा कि नहीं नहीं, मैंने तो general contractor येने ऐसा समझा था, तो उसकी नहीं सुनी जाएगे, हम मान लेंगे, ये वाली doctrine भी लग रही है साथ में, और इसलिए Richie ये नहीं बूल सकता कि मेरे रिसाब से ये मिनिंग था, जो true perspective में मिनिंग है, वो हम मान लेते हैं, ठीक है, तो ये है doctrine of constructive notice, ये दोनों ही doctrine वैसे देखे तो company को protect कर रही है, protects the company, एक act जो ultra-wire से इसको आप intra-wire से नहीं कर सकते हैं, वैलिडेट नहीं कर सकते हैं, अगर ये ultra-wire सी object है, ultra-wire स्थी यह मूई यह है तो आप इसको ठीक नहीं कर सकते हैं, हाँ, अगर AOA के beyond होगा, बट within MOA होगा, तो फिर आप इसको ठीक कर सकते हो, तो ये भी हमने पढ़ा था, कि एक act ratify किया जा सकता है, if it is within the powers of company, but done irregularly, या beyond the powers of directors, या beyond the AOA, तो वो सब ठीक किया जा सकता है, बट अगर MOA में ही नहीं है, तो आप इसको कुछ नहीं कर सकते हैं, AOA में नहीं होगा, तो AOA ठीक कर लो, alter कर लो, वो सब कर सकते हो, बट MOA के beyond है, तो कुछ नहीं कर सकते हैं, ठीक हैं, फिर इसके साथ दूसरी जो doctrine लगती है, doctrine of indoor management, doctrine of indoor management बोलती है, कि internal जो दिक्कते होती है, वो कमपनी की problem होती है, कमपनी है, बच नहीं सकती है, बोलके कि हमने internal कोई procedure फॉलो नहीं किया, इसको हम एक नाम और देते हैं, Turquence Rule, सो क्योंकि Royal British Bank versus Turquence के case में, पहली बार doctrine established होई थी, इसमें क्या होँआता है, कमपनी होती है, इसने Turquence को एक bond लिखके दिया होता है, इससे loan लिया होता है, और इसको एक bond लिखके देते हैं, ये bond में बराबर sign होती है, directors की, company secretary की common seal लगी होती है, सब चीज होती है, Turquence bond रख लेता है, और यहाँ पर इसके MOA को भी पढ़ता है, बट EOE में लिखा होता है, कि अगर आप बॉरो कर रहे हैं, तो आपको special resolution पास करना चाहिए, ये लिखा होता है, plus sign होना चाहिए, of directors, company secretary और common seal लगी होना चाहिए, Turquence क्या करता है, Turquence देखता है, प्रॉपर इसमें sign है, सब हैं और वो bond को accept कर लेता है, कल चलकर company बोलती है, ये bond invalid है, क्यों क्योंकि हमने special resolution पास किया ही नहीं, Turquence बोलता है special resolution पास किया या नहीं किया, ये तुमारे internal problem है, इससे मेरा कोई लेना देना नहीं, तुम अगर ये internal procedure पूरी नहीं करते, तो on this basis you cannot avoid the contract, और court ने भी बुला कि yes, Turquence क्योंकि एक outsider है, और outsider is not bound to know the internal regularity of the proceedings, नाहीं उसको ये अभिकार होता है, वो इसको चेक करें, नाहीं उसकी ये जिम्मेदारी होती है, तो Turquence is not bound to know the internal regularity, ये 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 इंटर्न रेगिलरिटी, तो इसमें Turquence को protect किया जाएगा, company को नहीं, तो ये जो दूसरी डॉक्ट्रिन है, ये प्रटेक्ट करती है outsider को, तो ये एक प्रकार से exception to the doctrine of constructive notice हो गया, ठीक है, तो ये एक रूल पढ़े थे आपने, कोई doubt यहां तक के, और आखरी बहुत important चीज़ें, ये doctrine तीनों याद रखना, इनपे question आशकते हैं, exceptions, exceptions to the doctrine of indoor management, indoor management की doctrine का जो exceptions है वो देखना है, से exceptions में पहला exception है, कौन सा है, knowledge of irregularity, जब हमको पता है, कि irregular है, actual और constructive knowledge of irregularity, जब हमको पहले से पता है, कि यहां गड़बड है, तो फिर हम assume नहीं कर सकते हैं, हमको protect क्यों कर रहे हैं, क्योंकि हमने मान लिया, कि आपने ये तो किया होगा, बट जब मुझे पता ही जए ये नहीं किया, तो मैं यहां पे claim नहीं कर सकता, तो इसमें patent versus, Harvard versus patent ivory manufacturing company का case था, तो Harvard और patent ivory manufacturing company, तो यह हमने देखे थे, तो यह case आपको ध्यान रखने, इसमें क्या होगा था, एक company होती है, company के director होते हैं, Harvard, इन्होंने company को 3500 पाउंड लेंड किया होता है, proper bond ले लेते हैं यह भी, bond में sign मगरे होती है सब होता है, इसके भी M.O.E. में लिखा होता है कि power to borrow है, इसके ये O.E. में लिखा होता है, कि bond देने के पहले, अगर 1000 पाउंड के ऊपर bond है, तो फिर आपको special resolution की requirement है, यहाँ पे लेकिन without passing special resolution, इन्होंने bond ले लिया, bond दे दिया और पैसा ले लिया, अब Harvard बोलता है कि ये तुमने special resolution पास किया या नहीं किया है, तो internal problem है, इससे मेरा क्या लेना देना, लेकिन Harvard जो था एक खुड director of the company था, तो court ने बुला कि जब आप खुड director हो, तो आप ये नहीं बूल सकते कि मुझे लगा आपने pass कर लिया होगा, आप तो खुदी director हो, तो आपको पता होना चाहिए ये चीज, कि company ने ये कारिया नहीं किया है, और अगर आपने ये न देखते हुए ये कारिया कर लिया, आपने contract कर लिया, तो आपका ये contract void है, तो आपको protect नहीं किया जाएगा, बट फिर भी क्योंकि 1000 pound तक के कोई भी resolution के requirement नहीं थी, तो 1000 के लिए bond valid है, और 2500 के लिए ये वाइड है, ठीक है, तो ये चीज़ बताई गए थी, knowledge of irregularity का, ठीक है, तो यहाँ पर protection नहीं मिलेगा, तो ये किसको अगेन protect करेगा, company को, protects the company, ये कहीं लिखा नहीं है, बट ये चीज़ ध्यान में रखोगे तो easily समझ में आता है, second, suspicion, ये निगलीजिन्स, negligence का case है, आनंद बिहारी लाल वर्सिस दिंशा, इसमें हमने देखा था, आनंद बिहारी लाल वर्सिस दिंशा में, लाल नहीं, लाल, इसमें हमने देखा था, एक company होती है, company का accountant होता है, मुनीम जी, accountant, कुछ, properties transfer कर लेता है, आनंद बिहारी की नाम से, इसके बाद फिर कुछ टाइम बाद ये पॉसेशन करने आता है कंपनी के पास कंपनी बोलती है हमने तो कभी ऐसा कॉंट्रेक्ट किया ही नहीं आनन बाब बाबु बोलते हैं तो तुम्हारी इंटनल Together क्योंकि आकाउंट्ट तुम्हारे इंटनल वखती है तो तुमको पता होना चाहिए था उसने गड़वड किया है तो हूर्ट ने बुला नहीं यहां तुमारी गलती है तुमको पता होना चाहिए तो इसको प्रोटेक्शन मिलता है कंपनी को और यह पॉंट्रेक्ट वॉइड माना गया और थर्ड है फॉर्जरी इसमें एक कंपनी होती है और एक रूबेन होता है रूबेन शेयर्स ख़ीता है शेयर सर्टिफिकेट उसको दीए जाते हैं उसमें डिरेक्टर्स की साइन इगे और कॉमेंड सेखरेती हैं और लगिये ओती है फिर रुबेन इसको पैसा पे कर देता है और शेर्स लेके चला जाता है MOA में लिखा होता है कि हाँ पावर तो रहते ही है AOA में लिखा होता है कि यह जो certificate है यह sign करना चाहिए बाइ डिरेक्टर वें डिरेक्टर टू common seal होना चाहिए और company secretary के sign होना चाहिए चारों चीज थी Ruben ने ही ले लिया बाद में पता लगता है कि यहाँ पे CS ने forgery किया है forgery means यह जो दोनों sign थी यह उसने खुद ने कर लिया खुद के sign किया and seal भी बिना permission के उसने लगा लिया जब इसने claim किया किये तो तुमारी internal problem है तो court ने बुला कि यह rule जो है forgery में नहीं लगता तो आपका doctrine of indoor management वाला rule यह नहीं लगेगा in case of forgery forgery confess no title क्योंकि यह consent ही नहीं बनती company जो shares देना ही नहीं चाहती थी वो shares कभी दिये ही नहीं ऐसा माना जाता है तो forgery इतनी deep जाती है कि उससे consent ही नहीं बनती और अगर consent नहीं बनेगी तो कोई contract नहीं बनता और इसलिए even अगर यह innocent भी है तो भी इसको कोई benefit प्राप्त नहीं होगा कल जलकर अगर CS पकड़ में आता है तो उससे जरूर वो recovery कर सकता है नहीं तो फिर इसका loss हो जाएगा है तो यह contract भी void है ठीक है तो यह 3 cases थे forgery confess no title even to a bona fide purchaser हाँ यहाँ भी accountant से claim कर सकते हैं ठीक है फिर अब जो बच्ची होई चीज़ें वो देख लिए थे session 8 6 क्या है 6 छोड़ दी हमने 6 में कुछ नहीं बोला है 6 में स्रीप इतना बोला है कि यह मुए इस सुपीलियर देन यह होई है and act is superior देन यह मुए तो बस इतना बता है उसमें so act सबसे उपर है उसके बाद यह मुए उसके बाद यह होई यहन्ने अगर कल चलकर जगड़ा होगा मुए और यह में तो मुए जीत जाएगा और एक्ट और मुए में तो एक्ट जीते गा तो आप फिर मुए को फॉलर नहीं करोगे ठीक है फिर section 8 पढ़ लेते है section 8 company के बारे में so यह सब पढ़ लिए अपने यह मुए यह हो गया यह सब मैं रीड करके नहीं बताया आप यह देख लोगे एक बार क्योंकि कोई मतलब नहीं हो रीड करने में उस पर question नहीं आएगा लेकिन अगर beyond the objects of MOE था तो फिर उसको ratify नहीं किया जा सकता उसको ठीक वगड़े भी नहीं किया जा सकता फिर articles of association यह भी बताया मैंने इसके भी formats है कोई खास काम के नहीं हाँ entrenchment का एक point चुटा है यह बता देता हूं मैं constructive notice बता दिया indoor management बता दिया और उसके exceptions बता दिया बस खतब shares की थोड़ी बहुत चर्चब अची है वो देखते हैं entrenchment provisions क्या बोलते हैं तो entrenchment का मतलब है to save कभी कभी आप articles में ऐसा कुछ लिख सकते हैं जिससे आप share holders को बचाना चाहते हैं तो आप कोई भी इसका point समझो आप point number 14 नहीं बदलना चाहते इतने आसानी से तो आपने लिख दिया कि point 14 को change करना है तो आपको 90% लोगों की सहमती लगेगी यह entrenchment कहलाएगा या आपने लिख दिया 100% लोगों की सहमती कोई भी 75% से जाधा 80% लोगों की सहमती तो यह सब ent entrenchment है आप कोई भी point को entrench कर सकते हो आपको लग रहा है point number 18 entrench करना है तो आप उसके लिए कर दो अगर आप entrenchment provision रखते हैं तो आपको यह inform करना पड़ेगा to the register कि हमारे articles entrenched है अगर entrenchment provision entrenchment का simply मतलब है जो तानून बताता है उससे भी ज्यादा strict अगर आप rules follow करनी बोल रह तो उसको हम बोलते हैं entrenchment यह minority shareholders को protect करने के लिए बनाया गया है तो अपने अगर entrenchment provision रखा है तो यह आप either at the time of formation रख सकते हैं या फिर आप बाद में amendment के द्वारा alteration के द्वारा भी रख सकते हैं शुरू में रखोगे तो कोई दिक्कत नहीं है बाद में रखोगे तो अ 100% consent के बाद entrenchment कर सकती है कोई भी case में आप शुरू में करो या बाद में करो you will have to inform the ROC ROC को inform करो कि हमने articles को entrench किया है ठीक है so entrenchment यह वैसे तो बहुत deep में आपको बता है बट उपर उपर एक बार मैंने आपको बता दिया फिर difference बगर एक बार देख लो गया entrenchment हो गया so section 8 8 बचता है 10 बचता है और बस 8 10 बचता है और शेल्स के बारे में थोड़ी बहुत चर्चा so 8 क्या है यह बता जेता हूं बहुत deep में नहीं जाएंगे 8 में भी 8 का सिर्फ उपर उपर बताता हूं में जो main points है subsection 1 बोलता है 8 1 कि अगर कोई भी association या कोई person यह चाहता है कि उसक कंपनी रेजिस्टर्ड हो not for profit so not for profit के लिए उसको central government के पास application करना है apply करना है उसको permission के लिए license के लिए license के लिए apply करेगा central government के पास इसको और भी नाम देते है not for profit company भी बोलते है ध्यान रखना question आ सकता है license companies भी बोलते है इसको license मिलता है फिर यह गाड़ी चलाती है नहीं ग license companies भी बोलते है इसको without the word private या private limited या limited तो private limited और limited दोनों वर्ड लिखने के इसको जरुबरत नहीं होती ठीक है तो अगर limited होगी private limited होगी तो भी यह नाम के सामने foundation, federation ऐसे टाइप के words यूज़ करते हैं ठीक है so license companies, not for profit या charitable companies ये सब एक ही चीज़ है तो आपको अलग-अलग नाम से पूछा जा सकता है so central government अगर ये पूरी चीज़ देखेगी सब चीज़ सही है क्या के चीज़ें तो तीन condition इसकी पहली condition है कि यह दिया है मैं फिर से नहीं बताता so limited, private, limited word लिखने की ज़रुवत नहीं, condition बताई हुई है, promotion of commerce, art, science, sports, education, research, social welfare, religion वगरे वगरे not for profit होना चीज़, ये पहली condition है, objects, दूसरी condition है, अगर profit हुआ भी तो उसको फिर से object के लिए यूज़ करो and तीसरी condition है, third, prohibits the payment of dividend to its members ध्यान रखो, condition पर question आएगा, बाकी section 8 पर नहीं आएगा, बट कोई conditions पूच सकते हैं आपको फिर registration हो गया, तो normal company बन जाती है वो, उसको भी वैसी limited liability उगरे सब मिलने लगेगी इसको अगर कल चलकर change करना है तो आप change कर सकते हैं और limited, private, limited word use कर सकते हैं बाद में और existing company अगर convert होना चाहे तो वो भी इसमें cover हो सकती हैं अगर section 8 company contravene करती है conditions of section 8 या फिर जिसके तहद license दिया गया था या फिर वो affairs को fraudulently use करती है fraudulently conduct करती है, आप violative use करती है तो central government direct कर सकती है इस company को convert करने के लिए और हर व्यक्ति को 447 के लिए liable ठहराया जाएगा फिर limited, private, limited word जोड़ा जाएगा अगर बड़ा default है तो एक अगर छोटा मोटा default है तो simple इसको convert कर दो और convert करके उसको normal company बना के चलने दो लेकिन अगर बड़ा default है तो company को wind up भी किया जा सकता है पूरा बंद किया जा सकता है और फिर इसके बाद पूरे इसकी assets बेचके liabilities pay off करेंगे and अगर कुछ बच जाते हैं assets बच जाते हैं तो it will be paid to transfer to another company registered under section 8 and having similar object और अगर पैसा बच जाता है तो यह change हो गया है यह गलत लिखा है हो अगर पैसा बचता है सब बेच बाच के कुछ पैसा बचा है तो इसको आपको जमा करना है insolvency and bankruptcy code के fund में तो IBC करके कानून है insolvency and bankruptcy code तो उतके fund में जमा करना है पहले यह था rehabilitation and insolvency अब यह change हो गया और कानून बदल के दूसरा fund आया है तो आपके book में प्रपर लिखा है यहाँ पी सरिफ रहे गया आमेंट करना फिर दूसरी चीज़ तो तीन impact हो सकते हैं अगर गलत हुआ contravention हुआ तो एक तो नॉर्मल उसको convert कर दो और नॉर्मल कमपनी करके चलने दो दूसरा wind up कर दो और तीसरा amalgamate कर दो amalgamate भी होगी तो with another sectionate company having similar object और फिर इसके जो भी rules है वो central government बताएगी constitution, properties, powers, rights, interests, authorities, privileges, liabilities, duties, obligations सब central government prescribe करेगी central government ने यह power delegate कर दिया है central government को license देने का power था यह ROC के पास delegate कर दिया है book में पूरा दिया है यहाँ नहीं लिखा है फिर contravention होता है तो यहाँ पर power delegate कर दिया है regional directors के पास ठीक है so license revoke करने का power regional director के पास है अब यह सब कौन है यह आपको पता है यह समय मानके चलूँगा अब उसमें deep में नहीं जाएंगे जब class regular किये तब मैंने पूरा deep में आपको बता हूँ regional director कौन है ROC कौन है central government कौन है central government means नरींद्र मोधी नहीं वो नहीं है यहाँ M.C.A. Minister of corporate affairs चलो बस खतम complete लो खतम बराबर schedule के हिसाब से चल रहा है पर मेरे schedule के हिसाब से मैंने जो सोचा था कि यह time तो कि यह complete हो जाना चीए चल रहा है विसा share and share capital हाँ एक और चीज़ अपन इसमें LLP को पूरा revise नहीं करते है वन्डे रिविजन में मैं बताना भूली कि आपको शुरुवात में वो कभी भी नहीं करते है अपन क्योंकि time benefit analysis अगर करो तो उसमें उतना time देखे उसमें benefit कम मिलता है तो सिर्फ जितना important है वो मैं बताऊंगा पूरा revision नहीं किया जा सकता तो उसके लिए पूरे वाले वीडियो से मेरे अगर आप चाहो तो उससे आप देख सकते हो YouTube पे है वो available यूट्यूब को आप like करें subscribe करें comment करें share करें तो यह यहां पे भी है यह आज तो live streaming apps के YouTube चैनल पर चल रही है बाकी मेरे इस पे आपको पूरे वीडियो मिल जाएंगे चैनल का नाम हुई है यह शशांग शर्मा आपको उसमें मिल जाएगा तो उसमें आपको पूरे वीडियो मिल जाएंगे और डीप में जैसे यहां पे अपन थोड़ा speed up करके कर रहे है वहां बहुत डीप में मिल जाएंगे आपको यह पूरे comprehensive है बट वो revision के लिए बहुत क है कि जैसे ही यमो ये और ये और ये बन जाते हैं तो ये contract बन जाते हैं that means इसमें जो भी लिखा है इससे company और उसके members ये लोग bind हो जाते हैं तो इनके बीच contract बन गया as if they have personally physically signed these documents तो ये contract मान लिया जाता है that means इसमें जो भी लिखा है जैसे इसमें लिखा है कि company ये जो पैसा यूज करेगी company जो भी पैसा आएगा वो पैसा यूज करेगी particular object के लिए like समझो उन लोग electronic goods की trading के लिए पैसा ले रहा है तो वो कल चल कर कोई और चीज में invest नहीं कर सकते हैं वो property में invest करेंगे तो members उनको रोक सकते हैं क्योंकि contract बन गया है वैसे ही अगर members कुछ काम पूड़ा नहीं कर रहे है call मांगे गए call नहीं पे कर रहे है तो company उनके उपर action ले सकती है क्योंकि contract बन गया है तो जो भी चीज लिखी है MOAOA में that becomes the contract between the company and the members so members are bound to company, company is bound to members, members are bound to other members but not directly, directly binding power नहीं है क्योंकि doctrine of privity उनको एक दूसरे पर action लेने से रोकती है लेकिन वो indirectly bind कर सकते हैं अगर समझो मुझे पता लगा कि गुपता जी कुछ गरबड कर रहे हैं जो कि MOAOA की खिलाफ जा रहा है तो मैं तो उनके action नहीं ले सकता but मैं company के पास चुगली करूँगा और company फिर action ले सकती है तो indirectly मैं bind कर वा सकता हूँ so company is bound to members, members are bound to company, members are bound intensive but not directly, indirectly, so उन लोग directly bind नहीं होती, they are not bound directly, ठीक है and company और members are not bound to outsiders, outsiders के साथ कोई contract नहीं होता फिर shares, share and share capital, share की definition कोई काम की नहीं, share means the share in the share capital of the company and includes stock so कोई काम की नहीं, share in the company is a movable property, यह चल संपत्ती होती है, यह transferable होगी as provided in the articles so articles में लिखा होता है कि कैसे transferable है, so articles of association में अगर दिया होगा freely transferable है, तो freely, जैसे public company की के case में अगर restricted लिखा होगा तो restricted रहेगी जैसे private company की केस में, share का मतलब सिर्फ पैसा नहीं होता, भली हमको देखने में लगता है पैसा है but share is a bundle of rights and obligation, तो इसमें बहुत सारे अधिकार और जिम्मेदारियां जुड़े होते हैं, ठीक है, फिर, kinds of share capital, so as per section number 43, section 43 classify करता है share capital into, हाँ यह आखरी है न इसलिए, so यह classify करता है share capital को as equity and preference, यह पता है आपको, equity का क्या मतलब है, जो preference नहीं है, और preference का क्या मतलब है, नहीं, जिसमें preference मिल रहा है, दू चीज़ का preference, पहला dividend का, दूसरा, repayment of capital at the time of winding up, dividend के साथ कभी-कभी होता है और उनको हम extra dividend भी देने है, जो ऐसे नहीं मिलना था, अबर equity के साथ extra दे रहे है, तो भी वो preference का लाएंगे, और extra अगर repayment मिल रहे है, तो भी हम उसको preference की बोलेंगे, अगर उनको पहले मिल रहा है तो, ठीक है, फिर preference बहुत type के होते हैं, आपको यहाँ types नहीं है, इंटर म non-convertible, secured, unsecured, so यह भी रहते हैं, so यह सब देखेंगे अपन, plain vanilla debentures होते हैं, वो क्या होता है, वो सब देखेंगे, bond ceiling होते हैं, index होते हैं, so preference shares, debentures सब में, दोनों में similar प्रकार आपको देखने को मिलेंगे, आगले साल बताऊंगा मैं, इसमें अभी फिलाल छोड़ देते हैं पने इनको, फिर preference जो है, sorry, equity जो है, equity दो प्रकार क्यों होते हैं, एक, normal rights, जिसमें normally आपको rights मिलेंगे, और दूसरे, differential rights, differential rights can be related to dividend, related to, सम्झो, रीपेमिन नहीं, dividend, voting बोल सकते हो, voting and others, so, ये rights, dividend से related भी हो सकते हैं, जैसे बाकी लोगों को हम 10 रुपे dividend दे रहे हैं, इनको हम 11 रुपे देते हैं, ये भी हो सकता है, ये voting से related हो सकते हैं, जैसे best example, Tata Motors का है, Tata Motors एक बहुत ही अच्छी कमपनी, जब मैंने आपको परहते बक्तिस का उधारन दिया होंगा, हा 500 क्रॉस हो चुका है, Tata Motors, जब मैं पढ़ाते बता रहा था, उस तेम 200 की रेंड में चल रहा था, अभी 500 क्रॉस हो चुका है, और DVR अगर लिये होंगे, तो मैंने बोला था, DVR अभी लेना है, तो ले सकते, बट अभी dividend expect मत करना, उस पर dividend जादा मिलता है, बट जब तक loss मे तो dividend नहीं पे करेगी, बट आप ले के रख सकते हैं, यह बुला था, और Tata आगे market leader बनने आला, यह भी बुला था, और वो दिखी राय है, अभी double हो चुका है, जब मैंने पढ़ाया था, वहां से अभी तक double हो चुका है, double से भी जादा, तो जिनोंने लिये होंगे, उनको सला ज़रू ले ले, ठीक है, हाँ, तो ऐसा है, से डिफेरेंशल राइट्स में, Tata Motors का बेस्ट एक्जाम्पल है, जो बहुत अच्छे शेर्स हैं, इसके दो शेर्स, एक नॉर्मल शेर्स होते हैं, नॉर्मल शेर्स में आपको एक शेर पे एक वोट मिलता है, और इस पे क्योंकि आपको वोटिंग कम की जाए है, तो इस पे 105 रुपे डिविडेंट मिलेगा, डिविडेंट थोड़ा जादा दिया जाता है, ठीक है, बैट फिर भी क्योंकि ये डिविडेंट आने के अब चांस बढ़ गया, तो गैक कम होगी अभी, तो अभी ये मेरे खेल से 300 र डिविडेंट नहीं होगा, ये 500 होगा, नॉर्मल शेर, ये 300, 300, याने 280 से 300 के बीच में मिल जाएगा आपको, मेरे को एक्जेक नहीं बता है, मैं क्योंकि नॉर्मल शेर्स ट्रैक करता हूँ, डिविडेंट नहीं, हाँ 320 है गोलते है, ठीक है, तो ये डिसकाउंट के मिल ज इसा लगा रहा हूँ, मैंने समझो 500 रुपे लगाया, बट मुझे डिविडेंट मिल रहा है, समझो 10 रुपे, आप समझो यहाँ पे 300 रुपे लगा रहे हैं, आपको मिलेगा 10 रुपया 50 पैसे, तो रिटर्न भी जादा है, तो ऐसा पूर आता है, उस हिसाब से, ठीक है, तो ऐसा है, चलो खेर, तो यह DVR शेर्स होते हैं, रियल लाइफ में, टाटा मोंटर्स के बेस्ट हैं, बाकी जायन इरिगेशन वगरे भी है, और फ्यूचर रिटेल ग्रूप है, जो डूप चुका है, तो उसके मत खरीद लेना, तो फ्यूचर ग्रूप है, उसके मत धिविडirement का और वाइड़िंग अप का, इनको हो सकता है, आगे चलके, अचिके अटिशनल धिविडेंट और वाइडिंग अप पे अडिशनल पैसा भी मिल रहा है, बट फिर भी वो प्रिफरेंजी कहलाएंगे, क्योंके उनको पहले पैसा मिलता है, तो इनको हम एक नाम देते हैं participating, participating preferences हैं, ठीक है दो जैसा मैंने बता है इसके और प्रकार होते है, participating, non-participating ये भी होते हैं, फिर classification of capital, nominal capital, इसी को हम registered capital भी बोलते हैं, या इसी को हम authorized capital भी बोलते हैं, ये लिखा होता है आपको, ये मोई में, ये मोई में जो capital को आज होता है, उसमें जो capital होता है, व maximum amount of capital है जतना आप raise कर सकते हैं, जैसे कि समझो आपने अपना capital रखा एक लाक रुपए और 100 shares, that means आपका एक कडोड का total capital हो गया, तो एक करोड रुपए आपने capital रखे, maximum आप एक करोड रुपए raise कर सकते हो, अभी आपको इतने capital की जरुरत नहीं थी, तो आपने at present issue किया, मान आपने total 10,00,00 का issue किया, फिर इसमें से हर कोई खरीदेगा जरुरी नहीं, मान लोग खरीदे सरिफ 9,000 लोगों ने, तो 9,000 लोगों ने 100 रुपए के shares खरीदे, that means 9,00,00 का आपका subscribed capital है, एक लाक unsubscribed रहे गया, ठीक है आप चाहो तो इसको बाद में cancel कर सकते हो, वो कैसे होत हमने सिर्फ अभी 50 रुपे मंगाया, तो यह हो गया आपका called up capital, तो कितना हो गया, 4,50,000, इसमें से फिर paid up, सब लोग पैसा देंगे, ऐसा जरूरी भी नहीं, मान लोग 10 लोगों ने पैसा नहीं दिया, तो 8,990 लोगों ने पैसा दे दिया, अब वो जितना भी आ रहा है, और 10 लोगों ने नहीं दिया, याने 5,500 रुपे नहीं मिले, 5,000 कर ले तो 100 लोगों ने नहीं दिया, easy हो जाएगा ना calculation, काई को maths बीच में लाना, तो जो अपने हाथ में है, तो अपने वो कम कर देना चाहिए, maths का impact, कुछ लोग जो बढ़ दसी, maths लेते हैं, ठीक है, लेन वो paid up capital है, और जो जिन लोगों ने pay नहीं किया, इसको हम बोलते है, calls in arriers, एक रूल और है, section 60, पूछने के चान सुना के बराबर है, बट आपके course में है, section 60 बोलता है, जहां जहां आप authorized capital लिखते हैं, वहां वहां आपको subscribe capital और called up capital, in fact paid up capital लिखना पढ़ता है, कि कितना capital ले चुके हो आपने, so यह आपको लिखना पढ़ता है, ठीक है, तो जहां जहां आप बता रहे हो कि हमारा subscribe capital एक करोड है, तो हम बताना पढ़ेगा, लेकिन अभी सिर्व 9 लाखी issued capital है, subscribe capital है, ठीक है, तो ऐसा है, so यहां पर आपका company law complete होता है, कुछ छूटा तो नहीं, को Telegram link आप follow कर सकते हैं, join कर सकते हैं, हां, चलो, एक break लेते हैं, 30 मिनिट का, ठीक है, वैसे 30 मिनिट, फिर दो बज़े जो break होगा, वो अपन छोटा है, हां यह YouTube channel, हां तो वो 45 मिनिट का लेंगे, 30 मिनिट का ले लेंगे, एक घंटे का देते क्या, नहीं मिलता न, 30 मिनिट से ले लेंगे, 30 मिनिट, अभी उतना बड़ा break देने वाला नहीं था मैं, बट कुछ लोग पहले lunch कर लेते हैं, ऐसे भी लोग होगे, जैसे मैं खुद, हां मैं खुद हो मैं 10 बज़े कर लेता हू breakfast नहीं करते हैं, पर डिरेक्ट लेंच हो जाता है, 10 बज़े, so मेरा time हो गया है, तो मैं अभी lunch कर लोगा, तो इसलिए आदे विन्टा तो लगे गई, मैं दिफिल तुने खाना खाता न, चलो ठीक है, so इसके बाद sale of goods act पे आते हैं, और partnership act पे आते हैं, आपका major portion फिर cover हो फिर contract act और थोड़ा बहुत LLP का जो छोटा मोटा बात बात बताना है, वो करेंगे और खतम, so conclude करते हैं, एक अल्प गिराम लेते हैं, और फिर मिलेंगे sale of goods act के साथ, चलो धन्यवाद, So good morning friends, good afternoon, हम लोग sale of goods act के बारे में आप चर्चा करेंगे, sale of goods act ये जैसा कि आपको पता है, 6 units में divided हैं, आपकी course के लिए, सबसे पहला unit जो है, formation of contract of sale, formation of contract of sale का मतलब है कि contract of sale बनता कैसे है, इसके उपर हमको चर्चा करना है, So contract of sale form होता है, वही offer and acceptance के दवार, जैसा कि आपको पता है, कोई भी contract बनने के लिए offer acceptance चाहिए, वैसी contract of sale के लिए भी चाहिए, जैसे कि, एक normal contract होता है, उसी प्रकार से contract of sale होता है, जिसमें एक व्यक्ति होगा, जो दूसरे को पूछेगा, A ने B को पूछा, क्या तुम मेरे कार खरीद होगे एक लाक रुपे में, और B ने बुला हाँ, So यहाँ पे यह contract है, और यह contract of sale भी है, क्योंकि यहाँ पे goods है, goods यह movable property होती है, एक price है, एक seller है, एक buyer है, और इसमें एक important चीज़ हो रही है, transfer of ownership, यहाँ प्रापरटी, Transfer of property का ही मतलब होता है, ownership, ownership transfer हो रही है, ownership transfer दो प्रकास से हो सकती है, अगर यह immediate transfer हो रही है, तो यह होगा, sale, और आगे चरके transfer हो रही है, तो इसको हम बोलेंगे, agreement to sell, इससे कोई फरक नहीं पढ़ता, goods की delivery दिये थे या नहीं दिये थे, प्राइस पे हुआ था या नहीं हुआ था, ownership transfer होना एक अलब चीज़ है, तो तीन चीज़े हमको समझना होता है, goods क्या है, price क्या है, and ownership कैसे क्या transfer हो रही है, जब goods होंगे, movable goods होंगे, तभी हम contract of sale में इसको cover करते है, अगर यह immowable property है, तो यह sale of goods act में cover नहीं होता, उसका एक अलब कानून है, transfer of property act, फिर price जो है हमेशा money रहेगा, money consideration, और ownership transfer होना, यह अगर immediate हो रही है, तो sale बोलेंगे हम, यह immediate है, और यह अगर आगे हो रही है, या तो future में, या कुछ condition के fulfill होने पे, तो इसको हम agreement to sell बोलेंगे, यहन्य हम ऐसा बोल सकते हैं कि sale में owner कौन होता है, तो buyer is the owner, buyer owner हो चुका होता है, जबकि agreement to sell में seller continues to be the owner, और ownership का खेल है पूरा, तो यहां तीनी चीज़ है, movable goods, price money and property transfer होना, इसके उपर है पन चर्चा करेंगे, तो contract of sale को define किया है, contract of sale is a contract whereby the seller transfers और agrees to transfer the property in goods to the buyer for a price, that means यहां transfer या agreement to transfer ownership in goods होगा for a price, फिर जैसा मैंने बता है, यह भी एक party के द्वारा offer आएगा, दूसरे party के द्वारा acceptance होगा और contract of sale बनेगा, sale तब बोलते हैं जो ownership transfer हो चुकी है, तो हम बोलेंगे sale, और agreement to sale, जिसमें future में या फिर कोई condition के पूरे होने पे हम contract को, ownership को transfer करेंगे, तो उसको हम बोलते है agreement to sale, जैसे मैं बोलता हूँ कि मैं goods आपको एक मेने बाद बेचूँगा, यह agreement to sale है, I have agreed to sale, जैसे मैंने बोला एक मेने बाद मैं आपको चीज बेचूँगा, एक मेने बाद date आगई, मैंने आपको चीज बेच दिया, तब जाके यह sale में convert हो जाएगा, फिर formalities of contract of sale, contract of sale भी offer acceptance में बनेगा, और इसमें भी delivery of goods भी होना चाहिए, और payment of price भी होना चाहिए, यह हो सकता है, तुरंत हो, simultaneous हो, installment में हो, या future में हो, goods की delivery भी और payment of price भी, बड़ यह होना ज़रूर चाहिए, फिर goods क्या है इसके उपर चर्चा रखते हैं, अपन अब वो पूरे differences नहीं देखते हैं कि sale agreement to sale में, insolvency में क्या impact पढ़ता होगा है, वो सब पर deep में नहीं जाते हैं, वो आपको पता है अभी and higher purchase क्या है, contract for work and labor क्या है, तो वो सब पर deep में आप अपन नहीं जाएंगे, ठीक हैं, so अपन में जो goods का contractor उससे related चर्चा करेंगे, क्योंकि revision करने हैं अपन, तो selective चीज़े रहेगी, कुछ-कुछ चोटी-मूटी चीज़े, जो बहुत जादा माइने नहीं रखते हैं, उसको पन skip कर देंगे, गुड्स एक important definition है, इस साल भी काम आएगी, अगले साल भी काम आएगी, आपको exam में पूछे ना पूछे, बट रियल लाइफ में बहुत काम आने वाले definition है, गुड्स means every kind of movable property, हर प्रकार की चल संपत्ती, other than actionable claim in money, actionable claim means debt, उधारी, जिसको आपको recover करने का अधिकार है, इसलिए हम उसको बोलते है, actionable, action लेके हम recover कर सकते है, actionable claim, सो यह एक प्रकार के debt होते हैं, and money, money और actionable claim यह goods नहीं है, other than actionable claim in money, and includes, और क्या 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 गूट्स है, stock and shares, सो stock होगए, shares होगए, यह goods में cover होते है, फिर growing crops, grass, things attached to a forming part of land, which are agreed to be severed before sale, और under a contract of sale, so, ऐसी चीज़ें जो जमीन से जुड़ी तो हैं, बट जिसको मैं अलग करके बेचना चाहता हूं, वो चीज़ें goods में cover होगी, जो जमीन के साथ बेचना चाहता हूं, वो goods नहीं है, जैसे जमीन से जुड़ी यह building है, जमीन हैं, उसमें खेत में crops लगे हुए हैं, तो अगर गेवूं काट के अलग बेच देता हूं, तो goods हैं, आम का पेड गदा हुआ है, जमीन में जमीन के साथ बेच दूगा, तो goods नहीं है, पर मैं आम तोड़ दूगा, आम का पेड काट दूगा और लकडी निकाल के बेच दूगा, तो वो goods हैं, वैसे बिल्डिंग है, जब अगर हम कोई old coins, foreign coins की बात करें, foreign currency की बात करें, rare coins बुले, तो यह सब goods रहेंगे, यह money नहीं है, ठीक है, फिर goods कैसे कैसे classify किये जा सकते हैं, goods can be classified as existing goods, existing means वो जो exist कर रहें with the seller at the time of contract of sale, जब मैंने contract किया, उस बक्त अगर वो मेरे पास थे, seller के पास थे, तो वो कहलाते है existing goods, फिर इसको ही हम specific goods और ascertain, uncertain goods में classify कर सकते हैं, specific goods यह वो वाले goods जिसको हमने identify कर लिए at the time when the contract is made, जब मैं contract कर रहा हूँ, तभी मैंने बोल दिया मुझे यह इच वाला टीवी चाहिए, तो यह इच वाला टीवी जो है, वो specific goods है, जो identified and agreed upon at the time of contract of sale है, वो specific है, uncertain goods वो जो identify नहीं हुए, मैं दुकान में जाता हूँ, बोलता हूँ, मुझे 10 किलो rice च ascertained goods, जब उसमें से 10 किलो अलग कर लिए जाएंगे, तब जाके वो ascertained हो जाएंगे, तो ascertained भी identified है, लेकिन फरक है in the point of time of identification, इनके सब ascertained goods, goods identify होते हैं after the contract of sale is made, लेकिन specific goods at the time of contract ही identify हो चुके है, तो यह फरक है, ascertained or uncertain goods यह पूरे act में defined नहीं है, यह आती है judicial definition, जज ने court cases में यह definition दी है, इसलिए आपको act में यह words नहीं देखने को मिलते कई जगे पर, फिर future goods, future goods यह वो goods जो आगे आएंगे, वो existing नहीं है, existing यह जो है, जो आगे आएंगे, जो मेरे पास आज नहीं है, वो future goods है, जैसे कि समझो मैं एक दुकान में जाता हूँ, और मैं कोई goods खरीदता हूँ, जो उसके पास अभी है नहीं, वो मंगा के देने वाला है, जैसे कि हम कार खरीदने जाते हैं, वेटिंग होती है, तो वो कार अभी है नहीं है, हो सकता है, manufacturer के पास बनी होगी, बट seller के पास नहीं है, तो वो future goods हैं, और contingent goods जो आ भी सकते हैं, नहीं भी आ स जो आ भी सकते हैं, नहीं भी आ सकते हैं, वो कहलाते हैं, contingent goods, फिर destruction of goods, perishing of goods, before making the contract, ये भी रूल आपको पता ही है, अगर contract करने के पहले ही goods परिश हो चुके हैं, contract हमारा यहां पर बना होता, उसके पहले ही goods परिश हो चुके हैं, लासा की death हो चुकी है, तो ये हो जाएग वोईड, contract नहीं है, agreement, और अगर लासा की death होती है, contract बनने के बाद, but before performance, perform होने का था, तो ये हो गया, वोईड, contract, ठीक है, तो contract बनने के पहले चला गया, तो ये चीज, contract एक में भी बढ़ते हैं, और यहां पर भी section 7 और section 8 इसके बारे में बताते हैं, लेकिन ये रूल specific या certain goods की destruction होते हैं, तो void agreement होगा, जैसे समझो, मैं आपको लासा बेच रहा था, अब वो लासा बाहर खिलने चला गया, और वो truck की नीचे आ गया, उसकी death हो गई हमको ये पता नहीं है, हम यहां पर 12 बजे contract करके उठते हैं, तब पता लगता है कि 11 बजे लासा की death हो चुक हैं, लेकिन अगर यही घटना बाद में होती है, लासा की death होती है, after the contract has been made, 12 बजे हमने contract किये, तब तक कि लासा जीवित था, मैंने बुला, class खतम हो जाएगी, पांच बजे तब मैं आपको लासा लाके दे दूँगा, तब तक उसको मेरे पास रहने दो, अब वो मेरे पा होगा है, बिल्कुल एक जैसे pure white color के, तीनों एक साथ पैदा हुए, बिल्कुल differentiate करनी सकते हैं, अब इन में से मैंने एक लासा बेचने की बात किया, लेकिन कौन सा लासा यह decide नहीं हुआ, अब हम लोग contract कर चुके हैं, perform होने का है, इस बीज में एक लासा की death होती है, तो य जाके agreement या contract void होता है, लेकिन अगर uncertain goods destroy होंगे, तो contract void नहीं होता, तो यहाँ पर contract valid होता है, और जो बच्ची वी quantity है, उसमें से मुझे goods लाके देना पड़ेगा, तो यह चीज हमने already पढ़े थे काफे deep में है, तो वही चीज बताई हुए, and last चीज है price, price जो है money consideration होता है, पैसा लेके goods देंगे, तभी हम sale of goods set में उसको पढ़ते हैं, अगर barter है, तो वो sale of goods set में cover नहीं होता, price कैसे determine होता है, तो यहाँ तो contract में fix कर सकते हैं, या फिर हम लोग छोड़ देते हैं, वो कोई particular manner में fix होनी के लिए, like third party fix करेगी, उस हिसाब से हम contract perform करेंगे, या तो course of dealing के ओपर हम छोड़ देते हैं, जो हमारे बीच हमेशा dealing चलती है, कि जो भी manufacturing cost होगा, उसमे 10% जोड़ के बेज देंगे, तो उस प्रकार से हो सकता है, और अगर कुछ भी नहीं कर सकता है, तो reasonable price, कभी-कभी हम third party के ओपर छोड़ देते हैं, कि वो contract में price fix करेगा, और हम contract perform क करेंगे, जैसे मैंने car बीचने का बादा किया, car की कीमत कितनी निकालना है, यह हमको नहीं समझ रहा, मैं A हूँ, आप B हो, तो हम मोलते हैं कि C जो fix करेगा, वो price में हम deal करेंगे, अगर वो fix कर देता है, तो contract perform करना है, अगर वो fix करने से मना कर देता है, तो contract void हो गया, लेक और इसका price C fix करने वाला, तो बाद में C ने इसको मना कर दिया, यहाँ पर contract void नहीं होगा for car number one, car number one के लिए contract valid है, पूरा हो चुका है, perform हो चुका है, सिर्फ price कितना देना, तो अब price C ने नहीं निकाला, तो यहाँ पर reasonable price देखा जाएगा, reasonable price will be a question of fact, अगर नहीं निकाल प तो यह चीज़ बताता है, section number 10, कि जब parties ने agree किये थे, कि third party के fixation के बाद हम contract perform करेंगे, और third party fail हो जाती है, तो contract becomes void, लेकिन अगर buyer ने already कुछ गुट्स ले गया है, use कर चुका है, तो उसके बदले फिर reasonable price pay करना पड़ेगा, और अगर third party को रोक रहे है हम, जैसे A ने C को price fix करने से मना किया, तो A is bound to pay damages as well, तो which is third point में बता ही है, फिर stipulation regarding payment of price, जब धी हम कोई contract करते हैं, तो contract में terms अलग अलग प्रकार की होती है, एक term related to payment of price and term relating to not relating to payment of price, time for payment of price जो होता है, यह essence नहीं माना जाता, essence of contract नहीं माना जाता, and stipulation relating to delivery of goods इसको generally हम essence मानते हैं, तो यह चीज़ बताई गई है, तो इसको हम essence मानते हैं, कुछ तो भी हो गया, ऐसा होता नहीं आजकल, क्योंकि अब मैंने update कर लिया हो मेरा system, नए की जरुदत नहीं थी, मैंने update कर लिया हो गया, पर यह क्या हो रहा है, यह कुछ अजीब ही हो रहा है, यह मेरे system की problem तो नहीं होना चीए, उल में पादेा होो गई होना था ख़या है, इसक or में रहा हैं यह थूगया है, यह है इसको ग्यागी हो चलो ठीक है So Time is the essence of contract यह वाला concept अपने दोनों में पढ़ा है आपने Contract एक में पढ़ा है और Sale of Goods एक में पढ़ा है So time essence होता है जब goods की delivery की बात होती है But it is not the essence when payment of price की बात होगी ठीक है So delivery of goods के time पर यह essence होता है Essence of contract होता है ठीक है फिर conditions and warranties अब condition and warranty क्या है So कई बार contract में हम लोग बहुत सरी terms and conditions decide करके रखते है वो conditions, वो terms दो प्रकार का रूप लेती है वो या तो condition होगी या तो warranty होगी condition तब बोलते है when it is essential to the main purpose of the contract उसके बिना मुझे वो contract करने में कोई interest नहीं है जैसे मैं car खरीदना चाता हूँ और मैं ऐसी कार चाता हूँ जो 20 km का average दे So ये condition हो गई मेरी अगर वो 20 km का average नहीं देगी तो मैं contract cancel कर सकता हूँ साथ में damages claim कर सकता हूँ But warranty is co-lateral to the main purpose of the contract जहां पर मेरा main aim वो condition main चीज नहीं है But it is co-lateral मैं जाता हूँ ये अच्छी कार खरीदने डीलर बोलता है कि ये अच्छी कार है इसमें ये features है साथ में ये 20 km का average भी देगी अब 20 km का average ये condition नहीं थी मैंने उसके आधार पर contract नहीं किया पर फिर भी अगर वो 20 km का average नहीं देती है तो मैं damages claim कर सकता हूँ But I cannot cancel the contract क्योंकि उसके basis पर मैंने contract एंटर नहीं किया था वो condition है या warranty ये depend करता है on the intention of the parties कभी-कभी हो सकता है word condition use किया होगा बट वो warranty है कभी हो सकता है warranty use किया होगा बट वो condition है फिर कभी-कभी condition तूटेगी लेकिन हम उसको warranty treat कर सकते हैं ये हो सकता है या तो voluntary हम अतनी इच्छा से decide कर सकते हैं कि भले तूटी है condition बट हम उसको warranty treat करें जैसे कि मैंने car खरीदा था और मैंने condition रखा था वो 20 km का average देना चाहिए अब वो 20 का average नहीं दे रही है बट मुझे car work पसंद आई तो मैं बूलता हूँ कि मैं contract cancel नहीं करता बट मैं damages claim करूँगा that means मैं instead of treating it as condition warranty मान रहा हूँ लेकिन voluntary मैं अपने इच्छा से ही decide कर रहा हूँ तो it is called as voluntary waiver of condition where instead of cancelling the contract मैं accept कर सकता हूँ defective goods या फिर beyond the stipulated time and treat the breach of condition as breach of warranty that is instead of repudiating I am claiming only damages दूसरा होगा compulsory waiver of condition जब मैंने जो goods खरीदा हूँ वो indivisible nature के goods है indivisible means एक ही contract किया था मैंने 1000 kgs of rice इसमंगाया था अब उसने उसके पास दो अलग-अलग auto थे तो उसने दो अलग-अलग installment में मुझे 5500 kg के goods भीजा पहला अगर 500 kg का जो goods है ये पहली installment आगई और ये installment कुछ defective थी सम्झज़ों ये चावल खराब थे गीले थे और इसलिए मैं इसको इसके बावजूद मैं इसको accept कर रहा हूँ भले यह defective थे बट मैं accept कर रहा हूँ तो जब second वाली installment आईगी तो मैं उसको reject नहीं कर सकता यह बोलके कि यह defective है क्योंकि मैंने पहला defective होनी के बावजूद accept किया तो second भी मुझे compulsorly accept करना पड़ेगा unless at the time of accepting the first installment मैंने बोला था अगर मैंने उसको बोला हूँ कि मैं first तो ले रहा हूँ बट second मना कर दूँगा अगर वो भी खराब आए तो तो मैं मना कर सकता हूँ नहीं तो I cannot reject it क्योंकि यहाँ पे compulsorly जो condition थी वो wave हो चाहिए conditions and warranties यह दो प्रकार की हो सकती है एक express by the contract और दूसरी implied implied conditions हमारा mean topic है जिसके उपर हमको chapter पे चलचा करना है जिस पर questions आएंगे तो देखते हैं कौनसे होली conditions पर questions आएंगे तो so express conditions वो जो expressly agree upon की जाती है और implied जो expressly नहीं बुला but it has been enacted in the sale of goods act section number 14 to 17 of sale of goods act कुछ implied conditions and warranties के बारे में बताता है ध्यान रखो implied conditions बनाएगे यह for the benefit of buyer भले यह कहीं लिखा नहीं रहेगा बट समझने के लिए यह चीज़ें अगर आप पढ़ते हो ध्यान में रखते हो तो easily चीज़े क्लिक होती है so पहली चीज़ है as to title so implied condition as to title का मतलब होता है जब मैं कोई चीज़ बेच रहा हूँ तो I have the ownership अगर मैं owner हूँ तभी मैं चीज़ बेच सकता हूँ मैं owner नहीं हूँ तो चीज़ नहीं बेच सकता समझो मैंने चोरी किया हुआ एक mobile आपको बेच दिया कल चल कर आपको पता लगेगा कि यह चोरी का mobile था तो आप उसको reject कर सकते हैं यहां बोलने की ज़रत नहीं है कि सर अगर चोरी का mobile रहेंगा तो वापस करूंगा तो यह बोलने की आवशकता नहीं है because it is implied हम मान लेते हैं हम ऐसा पूछते नहीं है कि सर चोरी करके तो नहीं लाए तो अपन पूछते नहीं है अपन मान लेते हैं कि यह इनके खुद की चीज़ है इसलिए बेच रहे हैं कल चल कर अगर यह नहीं निकलता है गलत निकलता है तो you can cancel the contract because implied condition duty है तो condition of title कि मेरी ownership ही नहीं है फिर भी मैंने बेचा तो you can cancel the contract फिर दूसरा है description description की condition यह तब होती है जब हूं goods का description बता के चीज़ खरीदते हैं आपकी खरीदने जाते हैं आप बोलते हैं कि मेरी best friend का birthday तो एक hardship का cake बनाना उसमें लिखना happy birthday baby अब आगे वाले को आपने proper description दे दिया उसने description के हिसाब से अगर cake नहीं बनाया तो you can reject it उसने heart shape का cake नहीं बनाया या तो उसने scientific heart बनाया तो ऐसे case में आप उसको reject कर सकते हैं scientific heart अलग होता है चार chamber होते हैं से arteries जाएगी veins जाएगी तो वह अलग होता है तो उसने ऐसा आड़ा त्यड़ा heart बना के दे दिया तो आपन उसको reject कर सकते हैं तो यहां पे भी बोलने की ज़रुप नहीं होती कि भी आदे को description से match नहीं होगा तो हम reject कर देंगे description अलग अलग प्रकार से दिया जा सकता है like quality बता के जैसे बास्मती राइस बता है आपने यह quality बता के description हो गया या फिर कभी कभी उसकी packing बता के दिया जा सकता है जैसे कि आपको बोन मिटा चाहिए कांच की bottle वाला वो आप अगर description बता के खरीद रहे है और आगे वाला बोल रहा है कि यह goods नहीं है मेरे पास तो आप reject कर सकते हैं वो अगर आपको refill pack दे रहा है तो आप उसको मना कर सकते हैं तो अलग-अलग प्रकार से description आप दे सकते हैं यहाँ पर rule यह बोलता है कि अगर आप मटर बेचने का वादा करते हैं तो आप आगे वाले को राजमा नहीं टिका सकते हैं तो वहाँ पर रिखा हुआ है लिखा हुआ ऐसा तो यह प्रिंसिपल पर आदा रहेता है description वाला rule फिर sale by description as well as sample जब आप sample और description दोनों देखके goods बनाते हैं तो फिर वहाँ पर goods shall correspond with both sample as well as description quality और fitness सबसे important condition जिस पर question आने वाला है ध्यान रखना आ सकता है हाँ आएगा so as to quality or fitness section 16 section 16 बोलता है general rule यह है there is no such implied condition तो यह जो implied condition में हम पढ़ रहे हैं पहला rule तो यह है ऐसी implied condition होती च नहीं so there is no such implied condition as to quality or usage for particular purpose of the buyer तो अगर बायर कुछ गलत चुनाव करता है तो बायर himself is responsible इसको हम एक दूसरा नाम देते हैं बायर बिवेर या doctrine of caveat emitter तो this is the general rule जनरल रूल है अगर seller गलत चुनाव करता है तो seller जिम्मेदार होगा you cannot blame it on seller अगर इतना बड़ा रूम है यहां पर light white नहीं थी बीचों बीचे एक holder और कोई holder नहीं है मैं जाके एक बल्ब खरीद के लाता हूं मुझे 10 watt का बल्ब दो अब वो 10 watt का बल्ब लाके लगाता हूं और उजाला नहीं होता है तो मैं यहां पर seller को blame नहीं कर सकता कि एक ऐसा बल्ब दे दिये क्योंकि selection मैंने किया था उसको थोड़ी पता है कि मैं washroom में लगाना चाहता हूं पैस तो buyer को क्या चीज़ चाहिए यह उसने check करना चाहिए सब सूच समझ के उसने decision लेना चाहिए if he makes a bad choice he cannot blame it on the seller but अगर यहां पे थोड़ी से condition change करते हैं तो यह implied condition of fitness and quality आ जाती है यहां पे तीन points important है जो आपको ध्यान रखना है पहला point if the buyer makes known to the seller the particular purpose for which the goods are required मैंने उसको बताया है कि देखो भी है इतना बड़ा room है बीचो बीच होल्डर है और कहीं कोई light weight नहीं है उस होल्डर में मुझे एक bulb लगाना है ऐसा बल्ब दो जिससे पूरे room में रोश्नी हो जाए अब यहां पे buyer makes known to the seller the particular purpose for which the goods are required दूसरा point the buyer relies on seller's skills and judgment buyer seller के उपर ट्रस्ट करता है कि वो बर manufacturer है नहीं है उससे कोई फरक नहीं पड़ता but it is a business वो इसका business करता है then the responsibility falls upon the seller that the goods shall be reasonably fit for that particular purpose फिर यहां पे अब उसकी जिम्मेतारी होगी अब मैंने उसको बता के अगर लेके आया था बल्ब वो लाया लगाया और उसके बाद बटन चालू किया उजाला नहीं हुआ तो मैं पोल सकता हूं seller को कि तुमने goods मुझे खराब दिये गलत दिये यह goods वापस लो यहां I can reject the goods क्योंकि यहां पर मैंने उसको बताया था तीनों condition पूरी हो रही है इसमें वही एक और example था dentist वाला जिसमें मैं बुज़र्ग हो जाता हूं दाथ तूड जाते हैं तो मैं जाता हू कि मुझे denture बना के दो अब मैंने उसको बताया मैं buyer हूं buyer makes known to the seller the purpose for which the goods are required मैं उसके skills judgment पे rely करता हूं and उसका यह business है उसने आप मुझे denture बना के दिया मैंने लगाया और फिर वो थोड़े बड़े निकलते हैं मेरा मुझ खुला का खुला रहता है ऐसे cases में मैं goods को reject कर सकता हूं इसमें एक और case हमने देखे थे जिसमें heavy traffic in hilly country के लिए उसने truck मंगाया था लॉरी मंगाया था बट बाद में पता लगा कि वो लॉरी उस लाइक नहीं थी यहां भी reject किया जा सकता है अगर वो खुद जाके लॉरी select करता तो reject नहीं कर सकता था बट उसने यह तीनों condition पूरी थी उसने बताया कि मुझे क्यों चाहिए है goods फिर वो उसके उपर rely कर रहा है और उसका ही business है तिनों condition पूरी होती है तो responsibility falls upon the seller फिर एक और case है जहां यह rule नहीं लगेगा जब हम brand name बता के चीज़ करीद रहे हैं तो जब अगर मैं brand name बता के चीज़ करीद के लेके आ suitable नहीं था वो उसके घर के हिसाब से था वो hotel के लिए इस नहीं गया है तो यहां पर he cannot blame the seller अगर वो खराब हो जाएगा तो क्योंकि उसने उस brand name के उपर जाधा trust किया उसने brand का नाम बताया सुजीत का mixer grinder दो तो he is not relying upon seller skills he is relying upon that particular brand name तो he cannot blame the seller ठीक है यह हमने पढ़ा था तो यह सबसे important है ध्यान रखना इस पर question आएगा फिर merchantability वाला simple है merchantable का मतलब है it should be commercially sellable उस नाम से बेचे जा सके जैसे मैं horn खरीदने जाता हूं मेरे car का horn खराब हो गया तो वो horn car के horn जैसा बजना चाहिए अगर वो scooter के horn जैसा बज रहा है तो I can reject the goods तो यह हमने देखा था फिर इसमें एक point और हम inspection करके लेते हैं then we cannot reject the goods उसने मुझे horn बजा के बताया कि देखो भी ऐसा बजता है पी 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 मैंने बुले लगा दे अब लगा दिया बाद में र कि वो horn कैसा बज रहा है तो पीप बज रहा है तो मैंने बना करना था वो pom-pom बजना चाहिए क्योंकि car का horn है तो car के जैसा बजना चाहिए फिर तीसरा rule इसमें एक और rule है तो पहला rule है कि जो चीज हम खरीद रहे हो merchantable होना चाहिए दूसरा inspection के बाद खरीद है तो यह rule नह चालू है बंद के लाइट बंद हो यह ने बंद है that means हमको लगता है फ्रिज चालू है काम कर रहा है अब मैंने खरीद के ला लिया उसको लगा है बाद में फ्रिज में बॉटल्स भरके रखा हूं पानी की बताना जरूरी है अब भरके तो पानी किछ रखोंगे ना वो तो खाली करते हैं दूसरी वाली तो भरके नहीं रखना पड़ता हाँ ठीक है ठीक है ठीक है मैंने पानी की बॉटल भरके रखा हो थंडिच नहीं हो रही अब यहां पर फ्रिज डिफेक्टिव है तो यहां पर मुझे सेलर नहीं बोल सकता शर्मा जी आपने तो चेक करके खरी घ्क करने में मुझे छुपए हूँ धिफेक्ट थोड़ी पता लगते हैं तो यह अगर लेटेंट डिफेक्ट भूलते हैं तो ऑगें आय किन रेजेक्ट दिफ Неवनाफ्तर इंस्पेक्शन निकलके आते हैं सेफ्ट जब हम सैंपल देख सेंपल देख क्रीदने जारहे हैं तो हमको बहुत सारे सेंपल दिखाए जाते हैं, उसमें से एक सिलेक्ट करते हैं, उसका रंग देखते हैं, पर उसको सूम के देखते हैं, फिर हमको समझता है कि हाँ सूम के देखना पड़ता है, तो चिन्न और चावल है तो उसमें सुगंद आईगी, बाकी है हैं, काली जब उसने चावल ले के आया, तो मुझे चेक करने की एक अनुमती मिलना चीए, वही गुड्स लाई या नहीं, जो मैंने मंगाये थे, अगर यह सब वो नहीं देता है, उपर्चुनिटी नहीं दे रहा, सैंपल से मैच नहीं हो रहे हैं, तो आईकन रिजक्ट दे गुड् फिर गुड्स चैल भी होलसम, होलसम लगता है खाने पीने की चीजों के उपर, जब खाने पीने की चीज खरीदते हैं, तो इनसान के कंजियूम करने लायक होना चीए, तो इच्छुड भी फिट फॉर दी हुमन कंजम्शन, अगर मैं मिठाई का टबा लेके आ रहा हूं, उससे बद्बू आ रही है, तो आइकन रिजेक्ट इट, यह बोलके कि वो होलसम नहीं है, इसमें एक केस और देखे थे अपने प्रीस्ट वर्सेज लास नहीं था, उसमें एक ऐश्बरी डेरी कंपनी का केस था, फ्रॉस्ट वर्सेज एश्बरी डेरी कंपनी, हाँ भी भी अच्की थी, उसने मिल्क लेक आया था, उसमें टाइफॉट के जर्म से, उसने अपने वाइफ को पिला दिया, वाइफ ने पी और भचक गई, तो उसको नुकसान हो गया, तो उसने यहाँ पर क्लेम किया, कि मेरी वाइफ भचक गई, और यह मिल्क में कंटेमिनेशन था, तो इसको कॉंपेंशिन मिला, और यह मिल्यां मिला, तो दो दो ऌते हो गई हो गार इसके, तो फिर होता है, किसमत वालों, नहीं होना चीए, नहीं होना चीए, खहाँ, तो होलसमनेश में एक कंडिशन, एक केस भी दिया हुआ आपको बूक में, ठीक है, तो फ्रॉस व्रॉ नहीं लगेगा merchant ability sample and wholesomeness का नहीं दिया है wholesomeness यहने खाने पिनी की चीजों में होता है ठीक है तो wholesomeness इसका मतलब है fit for human consumption तो consume करने लायक होना चाहिए जैसे पपू जाके जूते खरीद के लाता है तो जूते खाने लायक होना चाहिए यह कहा लगेगा? सिर्फ खाने पीने की चीजों में wholesomeness का उल सिर्फ खाने पीने की चीजों में लगता पिके कुछ बोलेंगे सार जूते भी तो खाते हैं लोग गनिक पहले भी खाते है फिर implied warranties 01 bright warranties में यह कुछ ऐसी चीजए जहां पे आप contract तो cancel नहीं कर पाओगे, but you can certainly claim damages, तो आप नुकसान की भरपाई करवा सकते हो, buyer must get the quiet possession of the goods, इसमें एक actual case हुआ था, जिसमें Mr. X होते हैं, X ने Y को higher pay एक car दे दिया था, ये one month के लिए दिया था, बट इसके बाद बिना बताए, Z को इसने sell कर दिया, यहाँ पर दोनों का position disturb हुआ है, Z का भी और Y का भी, so Z ये नहीं बूल सकता कि मैं car नहीं खरीदूंगा, Z को car तो लेना पड़ेगा, but he can claim damages, damages claim करने का अधिकार होता है, वैसे ही, यहाँ पर Y can also claim damages from X, क्योंकि Y का भी position disturb हुआ है, so यह example आपके book में दिया हुआ है, यह actual case पर आदा रही था है, आप उसमें देखोगे तो उसमें लिखा है, held that Z can claim damages, but he cannot cancel the contract, goods must be free from encumbrances, encumbrances means किसी का charge, किसी का अधिकार, so इसमें भी actual case हुआ था, so एक वेक्ति होता है, समझो Mr. A, यह जाके एक car खरीद के लाता है, एक dealer के पर जाता है, और dealer से यह car खरीद के लिए क्या आता है, पर यह loan पर लिए क्या आता है, तो इसमें bank वाले क्या करते हैं, तो अपने एक charge create करते हैं, इसमें bank बोलते हैं कि आप यह car को बेच नहीं सकते, जब तक कि आप loan नहीं चुका होगें, और यह car पे हमारा अधिकार रहेगा, but still A, बिना bank को बताए, यह car बेच देता है to Mr. X, और X को भी बताया नहीं जाता कि इस पर loan चल रहा है, अब bank क्या करेगा, bank X के पास चला जाएगा कि car दो, या फिर अगर car नहीं देता है तो loan पे करो, समझो X ने यहाँ पे 20,000 रुपे का loan पे किया, तो X cannot cancel the contract, वो यह नहीं बोल सकता में यह नहीं खरी दूँगा, he will have to take the goods, but he can claim the 20,000 रुपेस जो पे किये गए है, X के द्वारा to the bank, तो यह encumbrance अगर है, जो बताया नहीं गया था, तो यह encumbrance अगर वो पे करता है, तो he can claim it from the seller, फिर कई बार warranty for usage of trade या quality जूड़ी होती है, by customs, जैसे कि ready-made garments की case में होता है, ready-made garments की case में, अगर आप कोई ready-made garment 40 number का shirt पहनते हैं, तो 40 number के shirts आपको reasonably fit होना चाहिए, फिर वो किसी भी brand के हो, reasonably fit होना चाहिए, एकदम perfect fit नहीं आएगा, फिर reasonable fit होना चाहिए, अगर वो reasonably fit नहीं होते हैं, तो आप यहां contract cancel नहीं कर सकते हैं, बट fitting करा के ले सकते हैं, इसलिए आपने दिखा होगा, कभी भी आप कोई कपड़े खरीद के ले के आते हैं, तो उसमें अगर वो fit नहीं हो रहे हैं, तो आपको अधिकार होता है, आप दूसरा ले सकते हो, बट आप contract cancel नहीं कर सकते हैं, तो आप जाके वो exchange करवा के दूसरा ले लो वो चलेगा, बट cancel करने का अधिकार नहीं होता, क्योंकि यह warranty में cover होता है, फिर dangerous nature of goods हैं, तो यह भी disclose करना चाहिए, जैसे कि अगर deodorant हो गरे हैं, उसमें लिखा होगा, inflammable nature का है, poison होगर है, hit का packet ले क्या रहे हैं, तो वो सब चीजों में लिखा होता है, हेट होता है, उसमें लिखा होता है, तो जहर है, हाँ, ठीक है, तो ऐसा है, फिर doctrine of kevet enter, kevet enter is nothing but section number 16, actually यह अलग नहीं है, kevet enter की जो doctrine है, वो यहीं से आती है, implied condition of quality or fitness, जिसमें यह तीन conditions मैंने बताया था, ठीक है, तो general rule है, आपका there is no implied condition as to quality or fitness for the purpose of the buyer, और इसी doctrine को हम बोलते है, kevet enter, that is, let the buyer beware, so, वही चीज़ है, कि अगर आप गलत चुनाव करते हैं, तो आप उसके लिए जिम्मेदार हैं, आप उसके लिए blame नहीं कर सकते, seller को, जैसे आप जाके shirt खरीद के लाते हैं, अब वो shirt आपने कभी पहने ही नहीं, होता है कई बार अपन गलत चुनाव कर लेते हैं, मैंने shirt खरीद के लाया, baby pink color की sleeveless shirt, मैंने खरीद के ला लिया, लेकिन कभी पहने ही नहीं भी, तो यहाँ पे अब मैं seller को blame नहीं कर सकता है, यह करसी shirt बेज दिये मैंने को, तो वो तो मेरा selection था, उसको लगा होगा शर्मा, जी पहनते होंगे ऐसे कपड़े, तो लेकिया है, यहाँ पे मेरा अगर गलत चुनावेता है, cannot blame it on the seller, बल्ब वाला भी same case है, मैं जाके बल्ब खरीद के ला रहा हूँ, उसको थोड़ी पता है, मुझे बल्ब यह room के लिए चाहिए, कि passage के लिए चाहिए, कि washroom के लिए चाहिए, वाश्रूम के लिए हो सकता है, चोटा बल्ब लेके जा रहा हूँ, passage के लिए चोटा बल्ब लेके जा रहा हूँ, ऐसे cases में मैं उसको जिम्मेदा नहीं ठेला सकता, अगर वो मेरे usefulness के लिए लायक ना रहे तो, यह general rule है, तो इसी का मतलब है कि buyer should satisfy himself about the quality, purpose, यह सब चीज उ उसके लायक है या नहीं, तो यह general rule है, ordinarily a buyer must satisfy himself about the quality and fitness, और अगर वो गलत choice करता है, तो he cannot blame the seller or recover damages from him, this doctrine is stated in the opening words of section 16 only, तो 16 में बताएगे यह, subject to the provisions of this act and any other law for the timing in force, there is no implied warranty or condition as to fitness or quality for any particular purpose of goods supplied under a contract of sale, तो general rule है कि आसी को implied condition और warranty नहीं होती, लेकिन इसके कुछ exceptions है, जहाँ पे implied condition and warranty आ जाएगे, तो caret enter का rule किसको protect कर रहा है, अब यह protect कर रहा है seller को, लेकिन इसके exceptions फिर से किसको protect करेंगे, तो buyer को, ठीक है, तो इसमें पहला exception गी दिया है, section 16.1, जब buyer ने seller को बताया था उसको किस चीज के लिए goods चाहिए, यह पढ़ा हुआ है, जो कभी यह भी आता है आपको ध्यान रखना है, exceptions भी पूछते है, exceptions to doctrine of care tempter, तो doctrine of care tempter के exception इने, वह ही है, जो उपर अपने पढ़े न, वही चीज़े फिर से देखने को मिलेगी, एक यह हो गया, फिर condition, description वाली condition हो गई, तो यह सब चीज़े इसमें cover हो गए, तो वही है, description वाला, what shall be of merchantable quality, description से match होना चाहिए, trade usage में, जैसे ready-made garments का हमने देखा, तो garments वाला case, reasonably fit होना चाहिए, यह दो नए case है, बाकी तो नहीं है, यह भी वह यह, sale by sample है, तो sample से bulk correspond होना चाहिए, यह दो नए case है, जिसमें fraud है, दोनी fraud के case है, तो यहां भी buyer beware का rule नहीं लगता, that means, यहां seller will be responsible, जब seller is guilty of fraud, जब वो जूट बोल रहा है, जैसे pinky जाती है, एक dress करीदने, वो जाकर dress पसंद करती है, बैट वो dress में sleeves नहीं होते, अब उसके घर में sleeveless dress नहीं चलता, उसको घर पर डाट पड़ती है, तो वो घर जाकर क्या बताएगी, इसलिए वो बोलती है, यह वाले goods नहीं चाहिए, इसमें sleeves नहीं है, अब seller उसको जूट बोलता है, seller बोलता है, मैडम, sleeves है, उसमें, वो अंदर है, उसको काट की लगा लेना, इसलिए चिपका देना, तो बोलती है, अच्छा, ठीक है, मैं ले जाती हूँ, उसने ले गई, घर जाकर पता लगा, उसमें कोई sleeves थी नहीं, fraud हो गया, ऐसे case में, she can cancel the contract, even भली यहाँ पर बायर बीवेर वाला रूल लगता है, बट फिर भी यहाँ, seller ने जान बुझकर जूट बोल के उसको चीज चिपका आया, तो फिर यहाँ पर, she can reject the goods, क्योंकि seller is guilty of fraud, तो कैवेट इंटर विल नॉट अपला है, क्योंकि जूट बोला गया था, अगला point भी similar है, when the seller actively conceals a defect, जहाँ पर जान बुझ कर defect को चुपा रहा है, तो यहाँ पर भी यह rule नहीं लगेगा, जैसे कि एक shirt है, उसमे एक छोटा सा hole है, उसने रफू करके मुझे बेज दिया, तो यहाँ पर मैं इसको cancel कर सकता हूँ, अगर with hole बेज देगा without रफू, तो यह fraud नहीं है, यहाँ मैं cancel नहीं कर सकता, यहाँ म हाँ फिर भी जूट बोला ना, तो देखो, जूट बोलने वाली case में वह वाला rule नहीं लगता, इनका सवाल है ordinary diligence पर, ordinary diligence पड़े पर अपनने, तो ordinary diligence वाला rule लगना चाहिए, यहाँ कि उसने देखी है, तो उसको तो पता लग जाना चाहिए था, बट जब fraud होता है ना, fraud में ordinary diligence वाला rule नहीं लगता, यह हम फिर से अभी जब देखेंगे misrepresentation और fraud, उसके difference में जाके देखना, कि जब misrepresentation है, वहाँ पर हम बोल सकते हैं, तुम तो देखके पता कर सकते थे, बट fraud की case में हम यह defense नहीं क्लेम कर सकते हैं, यह तो देखके पता कर सकते थे, ठीक हैं? क्या है? हाँ बताओ, हाँ बताओ न तो, पढ़के बताओ न, लाओ, वाट्शिप कहां करते हैं अभी? एक question आया है, goods purchased and a patent name exception कैसे हुआ? exception है ना, यह इसका exception है, कि अगर आप patent का नाम बता के खरीदते हैं यहाँ पे, यह यहां दिया नहीं है, आप पूरी book में देखोगे तो यहां लिखा हुआ है, कि अगर आप patent का नाम बता के खरीदते हैं, तो आप इसके उपर rely नहीं कर रहे हैं, seller के उपर, so seller के इसके यह जज्जमेंट पर रिलाई नहीं कर रहे है और इसलिए यह यहां पर यह वाला रूल नहीं लगता अपना कंडिशन आफ क्वालिटी वाला प्रिफ वाला कश्छन एगा है की विजिटे अ कर राना मार्बल्स पर पर फूचर उपर चाहिए व्युजजन पर फूचर बाल नी की विड भाल्ड्स है विजसे स्ट विजिट इस मेज प्र आफ fresh तूप प्र सॉप श्थे प्रियर आप कर लिए व्युजी श्युजन the construction pattern was different तो वो इसका question है कि एक वेक्ति होता है कि वो एक दुकान में जाता है मकराना Marbles की और वहाँ जाके Marbles के लिए ओनर को बुलता है कि तुम आके थोड़ा देखो घर और मुझे Marbles सेलेक्ट करके बतावा वो आता है देखता है और बताता है कि ये मार्बल तुमने लगाना चीए की बोलता है कि काम करो उपर सेकेंड फ्लोर थोड़ा अलग है वो भी देख लो बट उसने नहीं देखा और जी ने फिर जाके इन्हें ओनर ने शॉप वाले ने इसको कुछ मार्बल्स प्रवाइड कर दिया वो लगाने के बाद पार्किंग अगरे में तो वो उतना भार नहीं सह पाए और वो तूड़ गए तो क्या जी रिफ्यूस कर सकता है यह वापस करने से तो आंसर इस नो जी रिफ्यूस नहीं कर सकता जी को वापस लेना पड़ेगा यहां बायर विवर का रूल थोड़ी लग रहा है क्योंकि यहां पे तो सेलर खुद समझा रहा है सेलर बता रहा है तो यह exception यह इसी पर section 16 पर ही है कि यहां पे बायर makes known to the seller the particular purpose तो उसने बताया कि तुम आके बताओ मुझे suggest करो तो उसने बता दिया ऐसा ऐसा है वो आके देखता है दूसरा seller के skill or judgment रिलाय कर रहा है कि seller है तो उसको पता होगा हर चीज एंड तीसरा कि seller का वो business है तो जे का यह business हाँ जे का यह business है हाँ नहीं बट उससे फरक नहीं पड़ता है तो answer गलत हो सकता है answer में दिया है उन्होंने ऐसा बोल रहे है बट तो गलत हो सकता है whether the replacement of damage tiles be imposed on हाँ वो करवा सकते है replace करवा सकते है तो answer में क्या दिया है इसका है replace नहीं करा सकते दिया है क्या क्या दिया है alternative दिया है अच्छा वैसे तो गलत है क्योंकि अगर ऐसा दिया होगा कि replace नहीं करवा सकते तो गलत है replace करवा सकते हो ज्यादा सही है तो यह तो खेंगे कर दो कर दो कर दो कर दो तो सही तो दिया है पहला तो सही है Since marble supplies fit नहीं थे तो इसलिए J is liable to replace तो सही दिया है नहीं कर सकता है वो ही लिखा है नहीं refuse नहीं कर सकता J will be liable to replace the marble तो reliable है replace करने को तो अपना answer वो ही है वो replace करना चाहिए फिर दूसरा answer जो है वो second question का है वो एक ही इसका दो answer नहीं है अच्छा alternative भी दिया है कैसमे तो अपन भी वही पढ़ रहे है कि replace करना चाहिए क्योंकि उसके बोलने के उपर हमने हो खरीदा था हाँ पर बोलने के उसके अच्छा अच्छा आफ दो अच्छा अच्छा का शाच करना है फाइब फिफ्ट ए वन एक टीके है टीके वेखते ही उसने टिम्बर मंगा है वन इंच थिकनेस की जिसके लिए उसको ड्रम्स बनाना था सेलर ने एगरी किया सप्लाई किया उसको और पता लगा कि वो वन इंच के नहीं थे वन से 1.4 इंच के थे और टिम्बर इस कमर्शिली फिट फॉर पॉपस फिर भी टीके रिजेक्ट करता है तो क्या हो कर सकता है आंसर है यस कर सकता है क्योंकि डिस्क्रिप्शन से भी मैच नहीं हो रहे ना जब कमर्शिली फिट है तो क्या हुआ एक ऐसा थोड़ी है कि एक ही कंडिशन फुल्फिल होना चाहिए एक कंडिशन फुल्फिल हो और दूसरी नहीं हो रहे तो भी अन्माच यन्यांच कैंसलेबल है कंडिशन पूरी नहीं हो रहे तो आप अजिम कर सकते हैं तो यहां पे जैसे भली commercially fit है बट फिर भी हमको अगर वो चाहिए ही नहीं तो हम reject कर सकते हैं बहुत सारी चीज होती ना यसी जो commercially fit है मैं फ्रिज खरीद के ला रहा हूं अब मुझे फ्रिज चाहिए था 160 लिटर का उसने 180 लिटर का भी जाया तो मैं मना कर सकता हूं अब वो भी commercially fit है merchantable है बट फिर भी description से match नहीं हो रहा वैसे यह है कि उसको हमने बुले थे 1 inch thickness के होना अब उसने 1 से 1.4 inch के वेजा तो यह गलत है जो description था उससे match होना चाहिए लेकिन इसमें एक assumption रहेगा कि assuming कि उसको inspection के बाद नहीं लिया है अगर inspection करके हमने accept किया है then we cannot reject it but inspection नहीं करने दिया था या ऐसा को यह ऐसी चीज नहीं है जो कि inspection से पता ना लगे तो अगर आपकर inspection लोगे आप तो फिर आप reject नहीं कर पाओगे ठीक है तो inspection वाला point दिये है वो same चीज लगेगे तो alternative लेना पड़ेगा उसमें अपने को assumptions क्या दिया है अच्छा क्या दिया है इसमें ने बट यहीं सही है जो answer इंस्टिट्ट ने दिया गलत नहीं हो यह वाला case है ताइल्स वाला तो वह सही दिया है उसमें गलत थोड़ी है मैंने भी बताया आपको कि ताइल्स वाले case में क्या हुआ है उसको हमने बुले टाइल्स चीए उसने आके देखा चेक किया उसके बाद अपने को supply किया अब supply करने के बाद पता लगा कि वह उस लायक नहीं है तो हम यहाँ पे cancel कर सकते है तो उसमें question उल्टा पुछा है उसमें यह नहीं पुछा है क् तो यह टाइल्स वापस लेने को मजबूर किया जा सकता है यह refuse कर सकता है तो he cannot refuse उसको लेना पड़ेगा वापस ठीक है तो question क्या पुछा है उससे एंगल से सोचो आप question पुछा है क्या वो refuse कर सकता है वापस लेने से तो answer is no so refuse नहीं कर सकता है तो आप उसमें भी कई बार confuse हो जाते है तो question क्या पुछा है वो ध्यान रखना ठीक है उसमें यह नहीं पुछा है contract cancelable है कि नहीं उसका last जो answer है question question में देको लिखा है कि क्या वो refuse कर सकता है to take back the tiles answer is no ठीक है तो आप अगर यह बोलोगे क्या cancelable है तो answer is yes लेकिन आप बोलोगे क्या वो वापस लेने को मना कर सकता है तो answer is no ठीक है समझें क्या सिंपल है वो एक बार देखना आप गर पे आपको समझ जाएगा तो यहीं वाले point पे हो 16 तो आले section 16 तो यह important है मैंने पहली बताए आपको इस पर question आ सकता है बहुत chances है चलो ठीक है आगे बढ़ते हैं अब transfer of ownership के उपर चर्चा करेंगे ownership कब transfer होती है goods में सबसे पहली चीज ownership transfer होने का time पता करना क्यों जरूरी है time इसलिए जरूरी है क्योंकि risk और ownership साथ साथ चलते है जिस वेक्ति की ownership रहेगी उसका risk रहेगा इससे कोई फरक नहीं परता कि goods की delivery हुई या नहीं हुई अगर मैंने आपको इस बिजली आके गिरती है बट मैंने बेच चुका था तो नुकसान buyer का होगा आपका होगा लेकिन अगर मैं बेचनी का था और इसके पहले अगर बिजली आके गिरती है तो नुकसान मेरा होगा seller का ठीक है तो ownership की उपर risk depend करता है जो वेक्ति की ownership उसका risk रहेगा ये पहला rule दूसरा third party पर action कौन ले सकता है वो जो owner है अगर समझो third party ने goods destroy किया mobile यहां रखा था किसी ने आप इसको फोड़ जाला तो अगर मैं owner हूँ तो मैं claim कर सकता हूँ उससे लेकिन आप owner हूँ तो आप claim कर सकते हो फिर insolvency में goods ले जा सकते हैं नहीं ले जा सकते हैं depends upon ownership अगर मैं owner हूँ goods का तो मैं goods लेके आ सकूंगा या मेरा official receiver goods लेके आ सकेगा अगर मैं owner नहीं हूँ तो goods लेके नहीं आ सकते है फिर suit for price general rule है जब ownership transfer होगी तब हम case file करके price recover कर सकते हैं बट अगर ownership transfer नहीं हुई तो हम price के लिए case file नहीं कर सकते हैं जैसे मैंने mobile आपको बेच चुका हूँ ये खरीद लिया आपने 10,000 रुपे में आपने मुझे 10,000 रुपे पी नहीं किया तो मैं 10,000 रुपे कर सकता हूँ क्योंकि आपने mobile खरीद चुके हैं लेकिन mobile खरीदने का सिर्फ agree हुआ है एक महने बाद आप ये mobile खरीदने वाले थे मैं बेचने वाला था अब एक महने बाद आपने मना कर दिया तो क्या मैं आपसे 10,000 ले पाऊंगा क्या तो नहीं क्योंकि 10,000 उसका price है मैं सिर्फ damages ले सकता हूँ क्योंकि ownership transfer नहीं हुई तो I can recover only damages and not the price so suit for price तभी डाला जा सकता है जब ownership pass हो चुकी है to the buyer this is the general rule अब goods की ownership कब-कब transfer होती है तो इसको हम देखते हैं अलग-अलग type के goods के हिसाब से पहला rule है कि in case of unassertine goods unassertine goods में ownership अलग-time पे transfer होगी assertine goods पे अलग-time पे transfer होगी right out disposal reserve किया है वहाँ अलग-time पे होगी and sale on approval basis पे अलग-time पे होगी तो सबको एक एक करके अपन समझते हैं तो पहली चीज़ है unassertine goods unassertine goods में ownership transfer होती है जब goods unassertine होगे जब तक goods unassertine नहीं होते हैं तब तक ownership transfer नहीं हो सकती है so इसको example से समझते है अब भी diagram बनाने को time है बट ये example से समझते है पेड़े वाला example याद होगा आपको best example है पेड़े खरीदने का अपन so आप see foundation pass हो गए और आप पेड़े खरीदने जाते हैं एक किलो आप जाके बोलते हैं भी या एक किलो मलाई पेड़े दो उसके पास मलाई पेड़े का tray रखा हुआ है tray में बहुत सारे पेड़े रखे हुए है वो क्या करेंगा डबबा उठाएंगा डबबा रखेंगा वेइंग मशिन पे और इसमें से थोड़े थोड़े गोड़े निकाल के डालते जाएंगा तो ये जो पेड़े निकाल के अलग कर रहा है इसकों मोलने एप्राप्रियेट होना एप्राप्रियेशन कर रहा है वो Appropriation होते जा रहा है that means goods अलग करते जा रहा है Appropriate करना में Select करना तो Select करते जा रहा है Selection से क्या हो रहे है? Goods Assertain होते जा रहे तो Unassertain Goods थे बट Assertain हो गए Identify हो गए So जैसे Identify होते जा रहे Ownership Transfer हो जाएगी So ये वाले goods में क्योंकि कुछ करने की जवरत नहीं होती Deliverable State में भी है And Unconditionally Appropriated Towards the Contract है उसने पेड़े निकालके रखते गया जैसे एक किलो हो गए डबा बन करे और लेके आगए Ownership Transfer हो गई So Unassertain Goods में Ownership तब तक ट्रांसपर नहीं हो सकती जब तक के goods Ascertain नहीं होंगे Ascertain कैसे किये जाएंगे यह या तो seller कर सकता है With the Ascent of Buyer जैसे पेड़े वाले case में पेड़े अपन नहीं निकालते है वो निकालके देता है वो डबा निकालेगा पेड़े निकालके रखते जाएगा यह Ascertain होते जा रहे है तो यहां Ascertain कर रहा है seller With the Ascent of Buyer Buyer के Ascent के साथ Buyer से पूछने की जबरत नहीं होती बट समझो कुछ खराब है पेड़े तो आप उसको मना कर सकते है तो यहां पे Ascertain किये जा रहे है और Implied होता है कि आप उसको Ascent दे रहे हो तो अगर आप Ascent नहीं दे रहे तो आप मना करोगे बार-बार वो पूछेगा नहीं ऐसा नहीं थोड़ा सा निकाला आप बुलेंगा भीया ठीक है फिर आप बुले हो फिर और निकाला भीया ठीक है फिर वो बुले हो तो ऐसा नहीं होगा So यह Implied होता है आप Ascent देते नहीं है लेकिन अगर कोई आपको गलत लग रहा है पेड़ा तो वो निकाल के अलग कर दो तो आपने उस पे Ascent नहीं दिये ठीक है तो it can be either by seller with the Ascent of buyer या by buyer with the Ascent of seller भी होता है जैसे आप आलू खरीदने जा रहे हैं आप दुकान पे जाते हैं दो किलो आलू देना तो वो क्या करेगा आपको टोकनी भेग देगा तो टोकनी में आप खुद निकालते हैं यह क्या कर रहा है अनसर्टिंग गुट्स हैं उनमें से आप Ascertain करते जा रहे हो So यह Deliverable State में है Ascertain कर लिए तो जब Ascertain हो जाएंगे तो Ownership Transfer हो जाएगी ठीक है यहाँ पर एक रूल और लगता है कि जब गुट्स भेजे जा रहे हैं Through a Carrier तो Seller है Seller गुट्स को Send करता है Buyer के पास तो यह टर्रक से जाते है तो यह जो टर्रक वाला होता है Carrier सनी पाजी यह कौन बनेगा तो यह बनेगा Agent किसका Buyer का Buyer का Agent बनता है So Buyer के लिए यह काम कर रहा है So Buyer यहाँ ही Owner हो चुका है At this point of time जैसे गुट्स रेडी हो चुके है Buyer Owner बनेगे वहाँ से गुट्स लाने की जिम्मेदारी हमारी होती है So हमने अगर यह जिम्मेदारी सनी पाजी को दिये तो सनी पाजी हमारी Agent बनेगे So यहाँ पर Ownership Transfer हो गई और यहाँ से फिर Carrier becomes the Agent or Buyer यह तब की बात हो रही जब Carrier Independent है Independent का मतलब है यह seller का ट्रक नहीं है यह Buyer का भी ट्रक नहीं है यह Carrier खुद अपना ट्रक यूज कर रहा है तो सनी पाजी का खुद का ट्रक है फिर दूसरा यह हो गया Unasserting Goods में Unasserting Goods ध्यान रखना आ सकता है एक्जाम में तो Point-wise दिये यह है कि कब ownership transfer होती है Same quality description के होना चाहिए Goods, Deliverable state में होना चाहिए Unconditionally Appropriated to the Contract होना चाहिए Appropriation must be with the Ascent of Seller, with the Ascent of Buyer Buyer with the Ascent of Seller Ascent may be Express or Implied Ascent may be either Before or After Appropriation Decay and Carrier becomes the Agent of Buyer This is the General Rule फिर transfer of property in Asserting Goods Asserting includes Specific Specific Goods यहने Identified Goods जब Goods पहले से identified है तो Ownership कब transfer होती है As soon as the contract is made तो यह General Rule है पहला एकदम ही General Rule तो यह है कि आप जब चाहो तब Ownership transfer करो Goods बिल्कुल Ready a Deliverable state में है बट मैं आज नहीं बेचना चाहता मैं बेचना चाहता हूँ एक महने बाद तो हम लोग decide कर सकते एक महने बाद Ownership transfer होगे तो एक महने बाद मैं आपको यह बेचोंगा एक महने बाद आप मुझे पैसा दोगे तो Ownership एक महने बाद जाएगे तो हमने अगर ऐसा Agree किया तो ऐसा होगा कुछ Agree नहीं किया तो Specific Goods नहीं Deliverable state है and unless otherwise agreed तो Ownership transfer हो जाएगे तुरंट as soon as the contract is made और इससे कोई फरक नहीं पढ़ता इस इम्माटेरियल Whether Goods have been delivered or not Whether Payments have been made or not So Goods यहीं रखे हैं जैसी हमने contract किया आपने offer acceptance किया Ownership तुरंट ट्रांसपर हो गई क्योंकि Specific Goods है Deliverable state है उसको कुछ करने की ज़रुवरत नहीं है तो Ownership transfer हो जाती है as soon as the contract is made Unless otherwise agreed आपने कुछ और agree किया होगा तो ऐसा होगा आपने बुला होगा एक मेने बाद Ownership जाएगी तो ऐसा होगा कुछ नहीं बुला तो this is the general rule पहले एकदम general rule यह है कि parties to contract जैसा चाहे वैसा transfer कर सकते है अगर parties क्या चाह रही है यह हम नहीं judge कर पा रहे है तब जाके rules 20 से 24 वाले अपलाय होंगे So rule number section number 20 बताता है specific goods जो कि specific तो है ही and they are also in a deliverable state deliverable state में भी है So in case of unconditional contract for sale जहां पे goods deliverable state में property transfer हो जाती है on making the contract and it is immaterial whether goods have been delivered or not और payment has been made or not हो सकता है goods की delivery postpone की गई है हो सकता है payment of price postpone किया गया है तो भी कोई फरक नहीं पड़ता ownership transfer होगी as soon as the contract is made आपने goods नहीं भी लेके गए तो भी ownership transfer हो चुकी है फिर specific goods है but to be put in deliverable state है इनमें example अगर देखना है तो इसमें example में आप लिख सकने टीवी है पैक किया हुआ रखा हुआ है already packed है that means specific goods है deliverable state है मैं जाता हूँ दुकान में मैं बोलता हूँ मुझे ये वाला टीवी चाहिए वहाँ टीवी पैक होके रखा हुआ है sony bravia 4K 55 inch full LED TV रखा हुआ है packed पुरा उसके पास एक ही पीस है वो बोलता है ठीक है शर्मा जी ये goods मैं आपको बेचने को तयार हूँ हम लोग टाउंस डिसाइड करते है contract होता है जैसी contract हुआ ownership transfer अब अगर उस पे बिजली आके गिरेगी तो नुकसान होगा मेरा क्योंकि owner मैं हो चुका हूँ इससे कोई फरक नहीं पढ़ता goods मही रखे है so delivery नहीं हूँ इससे कोई फरक नहीं पढ़ता तो ownership transfer हो चुकी so TV जब pack होके रखा है तो specific goods deliverable state दूसरे case में TV है बट display पर लगा हुआ है मैं एक दुकान में जाता हूँ उसके पास एक TV है सुनी ब्रैविया 4K वहाँ पर display पर लगा हुआ है मैं बोलता हूँ मुझे यह इच वाला TV चाहिए वो बोलता है शर्मा जी मेरे पास एक ही piece है मैं निकाल के ready कर देता हूँ वो display से निकालेगा ready करेगा तब जाके ownership transfer होगी अगर वो लगा हुआ है तो ownership transfer नहीं होगी क्योंकि it is not in a deliverable state it is to be put in deliverable state तो वो उसको निकालेगा pack करेगा pack करने के बाद मुझे बताएगा कि शर्मा जी आपके goods ready है में लाना बाकी है where there is a contract for sale of specific goods the seller is and the seller is bound to do something कुछ तो भी कारिय करना बचा है for example packing करना ताकि गोड डिलोगेबल state में आ सके so property in goods does not pass until such thing is done जब तक packing नहीं हो जाती and the buyer has notice thereof और buyer को इसकी जानकरी नहीं मिलती जानकरी देना भी जरूरी है अगर जानकरी नहीं दिया पैक करके रख दिया ownership transfer नहीं होई specific goods to be measured so specific goods है वो ready भी ए deliverable state में भी है बट measure करना बचा है या weight निकालना बचा हुआ है जैसे कि best example इसमें एक समझो आप अगर goods खरीदने जाते हैं ऐसी कोई जो वजन से मिलती है जैसे लोहा खरीदने गए तो factory का gate होता है gate के आगे platform होता है यह platform पे आके एक truck रुकेगा यह truck में यह truck का पहले वजन होगा यहाँ पे एक चौकी बनी होगी वो चौकीदार बैठा होगा और चौकीदार यहाँ पे वजन नोट करेगा इसके बाद अंदर जाती है truck अंदर से यह भर के वापस आईगी भरना तो यही हो जाता है ने यही पे यह deliverable state में goods आ चुके हैं इसमें पूरे goods load हो चुके हैं that means goods deliverable state में हैं बट ownership transfer नहीं होगी क्योंकि इसके बाद यह फिल से वापस आईगी यह platform के उपर यहाँ पर आएगा truck खड़ा रहेगा और इसके बाद फिल से इसका weight निकला जाएगा फिल बाद में भरा truck माइनस खाली truck यह दोनों का difference निकलते हैं और फिल goods का weight निकल के आता है यह निकलने के बाद इनफर्म करते हैं buyer को कि आपके goods का इतना बजन आया है इसके बाद price fix होता है तब जाके ownership transfer होगी तब तक ownership transfer नहीं होती तो यह है specific goods यह है deliverable state में load भी हो गए बट फिर भी ownership नहीं जाएगी क्योंकि इस पे कुछ कार्य करना बचा है weight वगरे निकलना, measurement करना test करना यह सब चीज़ें बची है so contract for sale of specific goods है in a deliverable state भी है but seller is bound to weigh, measure, test or do some other act or thing with reference to goods और क्यों? for the purpose of ascertaining the price the property does not pass until such act or thing is done and buyer has notice of the same तो जब तक के ownership तब तक नहीं जाएगी जब तक के वो कार्य नहीं किया जाता weight वगरे नहीं निकाला जाता and buyer को यह चीज़ बताई नहीं जाती तब तक ownership transfer नहीं होगी फिर transfer of property in sale by approval जैसे कि मैं समझो फटा के खरीदने जाता हूँ और मैं इसके दुकान लगाता हूँ so मैं एक wholesaler के पास जाता हूँ और मैं कुछ इसको list देता हूँ अब वो बुलता है शर्मा जी यह एक नए आइटम है यह भी ले जाओ तो एक नए आइटम है रखा हूँ है वो बुला इसको लगाओ ऐसा आग लगाओ ऐसा मस्तफूल बनेगा उपर जाएंगा मैंने बुला ऐसा आड़े तेरे फटाके नहीं लेते हाल तो इनके उनके धर में घुसेंगे आग लगाएंगे तो इसलिए ऐसे फटाके नहीं जिए वो बुलता है शर्मा जी लेके तो जाओ ऐसा बहुत उपर नहीं जाता है इतना उपर जाएंगा मैं बुले ठीके ले जाता हूँ बट मुझे लगेगा रिस्की है तो वापस कर दूँगा वो मुझे दे देता है कि आप ले जाओ दस दिन के लिए देखो अगर नहीं लगता है तो वापस कर देना सो यहां गोर्स डिलिवरेबल स्टेट में भी थे इन फैक मैं लेके भी आ गया फिर भी ओनर्शिप ट्रांसपर नहीं होई ओनर्शिप तब ट्रांसपर होगी जब मैं अप्रूबल दूँगा या फिर मैं रिजेक्ट नहीं करूँगा और दस दिन बीच जाएंगे तो दस कर दिया तो वह गुट्स में गिरवी रख रहा हूं तो पहला केस है जब वह अप्रूबल दे देगा तूसरा केस जब वह ट्रांसपर कर लेगा या वह एक ओनर जैसा एक्ट कर रहा है एक्ट्स लाइक एन ओनर लाइक वह सेल कर रहा है या प्लेज कर रहा है तो मान लेंगे कि वह ओनर बन चुका है या फिर तीसरा विन ही रिटेंस दिगोर्स विदाओट गिविंग नोटिस ओ रिजेक्शन वह मना नहीं करता है ब्योंड टाइम फिक्स और ब्योंड ब्यों एक उसेप्पढ़िंगें हम डॉक्यूमेंट आफ ऐस्टेटल टु घुट्स डॉक्यूमेंट ऑफ टाइटल के बारे में आपको पता होगा लगी पर इसमंद बदा देता हूं जब हम कोई गोर्स भेजते हैं तो एक सेलर होता है और एक सेली होता है और इस सेली नहीं होता यह बाई हो गई होता है हर्जगे सबूर नहीं होगी भाई हो गई नहीं हो तो गुर्ट इबेजेगा तो गुर्ट कैसे बेजेगा और ये शान बेटो एक ट्रांस्पोर्टेश्ण ऑफिस होगा ट्रांस्पोर्ट ऑफिस होगा वहाँ ले जाके गुड्स हम दे देते हैं जब हम गुड्स दे रहे हैं तो यह क्या करता है यह हमको एक बिल्टी बना के देता है डॉकिमेंट आफ टाइटल यह डॉकिमेंट के चार कॉपीज होती है ऐसा कोई रूल नहीं है बड़ जनरली कस्टमरी चला रहा है चार कॉपीज होती है एक कॉपी दे देते हैं परक ड्राइवर को दो कॉपी इनके पास दे देते हैं और एक कॉपी खुद रिटेन करते हैं इसके बाद इन में से एक कॉपी यह सेंड कर देता है बायर को बायर यह लेके जाएगा यहां का जो भी ट्रांस्पोटेशन ओफिस है यहां पर जो भी अगर ट्रांस्पोटेशन ओफिस नहीं है तो जहां पर भी ट्रक खड़ा है वहां पर लेके जाएगा और इसको ये document दिखा के इससे goods प्राप्त करके ले के आ सकता है तो ये document क्या है तो ये document बताता है आपको ownership किसकी it is a proof of ownership ये document के basis पर even sell कर सकते हैं कल चल कर अगर buyer को तुरन कोई order आया तो buyer even इसको किसी दूसरे विक्ति को sell कर सकता है on the basis of this document ये document transfer कर देगा इससे पैसा ले लेगा कल चल कर ये जाएगा और transportation company से goods प्राप्त कर सकता है so ये document एक bearer document है अगर ये document buyer के पास है तो buyer can take the goods अगर उसने किसी और को दे दिया है तो वो विक्ति जाके goods ले सकता है so ये document को transfer करने से आप even ownership transfer कर सकते हो इस document को हम बोलते है document of title to goods so document of title to goods means एक ऐसा document जिसको transfer करके आप ownership transfer कर सकते है ये एक proof of ownership होता है it represents the goods it is a proof of ownership, possession and control of the goods और normal course of business में आप इसको transfer करके ownership transfer कर सकते है इसमें बहुत सारी चीज़ें आती है like bill of lading जब ship से sea से जा रहे हैं goods तो bill of lading बनता है doc warrant जब दूसरे कोई waterways से जा रहे है जैसे inland waterways तो वहाँ doc warrant बनता है warehouse keeper certificate warehouse में मेरे goods रखे हैं मैंने एक certificate आपको दे दिया एक warehouse में पहुंचा दिया तो warehouse keeper के पास वैसा document है वो match करेगा और आपको goods दे देगा वार्फ इंजर certificate वार्फ एक platform होता है समुद्र वगरे के side में यहां पे goods आके load और unload होता है यहां पे जो care taker होता है यह वार्फ इंजर होता है यह document issue करेगा यह document हम buyer को भेज देंगे buyer जाके same document दिखाएगा इसको और goods प्राप्त करके लेके आ सकता है तो हर वो document जिससे ownership दिख रहे है वो सब को हम document of title बोलते है rail से भेज रहे हैं तो railway से lorry से भेज रहे हैं तो lorry रिसेट जैसे अपनी case में लोरी से जा रहा है तो इस document को हम lorry रिसेट बोलेंगे so lr यह lorry रिसेट है तो यह हर वो document जिससे ownership दर्शाई जाती है वो document of title है multimode से जा रहे है तो multimodal transport document, delivery order तो यह सब so इसमें बहुत deep में चर्चा नहीं कर रहे हैं इसके deep में अगर आपको करना है discussion तो इसका भी वीडियो है उसमें आप जाके देख सकते document of title पे deep में वीडियो फिर अब हम right of disposal reserve करने के उपर चर्चा करेंगे right of disposal reserve करने का क्या मतलब है that means जब हम goods भुईज रहे हैं हमने truck driver को बोला truck driver है सनी पाजी सनी पाजी को बोला कि सनी पाजी तुम buyer को goods मत देना buyer है अपने मानलो पांडे जी तो हमने बोल दिया पांडे जी को goods मत देना क्योंकि पांडे जी हमको पैसा नहीं देते तो एक काम करो goods ले जाओ इन से पहला पैसा लेना ये अगर पैसे देंगे ना तभी इनको goods hand over करना तो जैसे हमने ये बोला तो यहाँ पे इसको हम बोलते है right of disposal reserve करना right of disposal disposal का मतलब है goods दे देना तो हमने goods देने को रोक दिया reserve कर दिया हमने बोला जब तक ये point पूरा नहीं होगा goods मत देना so that means right of disposal is reserved तो यहाँ जब ये पैसा देगा और goods लेगा तब जाके ownership transfer होगे तब तक ownership transfer नहीं होती अगर ये rule नहीं लिखा है right of disposal reserve नहीं किया है तो ownership ये ही transfer हो जाती and carrier becomes the agent of buyer but जब right of disposal reserve करते हैं तो ownership यहाँ पे transfer नहीं होती और carrier will not become the agent of buyer ये agent of buyer नहीं बनता he will in fact become the agent of seller वो seller का agent बनता है so यहाँ ownership transfer होगी at this point of time यहाँ ownership transfer होती है तब तक ownership transfer नहीं होगी इसको हम बोलते right of disposal reserve करना so जब हमने इसको बोल दिया not to deliver goods जब तक के पैसा नहीं मिलेगा तो पहले पैसा लो फिर goods देना कभी-कभी ऐसा होगा हम पैसा लेने नहीं बोलते हम उसको साथ में एक bill of exchange लिखके दे देते हैं इसको बोल देते कि यह bill है बिल पे acceptance लेना उसके बाद goods देना जब तक के buyer इस पे sign नहीं करता तब तक ownership transfer नहीं होगी अगर उसने sign किये भी ना goods रख भी लिया तो he will not become owner he will become only a baby तो उसको ownership नहीं मिलेगी तभी कभी ये bill of exchange इसके पास से ना भेजते हुए हम इसको courier company के थूँ bill of exchange भेज देते हैं along with document of title तो ये दोनों भेजते हैं यहाँ पे भी अगर वो without accepting the bill goods ले गता है तो ownership transfer नहीं होगी कभी कभी हम लोग seller है seller ये goods भेजता है buyer को लेकिन जो documents of title है जो सको transportation office से मिले होंगे तो ये document of title क्या करता है तो ये भेजता है अपने agent को buyer को ना भेजते हुए इसने अपने bank को भेज दिया तो इसका bank है और bank को इसने भेज दिया और बूल दिया कि एक काम करना ये document hold करो जब तक कि buyer तुमको पैसा pay नहीं करता तब तक उसको document hand over नहीं करना जब वो पैसा pay करेगा और document ले जाएगा तब जाके ownership transfer होगी यहां ownership transfer होती है ये goods पर कहीं भी हो सकते हैं जब उसने जाके पैसा pay किया document प्राप्त किया हो सकता है goods यहां पे थे तो यहां ownership transfer होगी हो सकता है goods यहां पहुँच गए थे तो यहां ownership transfer होगी यहाँ पर जाके उसने यह condition पूरी किया, तब जाके ownership transfer होगी, यह goods कहीं भी हो सकते हैं, goods हो सकता है यहाँ हो, यहाँ हो यहाँ हो, goods कहा है उससे कोई लेना देना नहीं, यह condition पूरी होणा जडरूरी है, हो सकता है goods यहाँ है, और accident हो गया, तो फिर हम देखेंगे time of accident क्या है और time of this event क्या है exact time के हिसाब से हमको समझेगा ownership किसकी थी ठीक है इसमें case भी था general papers limited versus मुहिन दिन का case था तो दिया हुआ है book में आपको याद नहीं होगा क्योंकि मैंने याद नहीं कराया तो यह transfer of property right of disposal is reserved तो जब right of disposal reserve करते हैं तो हमारा e-mail की price पहले मिले बाद में ownership जाए तो यहाँ पर हम कुछ conditions के उपर conditions के उपर छोड़ देते हैं कि जब यह condition पूरी होगी तब जाके ownership transfer होगी इन such a case अगर buyer deliver करवा भी लेता है goods को goods के delivery ले भी लेता है तो भी he will not acquire the ownership only he will not become the owner यहाँ तक को यह doubt होगी तो पूचलो फिर अबिला पॉइंट एक को इंपर्टेंट पूइंट transfer of title by non-owner तो जनरल रूले आपका Nemo dead quid non-habit no one can give what he himself does not possess so Nemo dead quid non-habit means no one can give what he himself does not possess यह जनरल रूल है that means अगर मैं owner हूँ इस फोन का तो मैं बेच सकता हूँ मैं owner नहीं हूँ तो नहीं बेच सकता but इसके कुछ exceptions that means कब-कब यह रूल नहीं लगता कब-कब मैं owner ना होते हूँ भी चीज को बेच सकता हूँ हाँ यह भी आते हैं यह पूरा चैप्टर ही important है यह चैप्टर में सब आता है आन असर्ट इंगर्स वाले पर कुश्चन आने की चांस है बाकी भी आ सकते हैं क्या चलो इसके exceptions that means कब-कब एक वेक्ती non-owner होते होँ भी goods भी बेच सकता है तो वो non-owner है भी ठीकन सेल भी goods और आगे वाले को full title transfer हो जाएगा जनरल रूल है अगर मेरी चीज नहीं है तो मैं नहीं बेच सकता यहां अगर सालवान सेर का mobile पड़ा था मैंने उठा के आपको बेच दिया तो आप owner नहीं बनोगे ठीक है तो आप owner बनोगे नहीं कोई मतलब ही नहीं है तो अगर ऐसा कोई दूसरे किसी की चीज उठा के मैं बेच दूँगा तो ownership transfer नहीं होती लेकिन कुछ cases में हम देखेंगे जहां मैं खुद owner ना होते हुए भी आपको owner बना सकता हूँ तो ऐसे कौन-कौन से cases हैं यह हमको देखना है पहला case है transfer of title by stopel stopel का क्या मतलब है हाँ मोकरना मना है no one can deny his previous conduct one cannot deny his previous conduct so जो कारिया आपने पहले कर दिया उससे आप मुकर नहीं सकते इसमें समझो मैं हूँ यह मैं हूँ S मेरी एक friend है baby baby मेरी friend का नाम है और मेरे पास है car Audi or it हाँ baby की friend थी चिंकी याद है थोड़ा थोड़ा example अब चिंकी को यह मेरी कार बेचनी मेरी नजरों के सामने owner कौन है मै बेचना कौन है B non owner मेरे सामने यह चीज़ बेची जा रही है मेरा क्या काम था उस वक्त मना करना चाहिए इसने 2 करोड रुपे लिए और मेरी कार बेच दी मैंने उस वक्त मना नहीं किया अगर जाके गालिया पड़ेगी इसलिए मैंने बुला जाने दो अब ऐसे केस में C will be deemed to have become the owner क्योंकि मैंने उस वक्त मना करना चाहिए था मैंने अगर उस वक्त मना नहीं किया तो मैंने यह दर्शा है कि B को बेचने का अधिकार है यह रूल तब लगेगा जब मेरे सामने यह कार्या हो रहा है मेरे पीट पीछे अगर मेरी कार बीचेंगे तो यहां कोई valid contract नहीं हुआ लेकिन मेरे सामने यह कार्या हो रहा है तो मैंने उस वक्त रोकना चाहिए अगर मैं उस वक्त नहीं रोकूंगा तो बाद में मैं मुकर नहीं सकता इसी को हम बोलते है stopple I cannot deny my previous conduct मैंने जो पहले conduct किया मैंने ये दर्शाया कि yes B can sell the goods जो की गलत था तो भी बाद में उसको सही मानते हुए ownership transfer हो जाएगे subject to एक rule है condition है कि C should act in good faith C को इसके बारे में जानकर ही नहीं होना चाहिए कि S is the owner and B is not the owner ठीक है so when the true owner यहने S by his conductor words और by any act or omission leads the buyer to believe तो मैंने buyer को यह believe कराया that seller is the owner seller कोने B seller is the owner of the goods और has authority to sell he cannot afterwards deny seller's authority to sell बाद में मैं मुकर नहीं सकता कि B को तो बेचने के अधिका नहीं थे the buyer in such a case gets a better title than of the seller so buyer buyer को यहाँ पे good title transfer हो जाएगा ownership transfer हो जाएगा बले B की ownership नहीं थी seller की ownership नहीं थी तो भी ठीक ए पहला exception है दूसरा है sale by mercantile agent mercantile agent के case में भी अगर एक mercantile agent है समझों में principal हो तो मैं स्कूल जाओंगा नहीं वो वाला principal नहीं हूँ मैंने agent को goods भेज दिया हूँ और इसको बोला था तू इसको भेज देना इसने third party को यह sell कर दिया ownership किसकी है मेरी है principal is the owner but goods भेज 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 रहा है agent तो agent भेज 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 रहा है जो non owner है हम क्या पढ़ रहे है यही पढ़ रहे है कि कब-कब non owner transfer कर सकता है ownership यहाँ पर कभी-कभी ऐसा होता है यह normal business है समझो मैं furniture का business करता हूँ मैंने furniture इसको भेज दिया इसने furniture आगे बेज दिया but मैंने इसको condition लगाय था generally अगर mercantile agent है ना इसको authority होती है to buy goods, to sell goods, to consign goods and to pledge goods अब समझो मैंने इसकी authority रोग दिया मैंने बोला था तुम बेचोगे तो सिर्फ 50,000 तक बेचना इसके उपर बेचने के पहले मुझ से पूछ लेना फिर भी इसने 30,000 के goods बेच दिया तो भी third party will become the owner अगर third party good faith में act कर रही है तो सो यहाँ पे third party को अभिकार मिलते है even if agent has exceeded his authority क्योंकि third party को थोड़ी सपना गिरेगा कि शर्मा जी ने इसको 50,000 के उपर बेचने को मना किये हाँ अगर उसको पता होगा वो good faith नहीं है तो he will not get the ownership but if he is not aware ऐसे केस में he will acquire the ownership even if agent has exceeded the authority ठीक है तो owner को होन है तो P but फिर भी non owner is selling the goods and even if he is exceeding the authority तो भी third party will acquire a good title तो भी दिया है कि even in cases where the agent acts beyond his authority provided condition satisfied होना चीए agent is in possession of goods or a document of title तो उसके पास possession होना चीए such position is with the consent of the owner तो यह owner नहीं principally consent से दिया है the agent sells in ordinary course of business natural course of business नहीं ordinary course में बेच रहा है तो जो goods की business कर रहा है वो goods बेच रहा है and the purchaser acts in good faith and no notice that agent had no authority to sell so in these cases the third party will acquire a valid title even if agent has exceeded the authority if it is in ordinary course of business फिर mercantile agent का क्या मतलब है तो mercantile agent means एक ऐसा वेक्ती जिसको authority है to sell goods to consign goods to buy and to raise money यह प्लेज करना good faith यह word बार बार आरा है तो good faith का मतलब है honestly whether negligently or not honestly उसको कुछ पता नहीं है गड़बड के बारे में document of title देख लिए sale by one of several joint donors जब joint donors होते हैं मिलके goods खरीदे मैं हूँ और मेरी एक friend है इलू हम दोनों ने मिलके एक car खरीदे थे Audi R8 अब ये car रखे हुई है मेरे पास इसने बोली शर्मा जी आप अपने पास रखो मैंने अपने पास रखा बाद में ले जाके मैंने ये पांडी जी को बेच दिया पांडी जी ने मुझे पूरा पैसा दे दिये और मुझे से car खरीद लिये पांडी जी is acting in good faith उनको नहीं पता है कि शर्मा जी को बेचने के अधिकार नहीं है उनके पास सिर्फ part ownership है तो ऐसी cases में पूरी ownership transfer हो जाएगी पांडी जी को सो मैं खुद का अधिकार तो बेची दूँगा बट इलू का अधिकार भी मैं sell कर दूँगा तो यहां पे भी सेम चीज है कि good faith होना चाहिए इसको good faith में होना चाहिए हाँ यहां यह जरूर है कि जो पैसा आएगा यह पैसे में मुझे इसको हिस्सा देना पड़ेगा साथी साथ अगर इस sale के करण कोई loss हुआ है तो damages भी पे करना पड़ेगा तो वो अलग बात है बट यह sale valid हो चुका है and third party gets the ownership हम क्या पड़ रहे है तो वही पड़ रहे है कब-कब एक वेक्ति owner ना होते हुए भी या यह वाले case में full owner ना होते हुए भी आगे वाले को ownership दे सकता है तो section 28 बताता है कि co owner के case में अगर एक वेक्ति के पास पूरा possession रखा है with the permission of co owner और purchaser good faith में without any notice अगर वो चीज़ खरीदता है तो buyer will get the good title ठीक है फिर sale of goods under voidable contract voidable agreement voidable contract में भी अगर contract cancel करने के पहले third party को हमने बेज दिया है तो contract avoid नहीं कर सकते हैं third party acquires a valid title शुरुवात में हमने यह पड़ा था अभी थोड़ी देर पहले voidable contract बताया था मैंने शायद मिटा दिया बट उसे में मैंने बताया था कि voidable contract में अगर मैं contract cancel करने का हूँ उसके पहले बेज दिया है तो third party becomes the owner of the goods फिर यह दो point sale by seller in possession after sale and sale by buyer in which seller has some rights देखते हैं so यह दो case है एक है sale by seller in possession possession किसका है seller का और बेचरा कौन है seller ही but owner कौन है owner is buyer ऐसे cases में भी third party will acquire a good title so seller है S buyer है B यह goods इसने बेच चुका है क्योंकि हम बोल रहें owner buyer है that means goods sell हो चुके है यह owner है फिर बिस seller के पास goods रखे possession seller के पास है गन्पती बप्पा है बप्पा बेच रहों है आपने बप्पा खरीद लिए 2000 रुपे आपने पे कर दिये इसके बाद मेरे दुकान भी रखे आपने बुले कि मैं कल ले जाओंगा क्योंकि अभी मुरत का टाइम आने का है अब मेरे दुकान में आया एक दूसरा अमीर विक्ती Mr. C इसने बुला मुझे ये वाली बप्पा की मुरती चाहिए जो अल्रेडी मैंने बेच चुका हूँ अब मैंने उसको बताया नहीं अगर मैं उसको बता दूंगा और फिर भी वो खरी देगा तो he will not acquire ownership बट उसको मैंने बताया नहीं उसको मैंने सिर्फ ये बुला कि भी यह 10,000 की मुरती है क्योंकि मुझे लगा 10,000 सुनके और चला जाएगा अब उसने 10,000 रुपे तुरंट मुझे पे कर दिया मैंने उसको तुरंट वो मुरती दे दिया यहाँ owner कौन थे आप और आपकी मुरती मैंने सेल कर दिया मेरे पास पॉसेशन रखा हुआ था ऐसे केस में buyer will get the ownership second buyer will get the ownership तो यहाँ ownership transfer हो गई C को यहाँ पे इसको सिर्फ good faith होना जरूरी है that means he should not be aware कि B is the owner he should not be aware अगर यही थोड़ा सा रूल बदलता है if he is aware कि B is the owner then we can take back his goods यह पहले chapter में आपको ही बताया हुआ है कि इसको राइटें रेम मिलता है that means he can take the goods but अगर इसको नहीं बता है he is not aware then he gets the ownership and he cannot take back the goods ठीक है तो इसको आप compare कर सकते हैं यह भी जो पूरे वीडियो से उसमें पूरा deep में बताया हुआ है यहाँ पर मैंने आपको फिर भी काफी deep में बताई दिया so यहाँ पर seller possession hold कर रहा है ownership buyer की है but फिर भी seller is selling it फिर से बेच रहा है वो so यह second sale है यह first sale और यह second sale so second sale में भी C को ownership प्राप्त हो रही है B damages जरूर ले सकता है but now he cannot cancel the contract damages ले सकता है ठीक है और इसी का opposite है sale by buyer in possession जहाँ पर owner कौन है तो owner is seller तो goods का possession ले गया उसने but ownership ले जानी बची थी ownership नहीं दिया था उसने सिफ goods लेके गया तो like sale और approval basis पर हो गया या फिर जब उसने market करके goods का position ले लिया है जिसमें हमने right of disposal reserve किये बट उसने फिर भी market करके goods का position ले लिया तो ownership नहीं मिली ऐसे cases में भी ownership है seller की बट उसने position ले लिया है position इसके पास रखा हुआ है और अगर ये इसको आगे third party को sell कर देता है C को इसने sell कर दिया इससे पैसा ले लिया और इसको sell कर दिया यहाँ भी C will get the ownership अगर वो good faith में contract कर रहा है तो ठीक है यहाँ भी condition ही कि मैंने इसको या तो goods दे दिया था या तो goods ना देते हुए मैंने document of title उसको दे दिया था और वो document को transfer करके ownership transfer कर दे रहा है ऐसे cases में C will get the ownership even if B is not the owner तो यह दोनों ही cases में ownership किसकी है तो यह वाले case में owner है B but बेच रहा है S तो non owner is selling the goods यह वाले case में owner है S but बेच रहा है B याने non owner is selling the goods हमारा topic वही है कब-कब एक वेक्ती non owner होते हुए भी goods बेच सकता है यह सबके diagram बने हुए है आपके पस deep में बने होंगे और उस time मैंने पुरा deep में समझाया भी हूँ इसको पुरा compare भी किये दूसरे cases से ऐसे ही same case first chapter में chapter number 10 में chapter number 10 जो आप पढ़ोगे उसमें same case है उसमें लेकिन यहां sale or agreement to sell का comparison किया है और यहां पे लिखा है C is aware that B is the owner so यह इतना सा फ़रक है वो छोटे से fact change हो जाने से पूरा answer बदल जाता है ठीक है so उसको पता है या नहीं पता है इसमें answer change हो जाएगा if he is aware that B is owner then he will not get the ownership but if he is not aware he is acting in good faith then he will get the ownership ठीक है so यह दोनो case है sale by seller in position after sale after sale का मतलब ही है जिसमें owner कौन है owner है buyer क्योंकि after sale बोल रहा है sale हो गया means buyer owner हो चुका है यहां sale by buyer in position जिसमें seller has some right तो यहां seller is the owner तो यहां पे property is not yet transferred to him तो property transfer नहीं हुई that means जहां पे seller is the owner अभी तक ownership buyer को नहीं मिली है फिर भी यहां पे बेचा है तो sale complete हो गया ठीक है फिर unpaid seller आगे देखेंगे यह भी और contract act में भी कुछ cases में बेच सकते हैं यहां दो case दिये हैं वैसे तीन case है जहां पे हम बेच सकते हैं एक तो unpaid seller वाले case है unpaid seller यहां पे आ गया इसमें भी तीन case है एक तो pledge वाले case दिये है pledge की case में समझो A ने B के पास goods गिर भी रखके आया pledge करके आया और loan वापस नहीं कर रहा है loan लिया था बट वापस नहीं कर रहा है तो B can sell the goods owner कौन है? बट B can sell the goods और यहां good fit के requirement नहीं होती यहां पर अगर उसको पता भी है कि यह इसके goods ने तो भी ownership जाएगी फिर दूसरा finder of goods can sell under certain circumstances कभी-कभी finder of goods बेच सकता है कब-कब जब उसको पहुचाने का खर्चा है two-third in value से ज़्यादा है या फिर जब perishable nature के goods हैं एक और case है इसमें कुछ contract act में तीन case है हाँ एक वो insolvency का case insolvency की case में C वाला जो है insolvency जिसमें official receiver होता है यह official liquidator होता है इसके पास owner के goods रख दिये जाते है वो insolvent हो गए तो उनके goods इनके पास रख दिये owner कौन है यह वेक्ति विजू भाव जो insolvent हुआ है बट फिर भी बेच रहा कौन है official receiver तो यहां भी third party will acquire the good title तो इसको ownership मिल जाएगी even if official receiver is not the owner यह non-owner है फिर भी ownership transfer होती है ठीक है बस खर्तम हो रहा है sale of goods यह इसको जल्दी करते हैं बहुत ही तीच क्योंकि इसमें कुछ हाई नही performance of contract इस पर question भी नहीं आएंगे performance of contract में question नहीं आएगा कुछ खास performance of contract में दो चीज़े है delivery of goods, payment of price delivery of goods में तीन प्रकार actual, symbolic और constructive actual delivery जो physically handover कर देते हम goods को जैसे mobile है मैं mobile बीचूंगा तो इसकी actual delivery होगी पर मैं अपनी car बीचूंगा तो car के actual delivery नहीं होगी ऐसा नहीं होगा car उठा के लागा लो लो पकड़ो उसमें actual नहीं होगी उसमें symbolic delivery होगी मैं car के आपको चाबियां दे दूँगा that means मैंने आपको means of obtaining possession दे दिया so document of title to goods भी transfer कर दिया तो it is as good as transferring goods तीसरा होता है constructive delivery जिसमें goods जाते हुए नहीं दिखते हैं बट फिर भी हम मान लेते हैं ownership, possession, control सब transfer हो गया जैसे हल्दी राम में आप cake खरीदने गए आपने cake का order दिया deliverable state में ready कर दिया उसने फिर आपको याद आया यार कुछ तो भी खरीदना रहे गया था फिर आप बोलते हैं काम करो cake अपने पास रखो मैं पैसा पे करता हूँ कुछ खरीद के थोड़ी चीज़े ले के आता हूँ इसके बाद मैं cake ले जाओंगा यहाँ ownership आपकी हो चुकी है goods are in deliverable state आपने हो सकता है पैसा भी दे दिया सब complete हो गया है बट फिर भी आपने goods लेके नहीं आये थे goods मही रहने दिये याद होगा आपको example याद है birdie main road आपकी friend का bird day है बस बस sandal खरीदना फिर खरीदना फिर sandal खरीदने आप वापस जा रहे हो लेकिन केक लेके जाओगे तो हल्वा हो जाएगा तो इसलिए आपने उनको बोला केक अपनी पास रखो यहाँ पे अभी तक वो hold कर रहा था as owner अब वो hold कर रहा है as agent of buyer अब वो owner नहीं रहा तो यहाँ पे हम मान लेते गुट्च की डिलिवरी हो गई इसको मुलते है constructive delivery constructive का मतलब ही होता है मान लेना, implied तो यह implied है constructive delivery तो जहाँ पे हल्दी नाम का एक case है जिसमें वो owner था बाद में उसने बेज दिया और अभी भी goods वहीं रखे हैं goods जाते हुए नहीं दिखेंगे पर फिर भी delivery complete हो गई तो where the seller who is in possession of goods जसुर जी के पास से एक car लेके आया अब वो बाद में बोलते हैं कि मुझे एक car बेचना है तो कोई खरीदार होगा तो बताओ मैं बोलता हूँ मैं इस खरीद लेता अब यहाँ actual delivery तो पहले हो चुकी है बट फिर भी sale हुआ है तो delivery होना चाहिए तो यहाँ भी constructive delivery होगी पहले मैं hold कर रहा था as Bailey as agent of that other person बट बाद में मैं hold कर रहा हूँ as owner तो जैसी मैं as owner hold कर रहा हूँ तो यहाँ पे position transfer हो गया ही मान लिया जाता है एं तीसरा case जब third person के पास goods थे वहाँ अभी भी रखे हुए हैं बट फिर भी वह अब agree करता है दूसरे के भीहाँ पे hold करना जैसे कि मैं हूँ शर्मा जी एक है गुपता जी मेरे goods x के go down में रखे हुए हैं मैं x को बोल देता हूँ कि गुपता जी आएंगे उनको goods दे देना गुपता जी ने इनको phone किये और x ने बुला कि ठीक आप आजो मैं आपके भिहाँ पे goods hold कर रहा हूँ तो जैसे ही इसने agree किया मैं आपके भिहाँ पे goods hold कर रहा हूँ हम मान लेंगे delivery हो गई पहले वो मेरे भिहाँ पे hold कर रहा था अब दूसरे के भिहाँ पे कर रहा है इसलिए इसको हम एक नाम और देते हैं इसको हम बोलते हैं delivery by acknowledgement या attornment यह acknowledge करके deliver होते हैं acknowledgement से deliver होते हैं यहां मान लेते हैं कि वो delivery complete हो चुकी है वो बात और है कि बाद में फिर actual delivery होती है बट अभी ही हम मान लेंगे कि goods deliver हो चुके है rules as to delivery simple है duty to deliver goods तो seller की duty होती है goods को deliver करना payment और delivery साथ साथ होना चाहिए basic rule है mode of delivery actual symbolic constructive तीन प्रकार की delivery part delivery general rule है part delivery करना नहीं चाहिए बट अगर फिर भी part delivery होई है तो ऐसे case में rule लगेगा part delivery पूरी की delivery मानी जाएगी जैसे समझो मैं हूँ मैं goods खरीदने जाता हूँ एक shop पे मैं खरीदने जा रहा हूँ 10 kg शकर अब shopkeeper जो है उसने दो किलो के ऐसे पांच packet बना दिया मैंने एक packet लेके आया और मैंने बुला कि एक काम करो चार packet के लिए मैं office से article को भीज देता हूँ उसके हाथ से भीजा दो आठ किलो मैं ले जाओंगा उससे चार आर्टिकल से हमाली कराएंगे अब मैंने एक packet लाया तो यह मेरे जिम्मेदारी है तो यहाँ डिलिवरी पूरे की हो चुकी है बट यहीं पर अगर similar case है जहां मैं 10 kg शकर खरीदता हूँ शौक कीपर को बोलता हूँ कि मुझे 10 kg शकर भेज दो वो बोलता है शर्मा जी अभी 2 kg है मेरे पास बाकी का 8 kg जो ह भी बची है तो रूल यह लगता है कि जब पाट डिलिवरी की गई है बट इस मेड इन प्रोग्रेस ऑफ दी होल डिलिवरी बट वो यह दर्शारी है कि वो पूरे गुट्स देना चाह रहा था ऐसे कि इसमें मान लिया जाएगा कि पूरे गुट्स डिलिवर हो चुके है व तो यहां पर सिर्फ ओनर्शिप और कंट्रोल ऑफ दो किलो ही ट्रांसफर होगा बाकि आठ किलो का नहीं फिर बायर का काम होता है उसने डिलिवरी मांगना चाहिए वो मांगेगा नहीं और सेलर नहीं देगा तो कुछ नहीं कर सकते तो वैसा सेलर कई बार खुद से भी भे तो ownership transfer कहां होती है तो उसके place of business यहां पर ownership transfer ही तो यहां से goods ले जाने के जिम्मेदारी किS 가장 होगी तो बायर की होगी तो इसलिए प्लेस अप्लिवरी होती है seller's place अगर goods ready हैं तो जहां पर goods रखें वहां से लाने की जिम्मेदारी हमारी है अगर कुछ और agree नहीं किया तो अगर कुछ और बोला है तो वैसा होगा उसने बोला है मैं घह तक पहुचा दूँगा तो वैसा होगा कुछ नहीं बोला तो यहां से लाने की जिम्मेदारी हमारी है फिर अगर goods future goods हैं तो जहां वो manufacture होंगे वहां से लाने की जिम्मेदारी हमारी है अगर कुछ और agree नहीं हुआ है तो फिर expenses of delivery and time of delivery time of delivery अगर decided है तो ऐसा होना चाहिए जैसे बोला है 10 तारीक को goods आएंगे तो 10 तारीक को देना चाहिए अगर time नहीं दिया सिर्फ date बता है 10 तारीक तो 10 तारीक को कोई भी usual business hours में delivery होनी होनी चाहिए फिर expenses of delivery goods को pack करना load करना यह सब खरचा that means उसको deliverable state में लाने तक का खरचा seller उठाता है unloading का खरचा है तो यह सब खरचा buyer उठाता है तो expenses of making delivery is born by seller and obtaining delivery is born by buyer तो यहां से obtaining delivery पूरी buyer की है goods in possession of third person तो acknowledgement से deliver होते है जो अभी उपर बताया expense of delivery वो यह अभी बताया मैंने कि seller की जिम्मेदारी है delivery देने की खरचे और obtaining delivery का buyer wrong quantity अगर कम delivery आई है तो पूरा reject भी कर सकते है जितना लाया उतना accept करो बाकी cancel भी कर सकते है access delivery है पूरा reject कर सकते है पूरा accept कर सकते है जितना मांगा उतना रखो बाकी cancel करो mixed goods है तो पूरा reject भी कर सकते है जितना मंगाया था उतना accept कर सकते है अगर इंस्टाल्मेंट में बोट्स दिए जाएंगे तो अगर एक इंस्टाल्मेंट में सोजाती है तो यहां पर contract voidable हो जाएगा फिर इसके बाद अगर आप अगरी इस्टाल्मेंट लेते हैं और यू केंसल डी contract ठीक है फिर delivery to carrier और warfinger अगर warfinger या carrier को goods दे दिया तो मान लिया जाता है कि buyer को goods दे दिये क्योंकि carrier becomes the agent of buyer ये तब की बात हो रही है जब आपने carrier का नाम बताया था जैसे अगर आपने बुला था buyer हो आप आपने बुला था मुझे सनी ट्रांस्पोर्ट से goods भेजो सनी पाजी के पास से तो सनी से भेजना चाहिए अगर आप जॉनी से भेजोगे हनी से भेजोगे तो ये वैलिड नहीं इसका इंशरंस मगरे करा लो अगर वो ये बताता नहीं है तो रिस्क ट्रांस्पर नहीं होगा इसको नाम देते हैं notice of shipment so seller should inform the B about the shipment उसने जानकरी देना चाहिए मैंने अगर उसने प्रापर जानकरी दे दिया इसके बाद B का अब रिस्क रहेगा अगर रास्ते में कोई भी डेटरीएशन आप दी गुट्स होता है तो यहां पे भी रिस्क होगा आप बायर का इसमें एक एक्ट्टी था जिसने बोला था मुझे आयन भेजो और ये आयन भेज होता है नमी होती है हवे में उसके कारण इस पर रस्ट लग गया था जंग लग गया था और इसलिए बीस को मना करता है बी बोलता है यह तो जंग लगा हुआ आयन है यह अनमर्चेंट अबले तो यह वापस ले जाओ लेकिन कोर्ट ने बुला कि नहीं यह जो रस्ट है जं रहे बाइर को अधिकार मिलता है गुट्स एक्जामिन करने का जब गुट्स मंगाया जाते है अगर गुट्स घर पर आके छोड़ दिये दाट डास नाट मीन हमने एक्सेप्ट कर लिया इसके बाद हम चेक करेंगे और अगर बताएंगे हम एक्सेप्ट कर रहे है तब एक् हम रिजेक्ट नहीं करेंगे विदिन रिजनेबल टाइम और विदिन अ स्पेसिफाइड टाइम तो हम मान लेंगे एक्सेप्ट कर लिया है अगर हमने रिजेक्ट किया है तो हमारी जिम्मेदारी नहीं है गुट्स वापस करने की तो हमने रिजेक्ट कर दिया उतना इन्फ fully reject कर रहा है, then फिर buyer के जिम्मेदारी होगी, to pay reasonable charge for the care and custody and neglect or refusal के कारण जो loss होगा, वो pay करने के जिम्मेदारी, तो अगर rightful rejection है, तो ये लगता है, wrong rejection है, तो ये लगेगा हमारे चैनल पर जाए, सब्सक्राइब करें, share करें, like करें, दो बार, like मत कर देना, ठीक है, दो बार, subscribe भी मत करना, हाँ, bell icon जरूर दबाए, चलो, ठीक है, right of buyer and unpaid seller, नाम है न, ये, चलो, ठीक है, चलो, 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 आगे बढ़ते हैं, बस बस, ये दू चैप्टर खतम, तो अपन बराबर चल रहे हैं, फिर एक गंटे में, अपना, अपना, कंप्लीट हो जाना चाहिए, partnership act, एक गंटे में, कंप्लीट करना पड़ेगा, so time के साब से अपन, प्रापर चल रहे है, contract act को अपन बगाएंगे, वो पता ही रहता है, जादे तर लोगों को, इसलिए उसको, पहले, हाँ, पहले, contract act में, बहुत पहले ले ले लेता था, और उसमें दिक्कत ही होती थी, बहुत slow चलता है, contract act, so अपने पहले, इसलिए company's act लिए, company's act भगाना गड़ पड़ हो जाएगा, इसलिए company's act को, पुरे डीप में, अपने थोरोली किया, फिर sale of goods act, partnership act, क्योंकि ये कम पढ़के, आपको ज़्यादा marks मिलेंगे, और contract act में, इतना सारा पढ़के, आपको कम marks मिलेंगे, और contract act कैसा है ना, आपको अच्छे से आता भी है, क्योंकि आप लोगों ने, बहुत interest से किया होता है नो, शुर्वात रहता है, नया नया law होता है, तो पहला पहला, law है, law है, वो बहुत अच्छे से करते हैं अपन, फिर धीरे-धीरे motivation कम होता है, तो actual revision आपको ये last part की ज़्यादा ज़रूरत होती है, तो इसलिए अपनने पहले ये देखे, ठीक है, फिर अपन देखेंगे बाकी भी, contract है भी देखेंगे, चलो, right of buyer and right of unpaid seller, इसमें right of buyer पर question आने के chance बहुत कम है, तो इसमें buyer के rights हमको ज़्यादा deep में नहीं पढ़ना है, एकदम simply देखते हैं, तो seller अगर breach करेगा, तो buyer को अधिकार मिलेगा, buyer breach करेगा, तो seller को अधिकार मिलेगा, so seller breach कैसे क्या कर सकता है, या तो उसने goods लाके दिये इच नहीं, या तो उसने मना कर दिया, repudiate कर दिया, या तो उसने गलत goods ला दिया, ऐसे कोई भी cases में, अगर उसने breach किया है, तो हमको right मिलेगा, एक तो goods नहीं लाया, तो suit for non-delivery, इसका जो भी damages से, वो हम claim कर सकते हैं, अगर कोई ऐसे goods हैं, जो एकदम ही unique goods थे, तो यहां हम even specific performance of contract claim कर सकते हैं, like कोहिनोर हीदा खरीदने का मैंने contract किया था, आगे वाला बेचने को तयार था, ताइम पर मना कर देगा, तो मैं उससे जबरदुस्ती performance claim कर सकता हूँ, breach of warranty अगर हुई है, या कभी breach of condition हुई है, but we are compelled to treat it as breach of warranty, तो यहां पर हम price का reduction claim कर सकते हैं, जैसे समझो मैंने mobile phone मंगाया था, अब mobile phone जो है, उसके screen तूटी हुई आई, और मुझे contract करने का, cancel करने का अधिकार नहीं है, उसमें लिखा था, you cannot cancel the contract, तो मैं damages claim करूँगा, तो damages में मैं उसको जो भी ठीक करने का खर्चा है, वो claim कर सकता हूँ, फिर अगर खर्चा इतना साधा है, कि पूरा उसका जो price है, वो खतम हो गया, पूरा mobile चूरा चूरा हो गया, चूरी चूरी नहीं, चूरा चूरा हो गया, तो ऐसे case में अब मैं पैसे ही नहीं पे करूँगा, क्योंकि पूरा ही loss हो गया है, फिर ये अजीब है तोड़ा, अगर loss exceeds the price, तो मैं चीज भी रख लूँगा, और पैसा भी claim कर सकता हूँ, जैसे मैंने second hand car खरीदा, अब समझो 50,000 में मिरे को मिल गई कार, उसमें फिर बाद में पता लगा कोई defect था, oil chamber होगरे फूटा था, और उसको ठीक करने को मिरे को 70,000 रुपे लग गया, तो 50,000 रुपे तो अल्रेटी मैं खरीद के पे करना था, और उसके अलावस 70,000 एक्स्टर लग गया, टोटल एक बीस हो गया, तो मैं उसको 50 तो पे करूँगे नी, बट रिपेर का खर्चा भी claim कर लोंगा, और कार भी रख लोंगा, तो यह भी अजीब है थोड़ा, बट यह सही है, क्योंकि फ्रॉड नहीं होना चाहिए, इसलिए ऐसा rule है, ठीक है, और साथ में, अगर कोई damages होते हैं, तो damages भी हम claim कर सकते हैं, अलग से, Anticipatory breach होगा अगर, Anticipatory breach means, नाई माने के पहले उसने बोल दिया, कि मैं contract perform नहीं कर पाऊंगा, यहां हमारे पास दो option होते हैं, we can either treat the contract as cancelled, and sue for damages, यह दिया है, cancel or sue for damages, या फिर either he can treat the contract as subsisting, वो मान सकता है contract चालू है, and wait till the date of delivery, फिर delivery की date पे फिर से हो सकता है, perform हो जाए, फिर से हो सकता है, breach हो जाए, फिर हो सकता है, impossible हो जाए, ठीक है, यह contract act में deep में देखेंगे, अपन क्या क्या cases हो सकते हैं, for suit for interest and recovery for the price, so अगर price कब recover करेगा, जब उसने कुछ advance पे कर दिया था, क्योंकि हम क्या देख रहे हैं, buyer is recovering price, तो buyer कब price recover करेगा, when he has already paid, advance, so he can recover that price, so simple है, अब हम देखते हैं, unpaid seller कौन है, unpaid seller यहने, वो एक दी, जिसको उसके goods का पूरा पैसा नहीं मिला, या फिर उसको पैसा मिला, in the form of check, bill of exchange, और वो dishonor हो गया, so he remains unpaid, unpaid seller को, कुछ अधिकार प्राप्त होते हैं, उसको दो प्राकार के अधिकार मिलते हैं, एक right against the goods, दूसरा right against the buyer, पर्सनली, goods के उपर जो उसको अधिकार प्राप्त होते हैं, उसको हम बोलते है right of lean, right of stoppage in transit and right of resale, ऐसे तीन अधिकार उसको प्राप्त होते हैं, against the goods, इसको हम एक डाइग्राम से समझते हैं, आपने बनाए होंगे बसे, जब हमने पूरा पढ़े थे टीप में, जब goods हम भीजते हैं, जब हम goods भीजते हैं, तो आपको पता है goods भीजा कैसा जाता है, तो एक seller होगा, ये buyer को goods send करेगा, ये goods हम ले जाके देते हैं, transportation company के office में, वहाँ से load होते हैं, टरक पे, फिर ये जाते हैं, आगे पहुचिंगे, इसके बाद यहाँ पर transportation company का office हो सकता है, नहीं भी हो सकता है, फिर यहाँ से goods प्राप्त करके लेके आता है, यहाँ पर goods जब तक हमारे पास हैं, तब तक हमको इत right मिलता है, इस right को हम बोलते हैं, right of lean, right of lean मिलता है, जब हमारा position है, हमारा position गया, और buyer का आने का है, इस बीच हमको मिलता है, right of stoppage in transit, जब तक हमको stoppage in transit का अधिकार मिलता है, और इन दोनों right के साथ में हम अधिकार एक और यूज़ कर सकते हैं, जिसको हम बोलते है, right of resale, यह अधिकार मिलता है, right of lean तब मिलता है, इसको हम एक नाम और देते हैं, right of lean means right to retain the position, जब आपके पास है goods तभी तद आप retain कर सकते हो, यह मिलता है आपको available, in case of cash sale, cash sale में मिलता है, credit sale में generally नहीं मिलता, बट मिलता है credit sale में only after expiry of credit period, और तीसरा मिलता है, in case of insolvency of buyer, तो यह तीन case में आपको rights राप्त होते हैं, ठीक हैं, तो यह समझते हैं, दूसरा right of stoppage in transit, इसको हम एक नाम और देते हैं, right to regain, यह resume the position, यह मिलता है सिर्फ एक case में, only in case of insolvency of buyer, insolvency of buyer की case में मिलता है, और insolvency का क्या मतलब है, यहां insolvency का मतलब है, commercial insolvency, commercial insolvency means, हो सकता है कि, court ने अभी तक उसको insolven घुशित नहीं किया, बट फिर भी, वज़र day to day activities में, अपने debts पे करने में समर्थ नहीं है, तो हम मान लेंगे हो, वो insolven हो गया है, अब हमको पता लगा है, गुप्ता जी के भी पैसे अटके हुए है, दुबे जी के भी पैसे अटके है, तीवारी जी के भी पैसे अटके है, किसी को भी पैसा नहीं दे रहे, तो हम मान लेंगे कि यह commercial insolvency हो चुकी, भले ही अभी तक court ने गोशित नहीं किया तो भी, so position जब तक हमारा है, तब तक हमको right of lean मिलता है, that means अगर आगे वाला हमको पैसा नहीं देगा, तो हम goods देने से मना कर सकते हैं, क्योंकि हम unpaid है, unpaid का मतलब है यहां हमेशा seller unpaid है, unpaid का मतलब है उसको पैसा नहीं मिला है, जैसे आपको भूक लगी, आपने आज टिफिन नहीं लाएं, और class इतनी लंबी चल रही है, तो आपको भूक लगी, तो आप नीचे जाते हैं, वहाँ पे एक आपको फल वाला दिखता है, उससे आपने सेव खरीद है, सेव होते है सफर चन, आपने खरीद लिये कि भी या, एक पाव सेव दे दो, उसने सेव तौला और रेडी कर दिया, बोलता है बाबुजी पैसे, आपने बोले आरे पैसे तो मैं भूल गया, मैं वो उपर से पैसे ला देता हूँ, आप सेव दे दो, तो वो सेव देगा नहीं आपको, वो बोले दा बाबुजी कोई जल्दी नहीं, आप पैसे ला लो, फिर आपको मैं सेव दे दूँगा, यहां पर राइट आफ लीन एकसरसाइस कर रहा है, वो एक टाइम पर मेरा स्टुडेंट था, तो उसको पता है, इन एक्जाम्पल्स का आस्थिकता से संबंद नहीं है, आपको कहले लगता है, हाँ, खूब खूब कमाते हैं, फल वाले, सच में, और इनको टैक्स वेक्स भी नहीं भरना पड़ता है, अब यहाँ पर वो राइट ओफ लीन एक्सरसाइज कर रहा है, इससे कोई परक नहीं परता, ओनर्शिप आपकी हो चुकी है, यहाँ ओनर्शिप आपकी है, क्यों? गुट्स अर इन डिलिवरेबल स्टेट, रेडी हैं, स्पेसिफिक गुट्स हैं, डिलिवरेबल स्टेट हैं, कॉन्ट्रेक किया, आप ओनर्शिप बन गए, रेडी भी एट पैक करके रखा भी उसने, सिर्फ आपको ले जाने नहीं दिया, तो उसने राइट ओफ लीन एक्सरसाइज किया, वो प्रजिशन नहीं दे रहा है, आपको भले आपकी ओनर्शिप है तो भी, क्यों, क्योंकि आपने उसको पैसा नहीं दिया, he is an unpaid seller, आप जाओगे पैसा दोगे तो आपको आपकी goods दे देगा, तो cash sale में पहला राइट ये उसको मिलता है, तो cash sale, दूसरा credit sale, credit sale में लेकिन तब मिलता है, जब credit period expire होगा, अगर बात हुई थी, कि शर्माजी आप टीवी ले जाना 10 तारीक को, यहाँ पे मिलको टीवी के delivery देने वाला था, और पैसा दे देना 30 तारीक को, यहाँ मैं पैसा देने वाला था, अब जब बात हुई है, कि इतने पिरेट तक के मुझसे पैसा नहीं मांगेगा, तो यहाँ उसको लीन नहीं मिलेगा, वो मुझे, अगर मैं समझो 15 तारीक को जा रहा हूँ, और बोल रहा हूँ, मुझे goods दे दो, टीवी दे दो, वो यह नहीं बोल सकता, शर्माजी पहले पैसे दो, क्योंकि बात हुई है, पैसा 30 को मिलेगा, सो 15 तारीक को उसको लीन नहीं मिलने आला, 20 को नहीं मिलने आला, 25 को नहीं मिलने आला, लेकिन हाँ 30 तारीक निकल गई, और मैं इसके बात जाओंगा, बोलूँगा मुझे गुट्स दे दो, तो वो पहले मुझसे पैसा माँगेगा, तो यहाँ उसको लीन मिलेगा, तो वैसे जनरल रूले जब तक के ग्रेडिट पिरेड है, तब तक लीन नहीं मिलता, लीन मिलेगा वेन दे क्रेडिट पिरेड एक्सपायर, जब क्रेडिट पिरेड एक्सपायर होगे, उसके बाद लीन का अधिका प्राप्त हो जाता है, तो अन्पेड सेलर, जब तक क्रेडिट पिरेड अथ तब तक लीन नहीं मिलता, इसलिए हमने बोला, प्रेडिट सेल में, उसको लीन मिलेगा, एन इंसल्वेंसी ऑफ बायर, बायर अगर इंसल्वेंट हो जाता है, तो ऐसे केसस में भी, लीन मिलता है, अन्दी गुड्स, अब यहाँ इंसल्वेंसी यहने वोई, मेरे गुड्स रेडि थे, मैंने बिल्कुल रेडि करके रखा, फिर तिवारी जी आते हैं, बोलते हैं, किसको गुड्स भेज रहें, मैंने बताया, पांडी जी को, तो वो बोले, पांडी जी को गुड्स बिल्कुल मत भेजो, वो पैसे नहीं देते हैं, और मुझे और 10-15 लोगों नहीं बता दिये, तो मैं मान लूँगा, वो इंसॉल्वेंट हो गया, तो यहाँ पर फिर मैं राइट ओफ लीन एक्सेसाइज कर सकता हूँ, फिर एक बार अगर समझो, मेरे हाथ से गुड्स जा चुके थे, और ट्रांस्पोर्टेशन कंपनी का पोजेशन है, तब तक ट्रांसिट चालू होता है, तो ट्रांसिट में मैं रोख के गुड्स वापस मंगा सकता हूँ, अगर गुड्स निकल चुके थे, तो भी मैं बोल सकता हूँ, सनी पाजी वहीं रुप जाओ, और गुड्स मुझे वापस लाके दे दो, जब हमारे हाथ से निकल चुके हैं, बट इंपोर्टन चीज है, बायर का पसेशन नहीं आना चाहिए, अगर समझो, बायर बीच में आके यहाँ पी गुड्स लेके चला जाता है, यहाँ आके गुड्स लेके चला जाता है, तो यही पर मेरा लीन खतम हो गया, लीन और स्टॉपज इन ट्रांजिट खतम हो गया, सो स्टॉपज इन ट्रांजिट अभी तक मिलेगा, जब तक के बायर का पसेशन नहीं आया, मेरा पसेशन गया और बायर का नहीं आया, अगर मेरा पसेशन नहीं गया, तो lean मिलेगा मेरा position गया तो stoppage in transit मिलेगा यह तब लगता है जब independent carrier है अगर buyer का truck है तो stoppage in transit नहीं मिलेगा क्योंकि उसका truck है that means उसको goods मिल चुके हैं अगर इसने आगे sell कर दिया है समझे इसने sell कर दिया तो भी क्या मुझे lean और stoppage in transit मिलता है आंसर है हाँ मुझे मिलता है so lean और stoppage in transit defeat नहीं होता आगे sell कर देने से लेकिन defeat हो जाएगा दो case में एक except एक case में defeat हो जाएगा जब उसने पूछ के sell किया था उसने मुझे पूछा था and seller seller consent seller यहने अपनी case में यह seller ने consent दिया है तो यहाँ पर राइट और stoppage in transit और lean defeat हो जाएगा उसने मुझे पूछा था शर्मा जी गुट्स आगे बेज दू क्या मैंने बूला बेज दे और उसने पूछ के बेचा है तो अब lean नहीं मिलेगा या फिर दूसरा case जब मैंने उसको एक document of title ट्रांसपर किया था और उसने document of title के basis पे sell किया है तो ऐसे case में भी lean or stoppage in transit खतम हो जाएगा नहीं तो subsell से या pledge से lean or stoppage in transit खतम नहीं होता ठीक है यह सब दिया हुआ है तो मैंने पुरा एक साथ बता दिया आपको exception है दो case में खतम होगा जब seller से पूछा था या फिर जब seller ने एक document of title दिया था और वो document of title उसने आगे ट्रांसपर कर दिया साथे साथ right of resale मिलता है right of resale का मतलब है कि वो फिर से बेच सकता है भली एक बार उसने बेच चुका है but again he can sell the goods यह बेचे जा सकते हैं अगर perishable nature के goods है तो without notice and other perishable नहीं है other goods है तो after notice to buyer उसको बता के कि भई इतने दिन में पैसा भीज दो नहीं तो मैं आगे बेच दोंगा ठीक है इसके बाद अगर पूरा पैसा नहीं आया बेच के भी पूरी वसूली नहीं हुई then also buyer remains liable for the remaining money ठीक है तो ऐसा है और यह तो simple right है फिर right against buyer क्या क्या ले सकते एक बार goods के rights अगर चले गए तो भी buyer पर आप case file करके price recover कर सकते हैं damages recover कर सकते हैं for non-acceptance damages recover कर सकते हैं for cancellation of contract अगर यह anticipatory breach है तो anticipatory में यह वाला रूज लगेगा before the date of delivery यह सब बनाया हुआ है आपके पास diagram के साथ और interest and special damages claim कर सकते हैं तो यह तो general वाले rights हैं auction sale बस 2 minute में खतम कर लेते हैं और break लेंगे auction sale auction sale में इस नीलामी के सर यह जब चीज बेची जाती है तो अगर मैं नीलाम कर रहा हूँ कोई चीज में यह बेच रहा हूँ तो मैं बोली लगाँगा सबसे पहले तो मैं क्या करूँगा मैं एक advertisement दूँगा जिसमें लिखा रहेगा यह जगे पे इतने इतने बज़े auction होने वाला है फिर लोग वो देखके आएंगे डिलिवरेबल स्टेट में है तो तुरंट सेल हो जाएगा फिर यहां पे अगर सेल लॉट्स में रखे हैं गुट्स अलग-अलग लॉट्स में है तो हर एक लॉट्स सेपरेट सेल का contract होगा फिर सेल कैसे complete होगा by fall of hammer जब तक के hammer fall नहीं होता अगर उसने पहले से बोला है कि मेरे बदले कोई वेक्ति बोली लगाएगा तो मैं खुद या मेरे जगे कोई और बोली लगाएगा तो वो कर सकता है नहीं तो सेलर शुड नॉट बिद हिंसल और apply any person and auctioner should not take bid from any such person जो seller या उसके बिहाब पर बोली लगा रहा है फिर pretended bidding ये भी गलत है जैसे मैंने अनू और मुकू को बिठा दिया और बोला कि तुम बोली लगाओ सिर्फ प्राइस रेस करने को या अनू और मुकू क्या है तो सिर्फ प्रिटेंड बिडर्स हैं पफर है यह इन लोग सिर्फ बोली बढ़ाने का काम कर रहे है और बाद में जब तीसरा विक्ति बोली लगाएगा तो यह दोनों शान्त बढ़ जाएंगे रिजर्फ प्राइस यह तब लगाते हैं जब हमको लगता है कि लोग कम में खरीद लेना चाहते हैं तो हम एक प्राइस रिजर बाद में मार्केट में जाके 20,000 में बेज देंगे और फिर 15,000 की पार्टी करेंगे तो ऐसे केसस में मेरा नुकसान हो सकता है तो मैं इससे बचने के लिए या तो खुद का एक राइट टू बिड रख लूँ या फिर रिजर्फ प्राइस लगा सकता हूं अपसेट आपके कार बेचने को निकाला था मैंने और किसी ने अफवा फैला दिया जिसने भी कार खरीदा उसकी वाइफ की डेथ हो जाती है तो ऐसे केसस में फिर वह मेरा सेल फेल हो गया तो एक्जाम्पल है बढ़ब भी सकती है वैल्यू तो मान लोग कि फेल हो गया या फिर आप या किसी ने बोला बॉम लगा हुआ है प्रिमैसस में और भाब गये सब लोग तो यह क्या है यह भी एक प्रकार का डैंपिंग है डैंपिंग या तो पॉइंटिंग और डिफेट्स या फिर टेकिंग इंटिंडिंग बायर फॉर्म अवे फॉर्म दे प्लेस ऑप ऑक्शन स पफर याने वही अनु और मुको जिनको हमने जूटी बोली लगाने को बिठाया है टैक्स का बोज किसके उपर आएगा जनरल रूल है बायर के उपर आता है जो वेक्ति खरीदता है अगर आप भी कोई चीज़ खरीदर है समझो आपने मोबाईल खरीदा तो उसमें जो जी भी उसी का होगा बट आप चाहो तो आप आपस में एगरी कर सकते हो टैक्स का बोज कौन बेर करेगा कुछ बेर नहीं किया कुछ नहीं लिखा है तो हम मान लेते हैं कि बायर इसको बेर करेगा ठेक है तो यह खतम होता है आपका सेल अगर्ट सेक्ट फिर पाटनेशिप एक एक ब्रेक छोटा सा पांच मिनिट का लेंगे ज्यादा से अधा बाकी जरुरत नहीं है यह पांच बज़े तक तो खतम ही करना है न गाना हो गरे नहीं गलाव ऐसी तकलीव दे रहा है सुबह से बोल रहा हूं मैं बग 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 तो देखते हैं तो ठीक है देखते हैं और फिर कॉंट्रेक्ट एक्ट बस खतम थोड़ा बहुत अमिंड्मेंट्स की बारे में बता देंगे चलो सो ब्रेक ले लेते हैं आदे गंटे का दो बच कर चालीस मिनिट ले लो क्या नहीं दो बच के चालीस मिनिट चलो ठीक है जल्दी जल्दी जाकर खाना पीना निट टा क्या जाओ अब आप्टरों फ्रेंट्स यह सा है हम लोग अब पार्टनेशिप आट के बारे में चर्चर करेंगे तो पार्टनेशिप एक में सबसे पहले पार्टनेशिप क्या है तो पार्टनेशिप इस दे रिलेशन्शिप बेविन टू और मोर परसंस एक या एक से ज्यादा एक तो नी दो या दो से ज्यादा लोग मिलके एगरी करते हैं तो क्या एगरी करते हैं तो एगरी करते हैं त of a business, एक business होना चाहिए, carried on by all, और any of them acting for all, so partnership ये एक relation है, it is a relationship between persons, so रिष्टे को हम partnership बोलते हैं, जो कि लोगों ने agree किया है, एक agreement से बनता है, contract होना चाहिए, जिसमें sharing of profits होना चाहिए, business होना चाहिए, business can be carried on by all or any of them acting for all, so सबसे पहली चीज़ है, relation between persons है, so वो जो रिष्टा है, इसको हम partnership बोलते हैं, जैसे मैं हूँ, मेरी फ्रेंड है दिपिका, एक और फ्रेंड है केटरीना, तो हम तीनों के भी जो रिष्टा है न, वो रिष्टा partnership है, अब यह जो रिष्टा है न, यह रिष्टे के कोई रूप रिखा नहीं होती, यह सिर्फ feel किया जा सकता है, relations जो होते हैं, यह concrete नहीं होते हैं, यह सिर्फ निराकार होते हैं, जैसे आप और आपके friend है, आजू आजू बेटे हैं, दोनों के बीच एक relation है, वो रिष्टा हमको देख के नहीं पता लगता, दोस्ती का है जो रिष्टा है, अरे दोस्ती का, जो दोस्ती का रिष्टा है यह देख कर पता नहीं लगता, लेकिन हमको अगर पहचान देना है, तीन दोस्ते हैं, तीनों दोस्तों को अपना एक group बनाना है, तो उसका एक group का नाम रखते हैं, एक अलग पहचान देते हैं, वैसे ही यहाँ पे भी, क्यूंकि हमारी फर्म में partners के बीच के relation का कोई आकार नहीं होता, तो उसको आकार देने के लिए हम एक फर्म का निर्मान करते हैं तो फर्म एक एक पुड़ा कॉंक्रीट रूप होता है रिलेशन्स का तो एलिमेंट्स ऑफ पार्टनेशिप में यही चीजे निकल के आती है जो हम इसके section 4 में पढ़ते हैं कि it is a relation between persons who have agreed to share the profits पार्टनेशिप नहीं कर सकता कॉंट्रेक्ट नहीं कर सकता तो कम से कम दो वेक्तियों का होना अनिवार यह होता है then maximum कितने लोग होंगे तो यह चीज़ कंपनी जाक में लिखिए कि maximum लोगों की संख्या 50 से जादा नहीं होना चाहिए बाकि partnership act is silent on this point वो कुछ नहीं बोलता बट companies act बोलता है 50 maximum होंगे agreement से बनेगा contract होना चाहिए without contract नहीं हो सकता business होना चाहिए business can be carried on by all or any of them acting for all and sharing of profit भी होना चाहिए यह 5 features में से sharing of profit जो है यह एक prime of इसी evidence है that means इसको देखके हम बोल सकते हैं कि हाँ क्योंकि sharing of profit है तो partnership हो सकती है but it is not the conclusive test so what is conclusive test is the mutual agency अगर एक व्यक्ति अपने कारियर से दूसरी व्यक्तियों को bind कर सकता है अगर समझो केटरीना कुछ contract कर लेती है third party के साथ तो इस contract से अगर दिपिका और मैं भी bind हो जाते हैं वैसे ही अगर दिपिका कुछ contract कर देती है third party के साथ तो उसके साथ केटरीना और मैं भी bind हो जाते हैं वैसे ही मैं अगर कुछ contract करता हूँ तो उससे केटरीना दिपिका सब bind हो जाते हैं that means हमारे बीच partnership है मेंस अगर एक व्यक्ति अपने कारिया से दूसरे व्यक्तियों को बात भी कर सकता है और वो दूसरे व्यक्तियों के कारिया से बात भी हो जाता है तो हम बोलेंगे partnership है सो partnership का यही true test है mutual agency जिसके उपर आपको question आने वाला है आ सकता है section 6 बताता है कि जब भी आप ध्यान रखते हैं कि कौन कौन सी जब भी आप ध्यान रखते हैं कि partnership है या नहीं तो यह business कौन कर रहा है parties की conduct कैसे है control of property किसके हाथ में accounts कैसे maintain करते है पत्र वेभार कैसे होता है distribution of profit क्या होता है वैसे ही जो main elements है यह 4 elements है यह दोनों एक है यह दूसरा element तीसरा और चौथा इसमें से ही जो पहला तीसरा element है यह एक primophysy test है but it is not the conclusive test conclusive test fourth element है which is the out of the fourth element the third element that is sharing of profit is important but it is not conclusive what is conclusive is the mutual agency यह चीज़ सबसे पहली बार एक case हुआ था Cox vs Hickman उसमें बताया हुआ था आपको याद होगा हो case याद है एक व्यक्ति होता है जो business properly manage नहीं कर पाता है तो creditors जो होते है इन लोग agree करते हैं कि हम तुमको manage करने में help करेंगे बड़ यहां पे binding power नहीं होता creditors अपने कार्य से इसको बाध्य नहीं कर सकते उसी प्रकार से यह अपने कार्य से creditors को बाध्य नहीं कर सकता बाकि इसमें agreement भी होता है इसमें business भी होता है इसमें sharing और profit भी होती है जो भी पैसा कमाएगा उसमें कुछ percentage sharing करके वो अपना जो date है वो खतम करेगा या agree किया होता है तो सब चीज होने के बाद भी या partnership नहीं है क्योंकि बाद्य करने वाले जो अधिकार होते हैं वो नहीं है अगर एक वेक्ति अपने कारिये से दूसरे को बाद्य कर सकता है और वो दूसरे के कारिये से बाद्य हो जाता है तब partnership होती है बट यह चीज अगर missing है तो partnership नहीं होग जैसे कि creditor को अगर हम share of profit देते हैं, जिससे वो interest और part payment of principle को खतम करते जाता है, तो ये भी partnership नहीं है, because creditor cannot bind the other party by the act of, by his own act, उसी प्रकार से employees को कही बार remuneration दिया जाता है share of profit, कि आप जितना भी sale करोगे उससाब से आपको 10% profit में share मिल जाएगा, ये भी sharing of profit है, बट यहाँ भी binding relation नहीं होते हैं, वैसे ही bonus दिया जाता है workers को, कभी-कभी जिस partner की death होगे, इसकी widow और children को भी पैसा दिया जाता है, even after death, जब तक account settle नहीं होते हैं, तो भी partnership नहीं है, क्योंकि बो लोग अपने कार्या से, बाकी के partners को bind नहीं कर सकते हैं, और previous owner क कई बार goodwill थोड़ा-थोड़ा करके profit sharing के रूप में pay किया जाता है, यहाँ भी previous owner cannot bind the original partners by their own act, और इसलिए जो partnership है, वो इन cases में missing होगी, ठीक है, तो missing क्यों है, क्योंकि mutual agency नहीं है, so true test canical कहता है, तो mutual agency, so mutual agency is the underlying or cardinal principle, जिसके कारण हम बोल सकते हैं कि हाँ, यहाँ पे partnership है, अगर mutual agency नहीं है, तो partnership नहीं है, फिर types of partners, active partner, जो actively participate करता है, dormant या sleeping, जो काम में कुछ participation नहीं करता हो सकता है, कि वो internally कुछ काम कर रहा है, बट वो लोगों को पता नहीं होता, day to day working में participate नहीं करता है, nominal partner, जिसना सिर्फ नाम use करने दिया है, कि आप मेरा नाम use कर सकते हो, औ उसके बदले कई बार वो goodwill के रूप में पैसा लेता है, बट वो कुछ पैसा लगाता नहीं है, क्योंकि वो नाम दे रहा है, वो ही बहुत बड़ी बात हो जाती है, sub partner जिसमें एक वेक्ति ने अपने हिस्से का कुछ हिस्सार share करने की बात किये, जैसे कि हम तीन partner है, इसमे जैसे मैं अपने हिस्से का 10% share कर रहा हूँ इलियाना, जो यहाँ पी इलियाना becomes a sub partner, फिर sub partner एक्चुल में partner नहीं बनता, उसको कोई interfere करने का business में participate करने का अधिकार नहीं होता, एन partner पर stopper or holding out, जब आप हैं, आप सम्झो दो जन हैं, दो जन partner हैं, आप जाके एक शॉप मे बताते हैं कि शर्मा जी हमारे partner है, और मैं भी यहीं खड़ा हूँ और मैं मना नहीं करता हूँ, तो that means मैंने यह दर्शाय shopkeeper को कि हां मैं partner हूँ, इस basis पे इसने अगर उधारी दे दिया, कोई credit पे sale कर दिया, goods बगर, यहाँ पे इसने यह सुनते हुए उधारी दिया कि मैं मैं partner हूँ, और मैं यहीं पे खड़ा था, तो मेरा काम था मैंने मना करना चाहिए, बट मैं अगर मना नहीं करूँगा, तो यहाँ पे मैं stop किया जाओंगा from denying the fact later, तो मुझे मुकर ने नहीं दिया जाएगा, तो यहाँ पे मुझे partner मान लिया जाता है, only for this particular person जिसने यह सु कोई दिया है, पूरा पढ़ के नहीं बताता, पता है आपको, types of partnership ऐसे चार प्रकार दी हैं, बट जो दो important प्रकार है यहाँ पर बताया हुए है, so partnership at will and particular partnership, ऐसे एक और होती है general partnership और एक partnership for fixed period, so partnership at will यहने वो होता है, जिसमें important है ध्यान रखना, जिसमें कैसे खतम होगी partnership य पताते हैं, ना उसमें tenure बताया है, date बताया है, ना ही उसमें कोई तरीका बताया है, अगर कोई तरीका भी बता दिया, तो it is not a partnership at will, अगर हमने ये भी बोल दिया कि हम लोग सब मिल के बैठेंगे और फिर जाके हम partnership को खतम करेंगे, तो ये भी partnership at will नहीं है, at will का मतलब है ज उस date से partnership खतम हो जाती है, और अगर कोई date नहीं लिखी है, तो जैसे ही सब को notice प्राप्त हो जाएगा, तो partnership खतम हो जाएगी, ठीक है, फिर particular partnership, जो कि एक particular adventure या undertaking के लिए की जाती है, जैसे कि हमको पुल बनाने है, आदिवासी, गोवारी, शहीद, उड़्डान, पुल, तो पूरा ही construction हम, partnership में कर रहे है, तो general partnership, वैसे fix period यहने है, जिसमें हमने time लिख जया, दो साल हो गया, पात साल हो गया, तो यह fix period हो गया, partnership property में क्या क्या आता है, तो partnership property के लिए हमको balance sheet देखना पड़ता है, partnership में जो originally इन लोगों ने लेके आए हैं, जो भी assets हैं, जो भी property है, cash है, बूर्सफ partnership property है, दूसरी चीज़, जो cash था, यह cash को use करके कुछ खरीद लिया है, तो यह भी partnership property है, तो पहनी चीज़, जो भी originally brought into the firm, यह, दूसरा, which is acquired from the money belonging to the firm, and तीसरा, goodwill, goodwill is also the partnership property, so goodwill जो होती है, यह भी property होती है, तो तीन चीज़, जो common stock में originally लेकिया है, दूस जो acquired with money belonging to the firm, and तीसरा, goodwill of the firm, अगर हम partnership की property use करेंगे, तो it should be exclusively used for the purpose of business only, subject to the contract between partners, अगर कुछ और agree किया है, तो ऐसा होगा नहीं, तो सिर्फ business के लिए use होना चीज़, अगर हमने एक car खरीद हैं, जो शादियों, इमंपार्टियों के order लेने के लिए है, तो हमारे car का प्रय योग उतना ही होना चाहिए, हम उसको personal use के लिए गुरूमने फिरने के लिए नहीं ले जा सकते, फिर registration of firm क्या जरूरी होता है, तो answer is no, it is optional, अगर आपको register करना है, तो आप के अगर होगे, तो आप जो भी partners है, ये तीनों partners, registrar of firms के पास application करेंगे, अलग-अलग state में, online application होती है, इसके बाद इसके साथ documents देना पड़ता है, partnership deed, वैसे deed is not compulsory, बट जब आप वैसे writing में होना भी जरूरी नहीं है, even oral agreement is as much enforceable as a return partnership deed, बट return होना जरूरी हो जाता है, जब आप registration करवाना चाहते है, या फिर जब आप income tax निकालना चाहते है, income tax का उसका assessment करते है, जो भी form है, प्लस जो भी fees है, यह सब भरके हम ROF में जाके जमा करते हैं, या तो हम personally जाए तो भी चलता है, नहीं तो हमने deed बना लिया, sign कर लिया, notary के सामने, और इसको post से बेच दिया, तो भी चलता है, इसके बाद अगर सब चीज सही है, तो ROF will issue a certificate, certificate of registration में पूरी detail लि लिखी हुई है, हमने application हो सकता है, पहले किये थे 10 तारीक को, 20 तारीक को certificate मिला, लेकिन हमको प्राप्त हुआ वो 25 को, तो date जो यहां लिखिये 20 तारीक, वो हमारे final date होगी, registration जरूरी तो नहीं होता, बट अगर आप registration ना करो तो तीन प्रकार की disabilities हो जाती है, एक तो आप सकते हैं, तो अगर कोई counter claim में आपको किसी को 5000 देना था, 3000 लेना था, तो आपको 5000 देना पड़ेगा, आप सेट-off करके सिर्फ 2000 पेकर वा ऐसा नहीं कर सकते, if your firm is not registered, फिर firm इसलिए registration कर लेना जादा बहतर होता है, नहीं तो वैसे बाद में भी कर सकते हैं, लेकिन अगर दिया हुए, registration वैसे compulsory नहीं है, फिर भी आपको करना है, तो आप detail उसमें file भेज़ दो, register और फिर आपको एक certificate बना के देगा, अपने sign के through, पर time of registration ऐसा कोई time नहीं लिखा है, लेकिन आपको case file करना है, तो case file करने के पहले registration होना जरूरी है, तो आपका suit dismiss कर दिया जाएग suit between firm and third parties, हम third party पे case file नहीं कर सकते, ध्यान रखने वाली बात है, third party हमारे उपर case file कर सकती है, and set of claim नहीं कर सकते, फिर यहाँ एक दिया नहीं है, एक और important चीज है, जो आपके short notes में छूड़ गई है, मैं आपको बता जिता हूँ उसको, उपर उपर जितने काम के उतनी, consequences of non registration इसके कुछ exceptions है, जो important है, तो short notes में रह गए हैं, exceptions, आपको याद होंगे विसे, याद है क्या, exceptions है, that means in cases में आप register ना करते हुए भी claim कर सकते है, so, जैसे कि सबसे पहली चीज है, कि अगर आप firm को बंद करना चाहते हैं, dissolution करवाना चाहते हैं, तो dissolution के लिए आप case file कर सकते even if the firm is not registered, and even for dissolved accounts, अगर कंचल कर dissolution हो चुका है, तो आगे वाला पैसा नहीं दे रहा है, तो आप वहाँ पे भी case file कर सकते है, so, dissolution के लिए कर सकते हैं, दूसरा, अगर आपको 500 रुपे तक का कोई case file, sorry, 100 रुपे का, 100 रुपे का case file करना है, तो 100 रुपे का case file आप कर सकते है small causes court में हो case जाना चाहिए, and इसके अलावा उसको recover करने के लिए जो भी खर्चा है, वो भी आप recover कर सकते हैं, so, आपको 100 रुपे का case file करने को 5000 का खर्चा आया, तो वो भी recover कर सकते हैं, तो अजीब है तोड़ा, बढ़ है, फिर तीसरा, जो essay rights है, जो की otherwise than out of contract arise हुए है, उस कि हमारे दुकान से सल्मान खान ने एक चांदी की कटोरी अंटा के चला गया, अब हमने ये देख लिया, हमने उसके उपर case file किया, तो ये case किया जा सकता है, क्योंकि ये कोई contractual right नहीं है, contract वाले right हम enforce नहीं कर सकते हैं, ये non contractual है, कोई चोरी करेगा, हम आर्पीट करेगा, उसके case कर सकते हैं, लेकिन contract के पैसे नहीं देगा, वो पान खाया था, उसके पैसे नहीं देगा है, उसके लिए case file नहीं कर सकते, third party case file कर सकते हैं, फिर ऐसी जगे पे case file कर सकते हैं, जहाँ पे registration of form की ज़रत ही नहीं होती, क्योंकि हमारा कानून ही नहीं लगता, या फिर ऐ ऐसी जगे पे जहाँ पे exemption दिया गया है, registration से, by state government, वहाँ पे भी आप case file कर सकते हैं, जो भी चीज लिखे हैं, वो बिल्कुल सही है, ऐसा माना जाता है, और इसलिए यह हमारी जिम्मेदारी होती है, कि अगर कोई changes होते हैं, तो वो भी हमने inform करना चाहिए, रेजिस्टर के पास alterations का एक point आपको main book में देखने को मिलेगा, तो यहाँ पे नहीं दिया है, क्योंकि वो बहुत काम का नहीं है, alteration फिर अगर आपके main place of business का हो, name का हो, या फिर nature of business हो, तो यह सब चीज़े inform करना है, partners का नाम change हो रहा है, partners का place of business change हो रहा है, place of residence change हो रहा ह पार्टनर का आना जाना ये भी inform करना पड़ता है, और अगर minor को आपने जोड़ा था, तो minor जब major हो जाएगा, तो उसको भी inform करना पड़ता है, within a period of six months, कि वो partner बनना चाहता है, या हटना चाहता है, जो भी उसका decision होगा, छे मैने मिलेना पड़ता है, अगर उसने कुछ न तीन महने तक की सजा हो सकती है, साथ में fine भी हो सकती है, so ऐसा है, simple, relations of partners, relations of partners में, यहां तक कोई doubt है, तो पूछ सकते हैं, छोटी छोटी chapter है, एकदम ही हलके फूल के, यह तो अपन main class में पढ़ते हैं, तो एक class में खतम हो जाता है, registration of firm का chapter एक class में खतम हो जाता है, so relations of partners, इसमें हमको देखना है, इन दोनों के, इन partners के जो बीच के relations है, वो कैसे होते हैं, यह हम देखेंगे, और इनके third parties के साथ क्या रिष्टी create होते हैं, वो देखेंगे, तो दो प्रकार के relation है, एक तो समझो, केटरीना है, दिपिका है, और मैं हूँ, हम तीनों के बीच का यह रिष्टा है, यह रिष्टा क्या कहलाता है, और यह partnership कहलाता है, तो इसमें क्या rights and duties हमारे बीच उत्पन्ना होती है, यह देखना है, एक यह चीज़, और दूसरा हम को देखना है, कि third parties के साथ अगर हम कोई contract कर रहे हैं, तो क्या rights and duties हम सब की उत्पन्ना होती है, towards that third party, तो पहले हम आपस के rights and duties की चर्चा करेंगे, mutual rights and duties, तो mutual rights and duties वैसे तो govern की जाते है about the partnership deed, deed में हमने जैसा लिखा है, वैसा होगा, और अगर हमने कुछ नहीं लिखा है, या कोई specific agreement ही नहीं है, तो फिर section 9 से 17 of the partnership act apply होते हैं, जो बोलते हैं कुछ general से rights है, right to take part in the conduct of business, हर व्यक्ति को अधिकार होता है, वो business में participate कर सकता है हर partner को, दूसरा right to be consulted, उसको पूछना चाहिए, कोई भी decision ले रहे हैं उसके पहले, ज्यादतर decisions majority से हो सकते हैं, सिर्फ 4 decisions fundamental nature के होते हैं, जिसको unanimous consent लगती है, जैसे कि अगर आप minor को add करना चाहते हैं to the benefits of partnership, तो unanimous consent चाहिए, आप को यह normal admission भी करना चाहते हैं, तो unanimous consent से admit किया जा सकता है किसी partner को, फिर nature of business change कर रहे हैं, तो फिर आपको जरूरी हो जाता है, वहाँ पे भी हर partner की consent लेना, और सब partner अगर बनाना है, तो वहाँ हर partner की consent लेना जरूरी हो जाता है, ठीक है, फिर right to, access to, books, books देखने का अधिकार हो यह एक right हो गया, right to share in the profits, profits का अधिकार होता है, अगर कुछ agree नहीं किया है, तो यह profit जो है, यह equal रहेगा, अगर कुछ और agree किये तो ऐसा होगा, कुछ agree नहीं किये, तो profit का अधिकार जो है, वह equal होता है, right to interest on capital, यह भी ध्यान रखो, profit includes negative profit, अगर हम profit की बात कर रहे हैं, तो last भी उसमें include होगा, अभी तो कुछ लोग चले गए वैसे, आएंगे फिर से, so, जो back चोड़के गए वो तो आएंगे ना, हम back चोड़के थोड़ी जाएंगे, back, अच्छा, इनके back है, अच्छा, एठीक है, नहीं, वो हमेशे ही होता है, और इसलिए मैंने पहले company law ले लि करना गरम और आज, पता नहीं क्यों, ठीक है, चलो, so, profit share, और साथ में lost का भी share, so, profit includes negative profit, ये भी के चुग है, आ रहा है क्या, आ रहा है, इन लोगों ने अपने तरफ कभी होंगे है, ठीक है, वो देको पंखा, ठीक है, ठीक है, जाओ दिया, interest on capital, interest on capital कभ मिलता आपको, अरे धान दो, capital पे interest कभ मिलेंगा, deed में नहीं लिखा तो, अच्छा, और profit रहा तभी मिलेंगा, बस, loan का interest जो advance का, ये आपको कभी भी मिलेगा, नहीं agree किया तो भी 6% मिलेगा, losses में भी मिलेगा, ठीक है, right to indemnity होता है, नुकसान की भरपाई करना, अगर समझो, किसी एक partner ने fraud किया, दोकदड़ी किया, उसके करण हमारा नुकसान हो रहा है, तो हम उससे indemnity claim कर सकते हैं, right to prevent the introduction of new partner, नया partner ला रहे हैं, तो सब लोगों से consent लेना जरूरी है, किसी ने भी मना कर दिया है, तो नया partner नहीं जुड सकता, right to retire, हर वेक्ति को अधिकार होता है, वो retire हो सकता है, retirement लिया जा सकता है, as per the deed, अगर deed में कुछ लिखा है, तो उसके हिसाब से, deed में कुछ नहीं लिखा है, तो फिर with the consent of all the partners, और अगर partnership at will है, तो by giving notice, फिर right not to be expelled, important है, question आएगा ध्यान रखना, right not to be expelled, यहाँ पर पढ़ें अगले chapter में deep में आएगा थोड़ा, so हर partner को अधिकार होता है, उसको निकाला न जाए, अगर आप उसको निकाल रहे हैं, तो यह गलत है, उसको निकाल नहीं सकते, बहुत कम cases में किसी partner को निकाला जा सकता है, उसकी conditions होती है, पहली condition, जिसको हम expel कर रहे हैं, उसके उपर charges लगे जो हमने लिखा था deed में, कि deed में लिखा होना चाहिए कि यह वाले stated circumstances में हम निकालेंगे, so वो circumstances उसमें stated होना चाहिए, दूसरी चीज़ उसको एक opportunity of being hurt देते हैं, उसको एक हमने बताया है कि क्या charges लगे हैं, क्यों तुमको निकाल रहे हैं, और उसके बाद opportunity मिलेगे, उसको एक अपने सफाई में कुछ पेश करना है, तो कर सकता है, और तीसरी चीज, सफाई में पेश करना है, और तीसरी चीज है majority, majority of partners ने करना चीए, in good faith, वो आप लोग मस्ती कर रहे हैं तो में distract हो जाता है, मस्ती करते तो, तो, हाँ शान बैठो जुपचाब, नहीं सच म अपने इंसान हुना, concentration पे फरक्त पड़ता है, आप लोग ऐसे हरकते करेंगे तो, उदर कोई कुछ कर रहा, कुछ कोई उदर, आप आज भ्यारे वीडियो लेते हो, तो, फरक्त पड़ता है, ठीक है, आज संडे है, तो, एक तो संडे है, संडे को वन डरियो विजन ले रह तो, नहीं, तो 16 तरीक को दे रहे थे मेरको बन डरियो विजन, मैं बुलां नहीं चीए 16 को, तो 16 को मेरा प्रगट दिन था, तो मैं उस दिन ठोड़ी क्लास लेने आओंगा, तो उस दिन तो मैं नॉर्मल क्लास नहीं लेता, छुट्टी दता हूँ मैं, तो ये तो फिर special class ह चोड़ो खेर, हाँ छोड़ो, so right not to be expelled, इस पे और चर्चा करेंगे, तो यह अधिकार होता है कि निकाला ना जाए, निकाल रहे हैं तो तीन कंडिशन से, पहली कंडिशन, stated circumstances होना चीए, इन हालातों में निकाला जाएगा, दूसरी चीज़, majority of the partners ने यह decision लिया है, all the partners ज़र partner and उससे एक opportunity of being heard, उसको सफाई में कुछ बोलना है, तो वो बोलने को अनुमती मिलना चाहिए उसको, ठीक है, तो यह तीन चीज़ होना चाहिए, फिर right to carry on competing business after retirement, अगर रोका न जाए, तो यह अधिकार होता है कि मैं retirement के बाद similar business कर सकता हूँ, लेकिन चाहे तो रोक सकते है तो बाकी के partners बुलेंगे कि शर्मा जी आप जातो रहे हो बट आप similar business नहीं करोगे within specified period and local limits, तो फिर मैं यह नहीं कर सकता, नहीं तो मैं कर सकता हूँ, फिर right to dissolve the firm in case of partnership at will, मुझे अरिकार होता है मैं पुरी firm को dissolve कर सकता हूँ by giving notice, यह partnership at will में होता है, फिर duties of partner, general duties होती है कि स फिर हर किसी के साथ just and faithful होना चाहिए, यह important होता है, आज कल बहुत लोग नहीं होते, फिर and to render to every partner and his legal representative the true accounts, accounts प्रापरली बताना चाहिए उसको and to inform all the things affecting the firm, हर वो चीज जिससे firm को फरक पढ़ सकता है, जो से सलमान से केटरीन का जगडा हो गया, अब वो हमारा बड़ा customer है, तो केटरीना ने inform करना चाहिए कि सलमान से जगडा हो गया, अब वो अपना customer नहीं रहा, तो यह चीज बताना चाहिए, ठीक है, तो भले personal nature का जगडा है, बट उसने बूल दिया, मैं अब नहीं आऊंगा, तो हर चीज जिससे हमारी firm को affect पढ़ता है, तो वो चीज उसने inform क करना चाहिए, फिर duty to indemnify for loss caused by fraud, अगर मैंने कुछ fraud किया हूँ, और वो fraud चपड़ गया, और पता लग गया, कि हाँ, मैंने धोकाद़ी किया हूँ, मैंने समझो कुछ चीज़ें यहां से गायब किया, और मेरी friend Ailu उसको में gift करते जाता हूँ, ऐसे cases में अगर पता लग ग तो मेरी फिर यह जिम्मेदारी होगी कि मैं loss जो भी हुआ है यह payback करूँ, जो भी नुकसान हुआ है मेरे गलत काम से या मैं पानवान खोदी बना के खा जाता था, तो यह सब चीज़ें जो है, इससे नुकसान होता है, पान की दुकान है ना हमारी, इससे नुकसान हो रहा है, तो यह भी fraud है एक प्रकार का, पान कहा जा रहे है पता नहीं है, यह गाया बुझाते है, खाय जा रहे है अपन, ठीक है, तो यह हमारी जिम्मेदारी होगी, फिर duty to attend diligently to his duties, जो duty है, वो duty को पूरी करना यह भी एक duty है, तो यह भी बताया था मैंने, जैसे मुझे बोला है शर्मा जी, आप जाओ, घर जाके पान मसाला खहिनी गुट का जर्दा यह बेचो, मैं वहाँ से निकला, ओफिस से, और बाद में, मैं घर जाके टीवी देख रहा हूं, मस्ट मैच चालू, एंडिया उस्टेलर टेस्ट में देखते बठाओ, अब यह गलत है, क्योंकि मेरा काम है कि मैंने जो काम लिया हूं, वो काम पूरा करना चाहिए, तो duty to attend to his duties diligently है, तो यह भी एक duty होती है, duty to work without remuneration, तो आप देखोगे, interest और profit यह right में दिया है, बट remuneration right नहीं होता, remuneration के बिना काम करना यह हमारी जिम्मेदारी होती है, unless otherwise agreed, remuneration नहीं मांगा जा सकता, duty to contribute to losses, यह simple है, duty to indemnify for willful neglect, अपने खुद की गलती के कारण अगर कोई नुकसान हुआ है, मुझे GST भर ने बोला था, आज क्या आज करा दो नहीं, तो कल 5000 के penalty लगेगी, बट मैं घुमने चला गया मेरी friend के साथ, तो यह willful neglect है, जसके कारण मेरी firm को नुकसान हुआ, तो व पांच हजार में बताया, मैंने चार हजार में विका है, तो हजार रुपे जो मैंने personal profit, secret profit कमया हूँ, यह वापस लाके देना, not to do competing business and not to assign, यहने sub-partner नहीं बनाना, जब तक सब लोग से पूछा ना जाए, तो इन पर questions नहीं आएगे, question आएगा तो सिर्फ not to be expelled, expression वाले point पर question आएगा, बाकी इन पर एक चोटे-मोटे एकाद माक का कभी कुछ आ सकता है, बाकी इस पर major questions नहीं बनेंगे, फिर एक section नहीं दिख रहा है, इसमें, बता देता हूँ, section number 17 नहीं दिख रहा है, section number 17 बोलता है, कभी-कभी हम लोगों ने एक particular time period के लिए partnership की होते हैं, वही same rights and duties हमारी आगे भी continue होगी, अगर हमने समझो एक adventure, एक particular राम जूला के लिए हमने partnership किये थे, बाद में हमने शाम जूला भी बनाना चालू कर दिया, तो जो rights and duties राम जूला में चलती थी, वही rights and duties शाम जूला में भी चलना चाहिए, ठीक है, वैसे ही अगर इसमें ती तीन केस थे, एक था ये, पिरेट वाला, दूसरा था, तीसरा है, change in constitution, अगर constitution change हो गया, हम लोग तीन पार्टनर थे, केटरीना दिपिकर में, और बाद में constitution change हो गया, और यहाँ पे इलियाना भी आ गई, तो हम चार लोग हो गया, ऐसे केसे में जो rights and duties पहले के firm में थी, व जमाना हो गया यह पढ़ाते हुए, तो मिरे को याद है, तो आप याद मत रखो, कोई काम के नहीं है, ठीक है, so company lock के याद रहेंगे, उतने याद रखो, बाकी चलता है, बाकी याद मत रखो, फिर, याद नहीं company lock के, company lock के तो याद हुए होँगे ना कुछ, हाँ, वो तो याद रहना चाहिए, थोड़े थोड़े, एकदम नहीं है, रटे रखो, 10 section तो है, 10 section तो याद रहते है, section 8 याद है आपको नहीं है, 7 याद है, नहीं है, incorporation आप इस तो पड़े थे, तो पड़े थे, वो 4, 5 काम के नहीं है, 4, 5, 6 बूल सकते हो आप, 10 A है, commencement of business, याद रहन चाहिए, 3 A है, 3 A क्या है, minimum number से कम हो गए, तो क्या होगा, वो 3 A में लिखा हो है, minimum number, 7 लोग चाहिए, 2 वो चग गए, 6 मेने के बाद, बस बस वो 3 A है, ठीक है, चलो, चलो, ठीक है, अब यह हो गए, आपस के रिष्टे, यह रिष्टे खतम हो गए, अब रिष्टे बाहर वालों के साथ निभाए जाएंगे, यहने, अरे, relation with third parties, तो अब third parties के साथ कैसी के रिष्टे निर्मान होते हैं, इसके ओपर हम चरचा करेंगे, subject to the provisions of this act, the partner is an agent, agent, agent of the firm and other partners, तो वो agent होता है, तो firm कभी और बाकी के partners कभी, तो अगर मैंने कुछ कारियर किया, तो मैं अकेला ही बाइंड नहीं होड़ा, मैं बाकी के लोगों के बहाफ पर काम कर रहा हूँ, तो केटरीना दिपिका का मैं agent हूँ, so I am the agent as well as principal, तो मैं उनको बाइंड भी कर सकता हूँ, और मैं उनके कारियर से बाइंड भी हो जाओंगा, so कितने हद तक हम बाइंड कर सकते हैं, तो यह implied authority बताती है, अगर हमने कुछ नहीं बोला है, so usual way में वो business करने के जो power से वो सबको है, यह माना जाता है, इसी को हम बोलते है, implied authority, that means, वो business to business depend करेगा, जैसे generally business में खरीदना, बेचना, यह सब अधिकार होते हैं, employees को appoint कर सकता हूँ मैं, तो यह सब अधिकार implied होते हैं, लेक it is not implied, so depend करेगा आपके business के उपर, इसमें बहुत सारी चीज़ें आपके book में दी है, वो एकदम रटनी की ज़रवत नहीं है, फिर limitation on implied authority और statutory restrictions on implied authority, section 19-2 बताता है, क्या क्या implied में नहीं आता है, so आप कोई dispute चालू है, उसको arbitration में नहीं ले जा सकते हैं, so जो चालू है वो ऐसे ही चलते रहेगा, arbitration में अपने मन से नहीं ले जा सकते हैं, सब लोग agree करेंगे तो जा सकते हैं, हम banking account नहीं खोल सकते हैं, खुद के operation का, मैं जाके KDSN company का एक bank account खोल रहा हूं, जिसमें मैं खुद ही उसको चलाऊंगा, तो ये भी allowed नहीं है, फिर कोई compromise या relinquish, relinquish इने छोड़ देना, त्यार देना, मैं कोई claim छोड़ नहीं सकता, without the consent of all the other partners, मैं कोई case वापस नहीं ले सकता, जब तक के सब लोग agree ना करें, मैं कोई liability admit नहीं कर सकता, जब तक सब लोग agree ना करें मैं immowable property खरीद नहीं सकता, मैं immowable property बेच नहीं सकता, वैसी मैं partnership नहीं कर सकता, on behalf of firm, लेकिन ये सब चीज कर पाएंगे, या तो अगर specific या express authority है, या फिर usage और custom of trade permit करते हैं, तो फिर extent of partners liability किस हद तक liable होते हैं, तो liable होते हैं, jointly as well as severally, तो joint and severally liability होती है, that means हम लोग मिल के भी जिम्मेदार हैं, और अगर हम लोग मिल के पैसा नहीं पे कर पारें, तो सब के घर से भी पैसा मांगा जा सकता है, फिर liability for wrongful acts, अगर wrongful acts हैं, तो भी क्या पूरी form liable हो जाती हैं, answer is yes, अगर कोई एक व्यक्ति भी fraud करेगा, गडबड करेगा, और यह ordinary course of business में हैं, या within the authority of the partner है, तो फिर पूरी की पूरी firm liable हो जाहिए, so कोई भी wrongful act, omission है, acting in ordinary course of business, और with the authority of his partner, अगर कोई third party को lost हो गया हो रहा है, तो that third party can claim from the firm, firm is liable, जिसमें आपको example बता होंगे, A और B मिल के partnership में काम कर रहे थे हैं, इसमें अगर कोई fraud भी कर रहा है, miss application कर रहा है, जैसे यह bank चलाते हैं, और एक Mr. X आके A को पैसा दे देता है, कि मेरे account में जमा कर दो, अब A इसको घर पे ले जाता है, खुद के personal use के लिए use कर लेता है, तो अभी firm is liable, क्योंकि firm यह जो काम किया गया है, यह ordinary course of business में, तो firm ने अगर यह पैसा on banking, banking business in partnership, एक data होता है, वो जाके A को पैसा दे देता है, A, B को inform नहीं करता है, और cheat करने के हिसाब से उगर जाके कोई personal use पैसा ले जाता है, तो भी firm is liable, क्योंकि यह within authority है, या फिर ordinary course के अंदर आ रहा है, फिर liability for miss application, अगर गलत इस्तेमाल किया, तो वही जैसा उपर बताया है मैंने, तो अगर कोई पैसा मिला है इसको या कोई property मिली है, और वो उसको miss apply कर लेता है, तो ऐसे case में भी third party जो है, यह free हो जाती, third party liable नहीं होगी फिर से pay करने को, so firm is liable towards the third party, फिर law relating to liability of state of the deceased partner, किसी वेक्ती कि अगर death हो जाती है, तो फिर उसकी liability कर तक होगी, तो जब तक वो जीवित था, जब उसकी death हो गई है, तो उस दिन के बाद से उसकी liability खतम हो जाती है, लेकिन इसके पहले तक liability रहेगी, यहाँ पे कोई public notice की भी जरूरत नहीं होती, so जब death होती है, तो death के case में public notice भी नहीं रहती, अगर contract यहाँ इंटर कर दिया है, तो उसके लिए जरूर वो liable होगा even after that date, तो death के बाद भी लेकिन contract यहाँ हो गया, तो liability incur हो चुकी है, that means इसके बाद उसका state यहने property या फिर उसके जो legal hares हैं, यह लोग जिम्मेदार रहेंगे, अगर debt पहले create हो चुका है, और बाद में death हुई है, तैसे case में liability रहेगी, लेकिन इसके आया था, कि एक जगे राम स्टेट इस liable बोलते हैं, दूसरी जगे नॉट लाइबल बोलते हैं, एक ही question में दो answer दे दिया उन्होंने, जबकि अगर एक जगे लाइबल है तो दूसरे में भी लाइबल होना चाहिए, एक जगे not liable है तो दूसरे में भी not liable होना चाहिए, बट इसमें गलत आंसर दिया है institute ने, आपने लिखना सही है, और बाद में फिर note में ज़रूर लिख देना, as per suggested, इसमें liable है, उसमें liable नहीं है, जब क्यों गलत ही चाहे, 100% गलत है वो, बट फिर भी अपनने clarify कर देना चाहिए, क्योंकि कुछ-कुछ अजीब paper checker होते हैं आजकल, एक बीच में institute में कौन check कर रहा है पता नहीं, कुछ लोगों ने institute के test series दिये, उनको बोला है किसी ने की सिर्फ module की language चापके लिखो बोले, ऐसा थोड़ी होता है, law है, law में तो legal language जो है वो लिखना चाहिए, तो marks नहीं दिये उस चलते हैं, बोले कि नहीं module की language लिखोगे तो भी marks मिलेंगे, तो ऐसा नहीं होता, legal language आप कोई भी लिखोगे तो marks मिलेंगे, ठीक है, तो रहते हैं, लेकिन अजीब अजीब बाती बाती की प्राणी पाये जाते हैं, तो वो भी CA है और, ठीक है, हाँ CA है, कोई तुभी madam है, वो पेपर चेक कर रही, तो कुछ students है, कुछ student आयते हैं, बोल रहते हैं, कि सर देखो ना पूरा तो सही लिखा है, marks नहीं दे रहें, बोल रहें, बिल्कुल ऐसा होना बोले, ICI के module का ऐसा कर से याद रखेंगे हैं, तो मैं बोला, वो फालतू कुछ भी बोल रहें, ऐसा नहीं होता, marks मिल जाएंगे, तो रहते हैं कुछ-कुछ लोग, ये नाकपुर ब्रांच की है, कोई madam, ठीक है, जाओ दिया, चलो, तो आप सही लिखो, कोई दिक्कत नहीं है, बात में फिर institute का suggested भी लिख देना, कि लेकिन institute का ही answer है, तो आपन अपना सही लिख देना, क्या कानून बोलता है, ठीक है, फिर minor के liabilities, खुब important, position before attaining majority, major होने के पहले क्या के rights होते हैं, इसके पुरे diagram बना होगा, तो इसमें एक तरफ अपने दिखाए, जब वो minor है, तो क्या होगा, फिर major होने के बाद, फिर अगर वो decide करता है, partner बनना, तो क्या होगा, नहीं decide करता है, तो क्या होगा, तो ऐसा पुरे diagram बना है, flow chart, ठीक है, तो आपने बनाए होंगे, ऐसा में मान के चलता हूँ, So, book में बनाए है, main book में, जहाँ ये chapter खतम होता है, उसके बाद वो जगह है, थोड़ी से, वहाँ पर आपने बनाया है, हाँ, छलो, ठीक है, So, position before attaining majority, major होने के पहले, जब तो वो minor है, तो जाहिव सी बात है, उसको rights मिलेंगे, जतने agree किये गए थे, उतने, So, he has a right to such share of property and profits in the firm, जो agree upon किया गया है, he has a right to have access to inspect and copy any of the accounts, but not the books, वो books नहीं देख सकता, सिर्फ खाते देख सकता है, account देख सकता है, एक एक journal entry नहीं देख सकता, वो सिर्फ accounts देख सकता है, अगर उसको उसका share ना दिया जाया है, तो he can even file a suit, वो case file करके share recover कर सकता है, but he will be able to file a suit only if he wants to see where his connection with the firm, वो ये नहीं कर सकता है, इदर case भी file करें, उदर जुड़े भी रहेंगे firm के साथ, ऐसा नहीं कर सकते, अगर वो जुड़े रहना चाहता है, तो he cannot file a suit, लाइबलीटी क्या होती है, तो ऐसा नहीं लिखेंगे हम लाइबलीटी नहीं होती, मैने बोला थ का आपको आक बोलते डाइं, भली बोलते हैं हैं, बहले हो जितने असेट उसके हैं, यहांपर सम्झों केतरेना, दो अगर और मैनर है तेयमूर, तो हम तीनर चाहन पर जो पोलती हैं, यहां पर प्रपेटि में तैमूर का भी तो हिस्सा है भली हो ए तो इतने हद तक तक तो वो लाइबल हो ही रहा है, तो यहां पर हम जब लिखेंगे तो हम प्रपरली लिखेंगे कि लाइबली टी उसकी होती है to the extent of assets या property इंडी फॉर्म, जितनी प्रपर्टी जिटने तक तो लाइबलीटी होगी ही, वो यह नहीं बोल सकता पहले मुझे मेरा पैसा दो बाद में प माइनर रहती है, इस confined only, limited only to the extent of his share in the profits and property of the firm. तो जितनी प्रोपर्टी है, महां तक तो liability है ही. Over and about is, neither his personal state is liable, nor he is personally liable. ठीक, एसके उपर वो liable नहीं होता. तो over and about this, ना personally liable है, ना private estate liable है. और major हो गया, तो क्या होगा? Major होने के बाद उसको 6 मैने के अंदर decide करना है whether he wants to elect to become a partner or not to become a partner. अगर बनना चाहता है, तो भी बताओ, नहीं बनना चाहता है, तो भी बताओ. अगर उसने कुछ नहीं बताओ, पब्लिक नोटिस नहीं दिया, तो हम मान लेंगे कि वो partner बन चुका है 6 मैने के बाद. अगर वो partner बन जाता है, तो दिक्कत ही होती है कि वो personally liable हो जाएगा to all the third parties for all the acts done since he was admitted to the benefits of partnership. जब major हुआ तब से नहीं, जब उसको जोड़ा गया था partnership में तब से, और उसका जो profit sharing अगर होता है, property sharing होती है, वो same रहेगी जो as a minor थी, अगर वो partner नहीं बनना चाता है, तो कोई दिक्कत नहीं है, उसकी right or liability continue होगी till the date of public notice, तो जब वो major हो गया, उसके बाद फिर public notice देने तक कि उसकी same liabilities as minor continue होगी, rights भी minor जैसे continue होगे, public notice के बाद वो पूरी तरह से मुक्त हो जाएगा, तो ऐसा है, फिर reconstruction and dissolution of firm, reconstruction of firm, बराबर time से चल रहे है अपने, एक गंटे में यह complete हो जाएगा, ऐसा मेरा अंदाज था, और हो रहा है, खतम करते हैं, फिर contract, contract को time लगता है विसे, 9 chapters है न, तो मैं speed up करूँगा, 8 बचे अब, so वैसे 9 chapter से total, so total वैसे देखे, तो एक गंटे में 3 chapter होते हैं, पहले 3 chapter, और एक गंटे में दूसरे 3 chapter होते हैं, और उसके बाद फिर देड़ घंटा से 2 गंटा लगते हैं, बाकि क्योंकि उसके बाद के 2 chapter बड़े है, तो उसमें टाइम लगता है, तो नहीं तो उत्ता नहीं चलाएंगे अपन, अपन जल्दी में speed up करूँगा, पहले में इस से शुरू करना चालू कर दिया, क्योंकि यह जादा important हो जाता है, contract act तो ऐसा, यहने रट जाता है, बहुत ही अच्छो से रट जाता है वो, इतने time तक अपन पढ़ते हैं उसको, एक तो course भी बहुत जादा है उसका, तो वो हो जाता है, याद हो जाता है, बट यह चीज़ें याद नहीं होती है, भूल जाते है अपन, तो इसलिए यह चीज़ों में revision जादा important होता है, चलो, ठीक है, कुछ लोगों को company lock ही जरूरत होती है, तो कुछ लोग company lock के बाद गाया बुजाते है, गए ना कुछ लोग, फिर कुछ लोग, कुछ लोग ही गए, जादा नहीं गए, बाकी classes से compare करो तो, law में, law में डर लगता है लोगों को, हाथ से होते हैं ना इसमें, बहुत भारी-भा करने नहीं आए बुलते लोग, तो पता लगा मेरेको कि कमी बच्चे थे, कभी भी इसमें नहीं थे बुले, तो आपकी class में इतने सारे लोग तो आए बुले नहीं, तो class में बच्ची नहीं आ रहे बुले, नुबर ही 25, 30, 50, ऐसे सब आई, तो आज थे, आज पहली बर notes कम खतम होते जारे हैं, फिर और मंगाओ, फिर खाम हो रहे हैं, फिर और मंगाओ, ऐसा हो रहा था आज, तो ठीक है, मेरे को क्या अच्छा लग रहा है, ठीक है, आपको पता है, मैं मुह मा ऐसा मुक्त होते जा रहा हूँ, हाँ, ठीक है, चलो, reconstitution and dissolution of form, और dissolution of form, ये दोनों चीज़ों पर पिछली बर question आया है, इसमें difference वोगरे भी आया है मेरे कहल से, पिछली बर, so differences बहुत आयते, पिछले exam में चार difference between आ गए थे, जनरली इतने आते नहीं है, बट चार difference between पूचे गए थे, so ठीक है, और सब अपनी बुक्के हैं, ऐसा नहीं ये कुछ बाहर से आया, बुक के बाहर कुछ भी नहीं आया है आपको, ठीक है अपनी बुक कर लिए इने खतम हो गया, चलो, तो री constitution of form, इसमें नए पार्टनर का आना, retirement होना, expulsion, insolvency, death, sub-partner बनाना और rights of outgoing partner, ये अलग पॉइंट वैसे, तो इसको अपन देखेंगे, ए करके पूड़ा समझते हैं, constitution कैसे change होता है, तो constitution किसी भी प्रकार से change हो सकता है, नए पार्टनर के आने से, घचक जाने से, retire हो जाने से, insolvency, expulsion, even transfer of partner share is also deemed as reconstitution, reconstitution होगा, तो rights or liabilities of the parties, ये adjust की जाती है, आपस में determine की जाती है, और इसलिए जब भी reconstitution होता है, आप उस तार को balance sheet change करते हैं, जैसे आपको दिखेगा कि समझो, 30 June है, 30 June को एक particular partner की date हो गई, तो ऐसे case में 30 June तक के आप एक अलग balance sheet बनाते हो, उस time पे book settle करते हो, और यहां से अलग चालू करते हैं, जनरली आपको exact ऐसे date दी जाती है, जैसे को partner घचकरा है, तो आपको दिया जाएगा क partner घचका 31 March को, तो रुका नहीं रहता है, 31 March आएगा फिर मैं घचकूंगा, वो simplicity के लिए आपको ऐसा बता देते हैं, थाकि आपको अलग से बनाना ना पड़े, तो इसलिए आपको तो concept समझा रहे हो, तो इसलिए accounts में आप देखोगे न, तो इसमें exact date दी होती है, या तो 30 June बताएंगे कि mid of the year में या समझो quarter खतम होने पर ऐसे time पर घचक रहे है, बट ऐसा जरूरी नहीं है, तो कोई कभी भी घचक सकता है, एकदम 30 March को घचका, तो आपको और तकलीफ हो जाएगी, 28 March को घचका, तो तीन दिन के लिए अलग से balance sheet हो जाएगी, so हाँ सही में, आप आपको क्योंकि बनाना पड़ेगा, 28 को घचका, तो 28 तक क्या आपको आइल्स liabilities देखना पड़ेगा कि क्या थे, क्या नहीं थे, तब ही book settle होंगे, और फिर 29, 31, 31, 3 दिन के अलग बनेंगे, बट आपको real life में यह सब रहता है, यहाँ पे आपको सिर्फ concept समझा रहे है, इस इसलिए देते हैं, ताकि आपको easily वो चीज़ सॉल करना जम जाए, बट रियल life में ऐसा नहीं होता, कभी भी रिटायर हो सकता है, कोई वेखती, ठीक है, तो उस state तक के आप अलग balance sheet बनाते हैं, और rights liabilities determine करते हैं, book settle करते हैं, किसी को घर से पैसा लाना पड़ सकता है, किसी नहीं बनाऊंगा, time जाएगा जबरदस्ती, so chart में आपको बताया हुआ है, कि आपने पूरा बनाये थे, पहले लिके थे, type of reconstitution में क्या क्या आ रहा है, फिर उसके बाद इसका example लिये थे, इसके बाद फिर liability कब से रहती है, या कब तक रहती है, फिर क्या innovation possible है, और फिर public notice क लेगी, after the date of admission, जब admit हुआ उसके बाद से, innovation possible है, तो answer है, yes, हम innovation कर सकते है, that means हम उसको past dates के लिए liable ठहरा सकते है, by a tripartite agreement, tripartite agreement करके, जिसमें existing partner, incoming partner, और creditor के साथ agreement होगा, और उसको past date के लिए liable ठहराया जा सकता है, public notice के requirement नहीं होती, क्योंकि notice तब लगता है, जो हम liability से मुक्त होना चाते है, यहां तो liability लेने की बात हो रही है, फिर, retirement की case में, जब एक विक्ती जा रहा है, ऐसे case में तीन पता से retirement हो सकता है, पहला with the consent of all the other partners, दूसरा as per the terms of the agreement, तीसरा with the partnership at will पे है, तो फिर by giving notice, तो यह तीन cases में retirement हो सकता है, retirement हो जाएगा, तो liable कब तक तो liable up to the date of retirement रहेगा, and up to public notice, public notice देना यहां पर जरूरी होता है, public notice नहीं दिये, तो continuity liability दोनों की, जो continuing partners है, उनकी भी और retiring partners की भी, साथी साथ यहां भी innovation possible है, यहां भी innovation करके हम, जो past debt से उसको मुक्त कर सकते हैं, he can be absorbed from the liability for any past debts, तो यह possible है, फिर expulsion of partner, expulsion, important है, यहां पर यह पढ़ना ज़रूर, यह भी expulsion है, वहां पर सिर्फ expulsion नहीं किया जा सकता है, यह लिखा है, every partner has a right not to be expelled, तो ध्यान रखना, अगर कभी पूछेगा, तो आपको right not to be expelled है, तो expel नहीं करना, यह आपका अधिकार होता है, फिर, कभी कभी ही expel किया जा सकता है, यह बहुत, यह exceptional case है, यह exception है, general rule है कि आप expel नहीं कर सकते, सिर्फ यह case में, only when, only when, only when, the contractor partnership contains a provision for expulsion under stated circumstances, कुछ हादात बताया गया होंगे, जैसे अगर आप personal property, या official अपनी business property का, अगर personal use करने हैं, तो हम expel करेंगे, तो ऐसा लिखा हो सकता है, फिर, power to expel is exercised in good faith by majority of the partners, and the expelled partner has been given notice of charges against him, and has been given a reasonable opportunity of being heard, answer to charges, तो इसको show cause notice भी बोलते हैं, show cause why you should not be expelled, तो show cause notice या opportunity of being heard, यह एक ही चीज़ है, ठीक है, यहाँ पे भी बाकिस सब rights, liabilities, same रहती है, यह भी ऐसे ही रहेगा, innovation भी possible है, public notice की भी requirement होती है, insolvency और death में एक रूल लगता है, insolvency और death अगर होती है, तो liability खतम हो जाती है, जिस दिन उसकी death हो गई, या insolvency हो गई उस दिन, फिर, novation possible नहीं है, क्योंकि death हो गई, तो नया contract नहीं कर सकता, insolvent फेक्ति भी, existing contracts नहीं कर सकता, अपनी property से related, और public notice की requirement भी नहीं होती है, फिर, transfer of interest, यहने, sub-partner बनाना, तो sub-partner के अब अधिकार पड़िंगे, sub-partner बनता कैसे वो पता है आपको, with the consent of all the existing partners, फिर, he cannot challenge the accounts, यतना, उसको हमने बताया, यतना profit हुआ, चुपचाप उतना रखना पड़ेगा, फिर, transferi of partner share is not entitled to interfere in the conduct of business, require the accounts of the company, और inspect the books, so accounts of the firm, या books of the firm भी नहीं देख सकता, dissolution होगा, तब उसको अधिकार मिल जाता है, कि वो देख सकता है, कितना उसका profit हुआ है, for the purpose of ascertaining the profit, he can inspect the accounts, so वो ही दिया है, कि dissolution होगा, तब फिर, transferi of the partner share will be entitled, यहने, sub-partner will be entitled to receive the share of assets, as well as profits, assets भी मिलते हैं उसको, and for the purpose of ascertaining his share, to the accounts, तो accounts देख सकता है, पूरे books नहीं देख सकता, सिर्फ accounts देख सकता है, rights and liabilities of outgoing partner, outgoing partner आगे भी same business कर सकता है, और subsequent profit भी उसको कुछ cases में दिया जाता है, कुछ cases में कब, when his accounts are unsettled, जैसा कि मैंने समझाते वक्त, आपको पूरे deep में समझा हूँ, balance sheet में possible नहीं होता है, कि समझो, Katrina retire और ही 5 लाग रूपर उसको देना है, तो possible नहीं होता है, सब asset तुरंद बेच के उसको पैसा देंगे, या घर से पैसा लाके दें, तो कई बार उसको हम पैसा नहीं दे पाते हैं, तो हम उसको बोलते हैं, हम तुझे आगे भी profit share करते रहेंगे, क्योंकि हम profit, अभी तुमारे account settle नहीं कर पारे, तो profit में share देंगे, तो या तो profit share देते हैं उसको, या फिर उसको interest पे किया जाता है, ठीक है, फिर dissolution of the firm, dissolution और reconstitution, so dissolution of firm का मतलब है proper dissolution, और dissolution of partnership is reconstitution, so partnership खतम हो रही है, that means उनके बीच का रिष्टा खतम हो रहा, but firm खतम नहीं हो रही, लेकिन dissolution of firm यहने पूरे लोग अलग-अलग हो रहे, उसको हम मुलते हैं dissolution, ठीक है, इस पे भी एक बार question आया था, difference between आया था, कैसे कैसे dissolve हो सकते हैं, by agreement आपस में agree करके contract बना था, उसी प्रकार हर वेक्ती consent देके contract से बाहर आ सकता है, compulsory dissolution हो जाएगा, अगर सबके सब partners insolvent हो जाते हैं, या सबके सब partners की death हो जाती है तो, या फिर एक को छोड़के सब की death हो जाती है, या insolvency हो जाती है तो, या फिर अगर हमारा business illegal हो गया तो, so, या तो हर partner या एक को छोड़के सब partner insolvent हो गया, या फिर death हो गई तो ऐसे case में खतम हो जाती है firm और अगर event के कारण हमारा business unlawful हो गया dissolution on happening of certain contingencies कुछ cases में हम चाहें तो रोख सकते हैं लेकिन अगर नहीं बोलेंगे कुछ तो यह automatically dissolve हो जाएगे subject to the contract between partners firm dissolve हो जाती है अगर एक partner की death हो गई अगर एक partner insolvent हो गया अगर एक fixed term के लिए था और वो term खतम हो गया अगर एक adventure के लिए था और वो adventure खतम हो गया बट इन cases में अगर आप चाहें तो आप इसको continue डख सकते हैं आप चाहें तो यह cases में dissolve नहीं करना चाहें तो ऐसा बूल सकते हो तो फिर firm dissolve नहीं होगी अगर आपने ऐसा लिखा है तो such a provision is valid Dissolution by notice हो सकता है अगर partnership at will है तो notice दो और dissolve हो सकते है Court कुछ cases भी dissolve कर सकता है कभी कभी इस पे भी question आता है अगर एक partner insane हो चुका है और उससे consent नहीं ली जा सकता है तो फिर उसका जो next print है वो of course जाके dissolve कर सकता है Permanent incapacity ऐसा कुछ incurable illness हो गई like paralysis हो गया कोमा में चला गया तो खतम कर सकते है Guilty conduct जैसके कराण हमारा business पे impact पढ़ रहा है जैसे Katrina Charles Ganja की dealing करते भी पकड़ी गई जैसे cases में persistent breach of agreement बार बार कोई वेक्ती agreement की opposite काम करता है बार बार हमने Katrina को समझाए कि कार मत लेके जाया कर बटो वो लेके जाती है हमेशा सलमान के साथ भूमती रहती है फिर transfer of whole interest पूरा interest transfer करती है तो business जब loss में ही carry on हो सकता है profit में आई नहीं पारा है बट फिर भी बाकी लोग consent नहीं दे रहतो and just an equitable clause जब court को लगता है कि it will be better this form को बंद करते है फिर rights and liabilities on dissolution अब यह simple है वैसे dissolution हो गया है तो dissolution के बाद winding अप होना चीए आपको पता है dissolution is a separate thing dissolution तो हो जाएगा तुरंती जैसे समझो केटरीना की death हुई तो जैसे ही वो घचकी तो यहाँ पे dissolution हो गया पूरी भूत बन गई है तो प्रवेर भी तूड़ गए ठीक है तो जैसे इसके death rate dissolution तो तुरंती हो गया लेकिन इसके बाद wind up करना पड़ता है wind up यहने सब चीज समेटना so winding up करने के लिए कुछ continuing authority रहती है even after dissolution even after public notice so यह कौन-कौन सी authority है वो चीज़ें बताई गई है so अगर firm dissolve हो गई है तो इसके बाद wind up करना पड़ता है assets बेचे जाते हैं, liabilities pay off की जाती है surplus अगर बचेगा तो partners घर ले जाते है हर रेक्ति का अधिकार होता है कि business को बंद करने का action ले फिर continuing authority होती है जब तक winding up complete नहीं होती अगर किसी ने personal profit derive किया है तो वापस लाके देना पड़ेगा जैसे मैं personal इस car को firm की car use करके personal profit कमाता हूं तो वो भी सब को लाके देना पड़ेगा अगर किसी ने premium pay किया था premium use goodwill pay किया था दस साल के लिए और उसके बाद firm बंद हो गई चार साल बाद ही तो उसने जो extra पैसा दिया है वो उसको पहले वापस मिलना चाहिए फिर किसी को fraud करके जोड़े थे पाटनर को तो उसको पहले अधिकार मिलता है उसका पैसा पहले वापस दो after all the outside debts have been paid and firm का नाम और property को restrain करने के लिए use करने के लिए restrain किया जा सकता है goodwill बेची जाती है after resolution ये भी देखते है इसके पहले कुछ doubt है नहीं मिलना चीज़ पर Marks वो पता नहीं पेपर चेकिंग में अच्छे से नहीं होड़ी शायद आचकल हर जगे पर प्रॉब्लम है बता नहीं test series में अच्छा अब भी change किया है paper checker इसलिए कुछ तकलीफ जा रही है अभी तक के कोई और करते थे अभी दो-तीन और लोगों को भी लाए तो वो answer की से match करके दिये होंगे उन्हें तो वो answer की suggested institute के answer से उठाते हैं अपन but just an equitable clause valid है जैसे समझो ऐसे कोई clauses है जहाँ पे उपर के points में नहीं आ रहा बट समझो monopoly create हो रही अब monopoly create हो रही तो court वहाँ पे इसको बंद कर सकता है तो उसको अधिकार है कि monopoly create हो रही है तो वह होना नहीं चाहिए तो वह form बंद कर देगा ठीक है तो just an equitable clause valid है लिख सकते है ठीक है चलो तो यह हो गया इसमें यह तो कुछ लिख नोटिस एक चीज तो winding up हो गया इसकी liability होती है दूसरी एक liability जो transaction हमने यहाँ पे enter कर लिए थे बट अभी तक finished नहीं हुए है so transactions entered but unfinished at the time of winding up जैसे सलमान की शादी का हमने order लिया था अब शादी यहाँ पे होने वाली है लेकिन उसके पहले केटरीना घचक गई ऐसे cases में उसकी शादी के order तो हमको पूरे करना पड़ेगा वो थोड़ी शादी रोकेगा केटरीना के कारण तो वो तो कर लेगा पता नहीं अब करता कि नहीं करता हो भी बिचारा बहुत दो के मिल गए उसको ठीक है हाँ हो गया जाने दो चलो खेर आगे बढ़ते हैं अब गुडविल के बारे में थोड़ी चर्चा करते हैं तो गुडविल क्या है तो गुडविल येने एक अरे गुडविल येने अब मेरा महा ध्यान जा रहा पता नहीं क पानी टपक रहा वहीं ध्यान जा रहा कुछ भी होता है ठीक है ये एक्जाम में होता ना ऐसा एक्जाम में कहीं भी ध्यान जाता बस हाल गाड़ी वाला है वो तो खुंता ही चाहिए चलो पढ़ लेते हैं बस खतम हो रहा है ये पड़े और उसके बाद कॉंट्रेक्ट एक्ट अगर आप सब प्रॉपर्टी के साथ बेच रहे तो भी वही सेम इंपक्ट पड़ता है और अलग-अलग बेच रहे तो भी कोई फरक नहीं पड़ता सिर्फ आपको ये ध्यान रखना है कि अगर आपने गुट्विल बेचा है तो बायर जो है वो रोक सकता है आपको कि आप सिमिलर बिजनस नहीं करोगे अगर उसने रोका नहीं तो आप सिमिलर बिजनस कर सकते हो अगर उसने रोका है तो फिर हम ये कारिया नहीं कर सकेंगे अगर नहीं भी रोका है तो भी हम अगर बिजनस करेंगे तो भी फॉर्म का नाम तो यूज करी नहीं सकते हैं क्योंकि फॉर्म हमने बेच चुके हैं तो फॉर्म का नाम बिजनस कनेक्शन ये सब यूज नहीं करना है सेलर को अधिकार होता है कि वो गुडविल बेचने के बावजूद वो सेम काम कर सकता है, he may carry on the same business and he may even advertise but वो क्या नहीं कर सकता, वो इसका connection यूज नहीं कर सकता, firm name और business connection like represent नहीं कर सकता, मैं old firm का काम कर रहा हूं and he may not solicit the existing customers, normal advertisement कर सकता है बट वो पुराने customers को खीचने का काम नहीं करेगा, ये सब कारिया वो कर सकेगा अगर उसको allow किया है तो, बट generally allow नहीं किया जाता, और अगर हम बोले कि तुम ये काम ही नहीं करोगे, तो फिर वो ये काम करेगा ही नहीं, अगर agree किया, he will not carry on the similar business, तो फिर वो नहीं कर सकता, अगर हमने नहीं रोका, तो he can, the partner me carry on similar business, ठीक है अगर रोका नहीं है तो ये कर सकता है, mode of settlement of account, accounts कैसे settle होते हैं, तो balance sheet है, balance sheet में अलग-अलग प्रकार की आपको ये दिखेंगे, like capital है, capital तीनों जनने लगाए हैं, फिर advances हैं, फिर बाहर वाले liabilities हैं, creditors, इसके बाद profit बच रहा है, तो ऐसे अलग-अलग चीज़े होती हैं, अब जब पहले assets बेचोगे, तो सबसे पहला काम है, बाहर वाली liabilities pay off करो, इसके बाद ये pay होने के बाद पैसा बचा है, तो advances pay off होंगे, advances जब pay off होंगे, तो advance का जो ratio होगा, उस ratio में होंगे, जिसने जतना advance लिया है, उसको इस proportion में वापस मिलेगा, इसके बाद capital वापस होगा, वो capital के ratio में वापस होगा, और जब profit वापस होगा, तो profit sharing ratio में होगा, अगर loss में है, तो घर से पैसा आना पड़ेगा, profit sharing ratio में, फिर अगर परसनल property भी है, और फर्म की प्रॉपर्टी यूज़कर के पर्सनल डेट्स पे करेंगे, और अगर परसनल प्रापर्टी सफिशेंट नहीं है, तो फर्म की प्रॉपर्टी यूज़कर के पर्सनल डेच् कर पाऊगे हैं तो यह सब चीज़ें अल्रेडी पता है आपको डाइग्राम के साथ पुरा डीटेल में आपने देखे हैं फिर पब्लिक नोटिस कब-कब लगता है जब माइनर मेजर हो जाएदा तब रेटायर्मेंट की केस में एक्सपोजिशन की केस में डिसॉलिशन की केस में फिर मोड ऑफ गिविंग पब्लिक नोटिस आप इसको एक तो पेपर में चापते हैं नहीं तो ओफिशल गेजेट में चाप सकते हैं तो या तो एक इंग्लिश या वरनाकुलर वैसे वरनाकुलर कंपल सरी हैं इंग्लिश और वरनाकुलर दोनों में चापते हैं जनरली Vernacular Language में छापते हैं, English में भी छाप देते हैं, लेकिन आप चाओ हो तो Official Gazette में भी छाप सकते हैं, और अगर आपकी firm registered है, तो you will have to inform even to the register of firms, ठीक है, simple है, LLP के बारे में थोड़ा सा बता देता हूँ, फिर Telegram channel follow करो, ऐसा दिया है, जोइन करो, follow नहीं, जोइन करो, अब मैं क्या कमजूर हूँ नहीं, मैं कोई advertisement जमता नहीं, ने सच में नहीं जमता, मैं इसलिए advertisement में जाता ही नहीं कभी, so कोई भी advertisement में या कोई भी ऐसा seminar में नहीं देखोगे आप मेरे को, कभी भी नहीं, आज तो मेगा seminar था, लोकमत के साथ, so उसमें भी मैं नहीं था, हाँ, नहीं अभी पढ़ लेते हैं, मैं सिर्फ थोड़ा-थोड़ा में बताने वाला हूँ, चलो, amendments वाली जो points वो बता लेता हूँ, एक तो बकवास amendment है, कोई काम का नहीं है, इसमें बोला है, जहाँ जहाँ Companies Act 1956 लिखा था, वहाँ 1956 के जगे 2013 पड़ो, कोई काम का नहीं भूल जाओ, यह कोई काम का थोड़ी है, यह amendment है, क्योंकि बहुत साल से LLP Act में अभी भी 1956 से लिखा था, कि Companies Act 1956 में जो बताया है, अब 1956 जाके 10 साल उने आए, बट अभी तक उन्होंने चेंज नहीं किया था, अ अब उन्होंने Act में amendment किया है, कि जहाँ 1956 है, उसकी जगे 2013 लिखो, तो यह कोई major amendment नहीं है, इसमें कोई question नहीं आने वाला, ठीक है, फिर body corporate की definition यह भी काम की नहीं है, इस पे भी question नहीं आएगा, वो ही amendment है, 1956 जहाँ लिखा था, वहाँ 2013 लिखने बोला है, कोई काम का नहीं skip करो, business की definition में छोटा सा है commitment है, बट इस पे भी question नहीं आएगा, पहले बुला था, business includes every trade, occupation और service और profession, लेकिन अभी इसमें जोड़ दिया, except जो हम नहीं बोलेंगे, गौर्मेंट नहीं बोलेगी, वो business नहीं होगा, तो यह भी कोई काम का नहीं, इस पे भी question नहीं आएगा, एक newly inserted है, इसको ध्याम रखना है, small LLP, जैसे small company की definition थी, उसी प्रकार से एक नया concept लाया है, small LLP, तो यह ध्याम रखना, small LLP, again वैसे ही है, जैसे उसमें paid up capital की limit होती है, small company में, यहां capital नहीं बोला जाता है, यहां contribution word use किया जाता है, so contribution और दूसरा turnover, तो यह दो चीज आपको देखना है, जिसमें contribution of which does not exceed 25 lakh रुपै, so यह does not exceed, and not exceeding 5 crore as may prescribed, at present कुछ प्रेस्क्राइब नहीं किया दो 25 lakh will be the limit, turnover of which as per statement of account and solvency immediately preceding financial year का does not exceed 40 lakh रुपैस, ठीक है, बाकी यह कोई काम का नहीं, which meets other requirements of the, as may be prescribed, so इसमें आपको case study बना के पूची जाएगी, जहां तक के, यह एकदम ऐसा रटने के उपर नहीं आएगा, case study पूची जाएगी तो यह limit आपको धियान रखना पड़ेगा, 25 lakh और 40 lakh, ठीक है, पिछले बार question आने के chance नहीं नहीं आएगा, इस बार आ सकता है, so यह पिछले बार का amendment है, यह नया section लाया इन्होंने, section to Tara, to Tara, to Tara, ठीक है, to Tara, ठीक है, फिर designated partners, designated partner में भी THोड़ा सा amendment है, यह तो ठीक था, limited liability partnership में दो designated partner चाहिए, वो पहले भी वैसे लिखा था, जिसमेंसरे एक का individual होना जरूरी है, अगर कभी ऐसा है कि दो कंपनी ने मिलके समझो एक LLP का निर्मान किया है तो अब LLP है तो यहां पर दो डिजिगनेटेट पाटनर चाहिए लेकिन यह दोनों पाटनर तो कंपनी है तो इन लोग एक एक वेक्ति को अपाइंट करेंगे और यह लोग पर डिजिगनेटेट पाटनर करके एक करेंगे तो टू इंडिजिवली होना चाहिए या अगर इंडिजिवल नहीं है तो नॉमीनी इस करके आप अपॉइंट करोगे ठीक है तो यह पहले भी लिखा हुआ था फरक कहा पे है फरक है 182 डेस पहले लिखा था अब इन्हों ने इसको रेसिडेंट को जो चेंज किया है डेफिनेशन को यह हर जगह अभी 120 डेस कर दिया है दूरिंग नी फाइनिशल इयर सो 120 डेस भारत में होना चाहिए 120 डेस ठीक है तो यह एक अमिंटमेंट है जिस पर आपको कुश्चन आ सकता है फिर बाकी यह सिंपल है इसमें सिर्फ यह लिखा है कि डेसिगनेटेट पार्टनर कैसे बन सकते है तो डेसिगनेटेट पार्टनर एक इनकॉर्परेशन डॉकिमेंट होता है उसमें लिखके या उसमें जो प्रोसेस बताईए उसके हिसाब से बन सकते है तो यह कोई काम का फिर इसकी consent अगरे भी file करना पड़ता है ये दिया है कोई काम का नहीं ये सब नए है फिर जैसे company के case में director बनते है तो din number लेना पड़ता है यहाँ पर deep in निकाला है इन्होंने designated partners identification number तो deep in लेना पड़ता है ये भी कोई काम का नहीं है और इसके लिए companies act के provisions mutatives, mutatives apply होते है mutatives, mutatives means वैसे के वैसे वैसे के वैसे apply होते है कोई काम का नहीं है इसको आप skip कर सकते है registered office में अगीन बाकी सब same है change है यहाँ पर penalty clause में काम का नहीं है skip कर देना मत पढ़ना आखरी time पर so यह 500 रुपेस for each day और maximum of 50,000 पहले 25,000 थी और 2000 रुपे से 25,000 अभी इन्होंने 500 रुपे पर डे कर दिया और maximum amount बोलता दिया 50,000 तो कोई काम का नहीं है पढ़ना मत name में भी कुछ नहीं है name में एक छोटा सा amendment है कोई काम का नहीं है पहले लिखा था कि नाम identical नहीं होना चाहिए किसे trademark से या जो trademark की application pending है उससे भी अब यहाँ पी इन्होंने सिर्फ इतना बता दिया trademark से identical नहीं होना या आगे का काट दिया या आगे का point काट दिया तो कोई फरक नहीं पढ़ता उससे भी आपके exam पे फरक नहीं पढ़ेगा real life में फरक पढ़ते हैं इन चीज़ों से बट exam में नहीं पढ़ेगा अगला भी कोई काम का नहीं है penalty का amendment है 17 number यह मत पढ़ना penalties रटने में कोई मतलब नहीं है वो पूछेंगे भी नहीं उसके question यह penalties पर जादा changes हुए या तो companies act वो जो number था वो change हुए यहाँ भी penalty का change है registration of changes in partners यहाँ भी penalty का change है तो आप देखोगे इसमें भी subsection 4 penalty थी पहले 2000 से 25,000 अब इन्होंने subsection 4 में 10,000 की एक absolute penalty लगा दिये कोई काम का नहीं है एक्जाम में नहीं पूचेंगे पहले 5 नमबर में भी 2000 से 25,000 बताई गी थी अब यहाँ पर बता दिया again 10,000 रुपीज तो कोई काम की नहीं है changes इतने सी है बट कोई काम की नहीं है यह भी कोई काम का नहीं है फिर unlimited liability in case of fraud यहाँ भी penalty का change है इसको भी skip करो box of accounts penalty skip करो यहाँ भी वह यह 25,000 पांच लाग, 10,000, एक लाग तो वो change हो गया है so 25,000 पांच लाग तो same है एक सेकेंड एक सेकेंड यहाँ पर क्या यह यह उपर है यह उपर change जो है any limited liability तो एक लाग हो गया और 50,000 on every designated partner तो DP के अलग हो गई, इसके अलग हो गई penalty तो यह भी काम का नहीं है skip कर सकते हो यह भी काम का नहीं है इंटर में काम आएगा है accounting standards होते है accounting and auditing standards यह companies act बताता है कि companies को follow करना पड़ता है accounting standards दो प्रकार की company होती है एक जिनको Indian accounting standards in days follow करना होता है और एक जिनको normal AS follow करना पड़ता है तो यहां पर भी इनको बताया गया है कि आपको normal AS follow करना पड़ेगा लेकिन वो अपने को अभी फिलाल काम का नहीं है तो आपको क्यूंकि इसके उपर questions है ही नहीं अभी तो यह जबर गस्ति इन्होंने कहा किया वाला read कर लेना जाने के पहले तो amendment है annual return का penalty का ही है बढ़ यह read कर लेना एक पर का ठीक है क्योंकि annual return important है तो उसकी penalty पर question पूछेंगे ऐसा लगता नहीं हुझे बाकी annual return में change नहीं है 60 दिन के अंदर डालना पड़ता था है तो अभी भी वो ही है 60 दिन के अंदर आपको annual return फाइल करना पड़ता है ठीक है तो जब भी financial error खतम हुआ वहाँ से यह भी पूछा नहीं जाएगा इसमें नए code बनाएगा है special code आपको exam में नहीं पूछेंगे इसमें सरिफ यह बता है कि जो LLP के disputes हैं जैसे companies act में NCLTA ट्रिबिनल है वो देखता है यहाँ पर भी special codes बनाने का अधिकार दिया गया है central government को so special codes बनाएगे और special code में वही sessions judge जो होते है single judge of session यह उसमें judge करके काम करेगा metro city है तो metropolitan magistrate और GMFC यह काम करेगे तो यह भी काम का नहीं है एक्जाम में नहीं पूछे जाएगा appeals revision नहीं पूछेंगे registration of offices नहीं पूछेंगे यह भी नहीं पूछेंगे बस खतम यह भी penalty कही है payment of additional fees तो आपको पूछेंगे क्या एक तो यह पूछेंगे जो companies act की definition में changes थे जिसमें मैंने आपको बहला 2 करोड 20 करोड से 4 करोड 40 करोड हो गया है यह पूछेंगे और यहाँ पे जो मैंने 2-3 बताया है बस उत्ते ध्यान रखना कौन-कौन से तो यह newly inserted small LLP वाला और यह DP वाला यह DP वाला ध्यान रखना ठीक 120 दिन वाला तो यह change हुआ है बाकी penalties मत याद रखना बाकी जाद तर जो changes हुए है वो पूरे penalties में हुए है तो penalties आपको नहीं पूछी जाएगे ठीक है तो इतनी पढ़ना और फिर एक break ले ले लेंगे अपन पहले पढ़ लेते हैं थोड़ा सा अभी नहीं लेते break